हेलो चैंपियंज कैसे आप सभी लोग क्या हाल चाल आप सभी का स्वागत है मंजिल के इस बहतरी से बैच में जो जे एस्पिरेंट्स के लिए अम्रित का काम करता है उनकी तैयारी जहां कहीं भी है उसको उठाकर हीरो लेवल पर लाने की पूरी कोसिस करता है तो ध्यान रख मैं ऑर्गनीक के सुरुवात करने वाले हैं जहां पर मैं आपको ऑय उपीजे नॉमन क्लेचर पढ़ाने वाला हूँ यह बेसिक सा चैप्टर है बहुत सारे बच्चों को आता भी होगा लेकिन बहुत सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज다 रहते हैं कि कि सर इसमें कितना रू टाइल करके यूज कर देगा अगर किसी कंपाउंड में तो बच्चे को याद नहीं रहता कि ये कैसे बनाया जाता जब तक बनाना नहीं आएगा आपको तब तक आप उनके रियक्शन्स को कैसे परफॉर्म करा पाएंगे अपने एक्जामिनेशन के दौरान ठीक है जी बोलो यादेट लेट नहीं वह टाइम साइएं जी एकदम प्रेट टाइम पर हम यहां पर आकर खड़े हुए हैं जी आईए पहले मां आपको बताने वाला हूं एकदम बढ़िया है जय जौला की जौला वाली भी आ चुके हैं जय ज्वाला की वह बहिए जिन को जौला नहीं पत में हम आपको देने वाले जी 4C approach यहां पर बलकि मैं अपना ही क्या बताऊं सारे teachers यही 4C approach अपनाते हैं 4C approach का मतलब है कि वो concepts को crisp, concise, but conceptual approach देते हैं लेकिन हमारा पूरा मकसद है consequent रहने का, परिडाम लाने का, result लाने का यहां मुझे खुद को ये चाबित नहीं करना है कि मैं बहुत तीरंदाज आदमी हूँ, बहुत अच्छा chemistry पढ़ाता हूँ, इतना पढ़ाता हूँ जिससे आपके result आते हैं और आपके J-E means में अच्छे rank लाए जा सकते हैं, इतना तो जरूर अच्छा पढ़ाया जाएगा, तो ध्यान अपडेट आई है कि J-E advanced ने अपना syllabus निकाल दिया है, जहां पर उन्होंने वही 2023 वाला पुरा कॉमा स्टाफ सही सब छाप के दे दिया कि यह पूरा आएगा, जिस तरीके से NTA ने कुछ syllabus कट करें थे, ऐसा कुछ नहीं होने वाला अब, पूरा का पूरा syllabus आएगा, अब यही है, क्लास 12 के बच्चों को थोड़ा सा तकलीफ तो यहां पर होने वाली है, कि वही बोड का अलग से वो पढ़ रहे हैं, मेंस का फिर से अलग पढ़ रहे हैं, फिर इसके बाद वो इस हो जाएगा ढम से, हाँ, इसके बाद आपको जो बचा हुआ syllabus है, आप चाहेंगे तो निश्य दरूस से जेई वाला चैनल पर ही उसको करवा दिया जाएगा, ठीक है, चलिए, बातचीत करते हैं, आगे की तरफ देखें में, यहां पर relevant जेई में syllabus डिसकस होगा, basic to जेई advance चलेंगे, अभी आप देखेंगे, जेई advance के questions आप खुद करने लग जाएंगे, आपको खुद आसान लगेगा, सारे previous year questions जो 5 साल के recent 5 year के हैं, वो सारे मैं लेकर के आया हूँ, एक भी मैंने नहीं चोड़ा, पिछले 5 साल की बात करूँ तो, लेकिन उसके साथ-साथ other previous year questions भी लेकर के मैं आया हूँ, जैसे AIEEE के time वाले कुछ relevant थे, उनको मैं लेकर के आया हूँ, ठीक है जी, चलिए, शुरुवात करते हैं, ठीक है, कौन कौन से topic होंगे, ये सारी basic बाते की जाएंगी, सारी basic बाते की जाएंगी, catenation, bonding, hybridization, structural formula, इसके बाद, degree of carbon, hydrogen, alcohol, amine, पर ब naming of substituent और इसके बाद सारे जितने भी functional group हैं, उनके IUPAC नाम, और इस तरीके से हम खत्म कर रहे होंगे, इस chapter को, ठीक है, बहुत बड़ा नहीं होने वाला है, ज्यादा से ज्यादा पांच घंटे के अंदर ही, पूरा का पूरा concept आप धंग से सीख जाएंगे, ठीक है, बता industry के जितने भी rules अभी तक बन गए हैं, और आगे in future अगर कोई और भी compounds पता चलते हैं, तो उनके नाम, उनके character, उनके behavior को, मतलब इस तरीके समझी है, कि documented करके एक जगा पर रखा जा और वही एक rule बने, ताकि अगर हम CH4 को इंडिया में methane कहें, तो चाइना में भी उसको जा करके बाकी बहुत सारा काम करता है, यह तो मैंने एक यूज बताया, मेरी IIT में जब हम लोग पढ़ रहे थे, तो हमारे department में IIT दिल्ली के दो प्रोफेसर ऐसे थे, जो IUPAC के member थे, और चार साल के लिए membership मिलती है, तो वो चार साल के लिए member रहेंगे, उसको दोरान, जितनी भी नए compounds आएंगे, उनके nomenclature, तो एक basic बात है, बहुत ही basic बात है, बहुत सारी चीज़ें उनके properties, उनके बहुत सारी ऐसे आप आगे चलके पढ़ेंगे, NMR वगरा का discussion होता है वहाँ पर, ठीक है, ऐसा मैं इसलिए बता पारा हूँ, थोड़ा सा सर्चम ने पूचा थे, कि वहाँ पर होता क्या है, चलिए जी, आगे बात चीट करते हैं, notes आपको मिल जाएगा, time पे notes आपको मिल जाएगा, don't worry, time पे आपको notes मिल जाएगा, ठीक है, यह है International Union of Pure and Applied Chemistry, ठीक है जी, इसको छोड़ते हैं, अब बात करते हैं, catenation की, हम यह जानते हैं कि organic chemistry में इकलौ कौन है, वो carbon उसका king है, carbon के थूँ यह सारे compounds बनते हैं, बाकी लोग तो उसके साथ रिस्ते बनाकर के बाकी compound generate कराते हैं, लेकिन main जो चीज़ है, वो carbon ही है, carbon के अंदर एक character है, that is known as catenation, यह खुद को खुद से जोड़ने की छमता रखता है, सर यह कुछ ऐसे सा थोड़ा अलग सा लग रहा है कि मतलब से बाबा और टाइब की बात बता रहें आपको, खुद से खुद को जोड़ने की छमता को कहते हैं, catenation, self-linking property of an element, तो है क्या, कि जो carbon है, वो अपने आपको कई सारे carbon से connect कर सकता है, कई सारे का मतलब, valency के हिसाब से हम बोले तो, चार carbon से इस उसको हम कहते हैं, catenation, self-linking property, खुद को खुद से जोड़ने की जो छमता प्राप्त है, उसी की वज़ा से organic compound बहुत सारे हैं, infinite compounds बनाए जा सकते हैं, सिर्फ उनके इसी character की वज़र से, ठीकर जी, ऐसा है कि carbon, carbon के साथ होता है, आप अब देखेंगी माली जी, carbon के साथ, अच कितने लोग बता सकते हैं, जनाब, carbon की valency कितनी होती है, बताओ, बताओ, कारबन की valency कितनी होती है, कितने bond बनाता है carbon, यहां सामने दिख भी रहा है, एक बार चैट से पूछ लेते हैं, इनको भी देखें, कुछ आ रहा है या नहीं, बोलो भाईया, नहीं, आयू, पेसी क चनाब, चार होती है, तो एक बात जहां रखें, अगर carbon ने, एक carbon के साथ, एक bond बना लिया है, तो बाकी कितने bond बनाएगा भीया, तीन bond यह भी बनाएगे, तीन bond यह भी बनाएगे, यह मैं इसलिए बता रहा हूँ, क्योंकि कुछ बाला कैसे होंगे, जिनको यह बात नहीं बार चर्चा थोड़ा कर लेना, थोड़ा लेवल तो पता चले है आपका जी, इनका नाम क्या पढ़ा है अपने, इनका नाम क्या पढ़ा है अभी तक आपने, इसको इथेन कहते हैं क्या, अरे चैट वालों कहां चले गए, गायब हो क्या, हाँ सही बता रहे हो, चलो ठीक, ठीक है ठीक है मामला ठीक है सही लग रहे हो समझदार लग रहे हो तुम ठीक है आज अब पढ़ाई करते हैं थोड़ा और खुलके मॉलिकुलर फॉर्मूला क्या है जैसे ये मैंने कहा कि ये इथेन है और ये बात हमने सीखी थी अभी दुबारा भी बताऊंगा ये बात हमने सीखी थी क्लास टेंथ के अंदर के दो कारबन दिख जाए बाकी सारे हाइड्रोजन से वैलन से सटिस्वाई कर दो हम उसको इथेन यहां करबन पर तीन हाइड्रोजन । टोटल नंबर आप जो हाइड्रोजन होंगे वो हो जाएंगे इच्छे तो ये हो जाएगा C2H6 क्या हो जाएगा C2H6 ये क्या है C2H6 जणा इथेन का मॉलिकुलर uniformular है तो मॉलिकुलर formula में हम क्या बताते हैं Molecular formulae में हम ये बताते हैं कि उस compound में कितने different type के atoms present हैं और वो कितने number में present हैं अगर मैं आपको कहूं कि ethane जो है C2H6 होता है तो आप ये कहेंगे कि हाँ इसमें 2 carbon और 6 hydrogen होते हैं Molecular formulae का मतलब समझ में आया होगा कि actual number of atoms of each element present in one molecule एक molecule में हर element के कितने atom मौझूद हैं उसके बारे में पता चलता है Molecular formulae में ठीक है जी आईए बेसिक से सीखेंगे कोई दिक्कत की बात नहीं है आईए अगला पढ़ते हैं बांडिंग इन और्गनिक कंपाउंड अभी बेसिक सी बात जाननी है जिन बच्चों को सिग्मा पाई ज्यादा ना पता हो ज्यादा दिक्कत ना लें आप ऐसे समझ जाईए कि अगर कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बांड है तो इस सिंगल बांड को हम कहते हैं सिग्मा बांड क्या कार्बन कार्बन के बीच में कार्बन तो सब्द यूज होगा double bond एकदम basic से बता रहा हूँ ताकि अगर कोई बालक ऐसा हो जिसको कुछ भी ना आता हो बात में समझ पाए यह क्या है double bond अब double bond में होता क्या है वो बता देता हूँ double bond में इन दोनों bond में से एक bond जो होता है वो उसको कहा जाता है bond में से एक क्या होता है sigma और दूसरा क्या होता है पाई bond होता है अच्छा जी इस तरीके से पाई क्या हो गया जी पाई को आप इस तरीके से कह सकते हैं कि other than single bond यह जो एकलोता bond other than sigma bond जो भी होगा उसको हम पाई bond के तरह ट्रीट करेंगे यहाँ पर organic chemistry में carbon carbon के बीच में कितने है जी तीन bond अगर है इसको कहते है triple bond क्या कहते है ट्रिपल bond यहागे सब्द use होंगे triple bond अब इस triple bond में होगा क्या कि एक bond तो इस triple bond में आजा भईया नराज हो गए क्या ही है एक bond क्या होगा जी sigma bond होगा एक इसमें से होगा sigma bond बाकी के जो दो होंगे वो होंगे πाई bond ठीक है जी बाकी के क्या होंगे दो जो बचे हैं वो होंगे πाई bond तो यहाँ पर एक sigma दो पाई हो जाता है लेकिन यह देखिए double और triple को मिला कर एक साथ इसको multiple bond बोला जाता है multiple सब्द का मतलब ही होता कि एक से जादा bond जहां पर मौझूद हो जिसको combined रूप से multiple bond बोलेंगे इतनी बास समझ में आ गई है क्या बताओ भईया इतनी बास समझ में आ गई है clear मामला yes very good very good जिन्होंने बताया कि एक sigma और दो पाई है चलिए जी आगे बढ़ते हैं अगली बात चीत है structural formula पर यह जो हम बना रही है structure बना रही है structure सब्द का मतलब समझो structure का मतलब होता है कि atom to atom connectivity जैसे कि अभी हमने बात करी थी किसकी इथेन की किसकी बात करी थी हमने बात करी थी इथेन की तो देखिए इथेन की अगर मैं बनाओं यहां पर इथेन को मैं यहां बना रहा हूँ तो हम कैसे बनाएंगे कारबन और कारबन के बीच में कारबन और कारबन के बीच में एक bond है बाकी यहां पर तीन हाइड्रोजन्स लगें कितनी तीन हाइड्रोजन्स लगें कितने भया तीन हाइड्रोजन्स लगें यही था क्या ही थे तो यहाँ जहाँ पर कार्बन कार्बन के बीच का एक बांड दिखाया जाए और यहाँ पर सारे हाइड्रोजन के बांड दिखाये जाएं उसको कहते हैं expanded structural formula जहां पर पूरा फैला करके लिखा गया हो bond के साथ उसको बोलते हैं expanded structural formula क्या आपको ये बात समझ मारी है expanded सब्दसद समझ ना रहा है अच्छा अगली चीजे condensed condensed structure formula का मतलब होता है कि यहां पर आपको इस तरीके से bonds hydrogen CS3 ये क्या carbon पर तीन hydrogen तो बगल में ऐसे लिखा जाएगा CS3 CS3 इसी चीज को open करके ऐसा लिखते हैं इसी को condensed form में हम इस तरीके से लिखते हैं अच्छा अगली एक चीज आती that is bond line formula यहां पर carbon carbon की bond को एक line बनाकर represent किया जाता है तो यहां पर बताए यह carbon carbon की कितने bond है सिर्फ एक bond है तो इसको बस एक line की तरह बना दीजिए चा करना है एक line की तरह बना दीजिए एक line बनने का मतलब है कि यहां पर किनारे की तरफ क्या है carbon और carbon है और अगर carbon यहां है एक valency satisfy हो गई तो तीन बची होगी उसको हम किस्से कर देंगे hydrogen से तो वो कुछ इस तरीके का दिखाई देगा ठीक है जी ओके अगली बात च्छा एक बात और अरे थोड़ा सा सीख लो basic सीख लो basic सीख लो अब आने वाले हैं जस्ट्री एक कह रहे हैं भाई साब की sir इतना basic सिखाएंगे क्या हाँ कोई बात नहीं एक बार basic सीख लो ठोड़ा ठीक है यहां पर देखें जी क्या है न कि जिसको कुछ ना आता हो हम अगर उसको सिखाना चाते है बेसिक से अब जेई advance तक बोला है तो अगर ऐसा ना रहने भाईया कि हमने खाली बोला बोला है दिक्कत होगी न जी हाँ तो अगर यह expanded है तो इसका condensed कैसे लिखा जाएगा condensed तुम message करके लिख सकते हो चलो लिख के बताओ सारे के सारे लोग इसका condensed form लिख के बताएंगे कैसे लिखेंगे जी carbon पर 3 hydrogen CH3 बीच वाले carbon पर 2 hydrogen CH2 अगले carbon पर हम लिख देंगे CH3 क्या यह सही है देखो यह क्या है CH3 यह बीच में क्या है जी CH2 और यह क्या है CH3 बोलो भया यहां तक की बात समझ में आ रही है यह हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं क्या अच्छा एक बात और समझो अगर मैं तुमको कहूं bond line formula बनाओ तो bond line में हमें क्या करना है carbon carbon के bond को एक line से represent करना है एक line बना देना है तो चलिए माल लीजिए आप एक जो carbon carbon की bond है उसको मैं इस एक line से represent कर रहा हूं इन दोनों carbon carbon को तो अगली जो bond है उसको हमें इस तरीके से जिग जैक fashion में बनाना होगा जिग जैक फैसन में बनाएंगे तो उसका फायदा यह है कि हमें पता चलेगा कि यहां पर carbon है यहां carbon है यहां carbon है ठीक है जी समझ बात आ गई और ज यहां तक की बात समझ में आई क्या यस अगली बात देखते हैं इतना तक समझ जाएगे बाकी आपको धीरे धीरे practice के तरू समझ में आ जाएगा structural formula सारे clear हो जाएगे कि यह हम आपको open करके ही समझाएगे तो निश्यन रहिएगा अब बात करते है hybridization of carbon की अब क्या आप सभी ने hybridization पढ़ा है क्या आप यह जानते है SP SP2 SP3 क्या होता है नहीं जानते तो उसका भी तरीका है वहीं उसी के तरू हम कर लेते हैं ठीक है जी number of sigma bond आपको निकालना आना चाहिए number of sigma bond को देखकर आपको state of hybridization क्या state of hybridization state of hybridization लिखना आना चाहिए नहीं आता है तो चलिए बता देता हूं समझा देता हूं ठीक है समझिएगा समझिएगा वालक अगर एक कार्बन पर अगर एक कार्बन पर दो सिग्मा बॉंड है तो वहाँ पर स्टेट ऑफ हाइब्रडाइजिशन लिखा जाता है ठीक है जी ओके अगली बात देखें एक्जामपल के तौर पर बताना शुरू करिए सारे लोग आगे इस जही में इसके क्वेशन होने वाले इसी पर तो इसलिए तुरंद बताईएगा जी बताईए अगर मैं कहूं कि CH4 में कार्बन पर क्या आएगा चलिए चलिए मैं वेट कर रहा हूँ चलिए चलिए हाँ जी लिखे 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 बताईए सही जा रहे है सारे लोग अब अगला देख लेते हैं एक अधार कर लेते हैं जैसे मान लिजी कि हमने ले लिया CS3 CS3 चलिए बताईए इसमें ये जो दोनों और जिस पर हमने हैस्टैक बना दिया है इन दोनों कार्बन पर हमें बताईए कि क्या आएगा हाईबरडाईएशन बताईए बालक कितना आएगा SP3 पहले वाले का SP3 इनोंने बताया जी एकदम सही ये कैसे पता चला एक दो तीन चार चार सिगमा के लिए हमें SP3 लिखना हो तुरंट नहीं समझ में आता तो इसको तुरंट ओपेन कर लो जी क्या करना है तुरंट ओपेन कर लो यहां पर हाईड्रोजन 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 इस तरीके से हो जाए बोलो भई यह होगा क्या तो यहां पर जो कार्बन है उस कार्बन ने चार सिगमा बनाए तो तो वो भी क्या होगा, sp3 hybridization, ऐसा ही यहाँ पर भी होगा, clear है, अब अगले की बात करते हैं, अगले को मैं इस तरीके से लिख देता हूँ, कि देखो, एक carbon, दूसरे carbon से double bond के थू जुड़ा है, और वहाँ पर hydrogen है, hydrogen है, बताइए, इन carbon पर क्या hybridization आएगा, मैं किसी पर एक प बनाया है, उसमें क्या hybridization आएगा, चलिए बताइए, क्या hybridization आएगा, यहाँ पर, अगली चीज मैं यहाँ पर बना देता हूँ, h, c, triple bond, c, h, पहले आप इस star marked carbon पर बताइए, कि क्या आएगा hybridization, sp2 आएगा, very good, sp2 कैसे आएगा, जी, एक बार देख लेते हैं, यह देखो एक सिगमा, दो सिगमा, इन दोनों में से एक सिगमा होगा, तो एक, दो, तीन, टोटल तीन सिगमा है, इसलिए इस star marked carbon पर क्या आएगा, यहाँ पर sp2 hybridization आएगा, इस पर भी सेम आएगा, आएए, यहाँ पर बातचीत करते हैं, यहाँ बताइए, इस star marked carbon पर क्या आएगा, अब की बारवाले में बताइए, जी यह क्या आएगा, यहाँ पर क्या आएगा, जहाँ पर single bonds होते हैं सारे, देखो, carbon ने चार single bond बना दिये, तो sp3, carbon ने तीन single बनाया, एक double bond है, यहाँ पर, मतलब एक क्या है, पाई है, एक सिगमा, एक पाई, पाई तो हमें गिनना नहीं था, इसलिए हमने कहा, तीन सिगमा है, इसलिए sp2, यहाँ पर क्या आएगा, बताइए, star carbon जो है, यहाँ पर, आप कहेंगे, एक सिगमा इधर, एक इधर, दो सिगमा, दो सिगमा के लिए हम कहेंगे, sp hybridization आएगा, अरे बोलो रे भाईया, क्या आएगा, यहाँ पर, sp hybridization हाना चाहिए, saturated hydrocarbon का मतलब समझे, hydro मतलब हो गया, hydrogen, carbon का मतलब तो आप जानते हैं, तो एक ऐसा compound जहां carbon और hydrogen present है, उनको हम hydrocarbon कहते हैं, जैसे कि example के तोर पे आप ले लीजिए, कि CS3, CS3, यह क्या है, hydrocarbon, CH4 क्या है, hydrocarbon, क्यों, क्योंकि यह carbon और hydrogen मौजूद है, लेकिन वो कह हैं, कि saturated है, saturated का मतलब होता है, कि वहां पर जिर्फ sigma bonds present है, तो बताईए, इन में से 1, यहां पर लिख रहा हूँ, में एक, यह रहा दो, यह रहा ती, इन में से 1, 2, 3 में से, इन में से saturated कौन सा वाला है, इन में 1, 2, 3, गिंती में बताईए, आसानी से आ जाएगा समझ में, भईया क्या आएगा यहाँ पर चलिए अगला देखते हैं अगला है जहाँ पर बताना सुरू करो तुम unsaturated का मतलब हुआ कि जहाँ पर भईया carbon carbon के बीच में pie bond हो या carbon nitrogen oxygen किसी के बीच में भी pie bond हो यह बोलेंगे लेकिन साथ में अगर इन्होंने hydrocarbon कह दिया इसका मतलब वहाँ पर hydrogen होगा और carbon होगा तो carbon hydrogen तो है देखो यहाँ पर भी carbon hydrogen यहाँ पर भी carbon hydrogen यह भी carbon hydrogen तो यह सारे hydrocarbon है और मैं आपको बताऊं जहीं में इसमें एक बार question पूछा गया है कि इनमें से बताईए कौन सा इसमें से hydrocarbon है बतलब एक example में बस उन्होंने क्या किया थे कि आप फसाने के लिए एक जगापे तो सारे carbon hydrogen दिये थे लेकिन बाकी सब में कहीं कहीं nitrogen oxygen डाल करके double bond बनावा दिया था लेकिन वहाँ पे कुल मिला के कहानी इतनी थी क्योंकि carbon के लामा कोई और present हो गया तो वो hydrocarbon में नहीं आता सिर्फ इतनी simple सी बात थी अच्छा यहाँ पर बताए कौन होगा तो आप कहेंगे कि सर्फ saturated में आपने का सिर्फ single bond चाहिए तो यह देखिए पहला वाला है इसका मतलब यहाँ पर हम लिखेंगे यह कौन था वईया ethane था आपने थोड़ा मोड़ा पढ़ा होगा जीवन में ethane, alkane ऐसी कोई चीज सुनी होगी नहीं सुनी है कोई बड़ी बात नहीं आज फिर से बताया जाएगा यहाँ का example आप बनाना चाहें तो आप लिखेंगे example होगा 2 और 3 क्या होगा 2 और 3 यह जो है unsaturated hydrocarbon होगा ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं very very good बहुत अच्छा बहुत अच्छा जी सर इतना basic भी मत कराओ अरे रुख जा रे भाई रुख जा आ रहे हैं ना टाइम तो लगेगा 10-20 मिनट तो introduction होता है तो अभी तो थोड़ा introductory part था था थोड़ा समझ में आने दो यार इस लोगों को feel तो आने दो आते हैं उस पर find the hybridization at star marked carbon चलिए यहाँ पर जो carbon है यह C double bond O और यहाँ जो star लगा है उस पर क्या hybridization आएगा मैं wait कर रहा हूँ आप सभी का मैं आप सभी का wait कर रहा हूँ speed बढ़ा देते हैं रुक जारी बालक रुक जा पढ़ले इतना पहले आता हूँ मैं हाँ यहाँ बताई यह star marked carbon पर sp2 आएगा very good जहाँ आप कहीं double bond दिख जाए वहाँ तो sp2 आएगा इसमें कोई संदे है ही नहीं है ना जी कुछ और तो नहीं बताना जी नहीं बताना है यहाँ पर आईए यहाँ जो carbon है इस पर बताईए यह जो carbon present है इसको थोड़ा open करके मैं लिख देता हूँ ताकि किधर है और इस star marked carbon जो यह वाला है उनके बारे में बताना है कितने sigma गिनो sigma गिन के बताईए भाई कितने आ रहे हैं आप कहेंगे कि एक hydrogen के साथ है एक यहाँ carbon के साथ है तो एक दो यहाँ पर क्या हो जाएगा एक तीन इसका मतलब यहाँ पर तीन यहाँ पर आएगा तो sp2 hybridization आएगा सुन लो भया क्या आएगा sp2 hybridization आएगा clear मामला star marked पर अच्छा अगले पर आते हैं यह बताओ अगला यह बताओ चलो चलो वेट कर रहा हूं मैं जी अगला इस वाले star marked पर बताईए यहाँ तक की जवाब आपका मिल चुका है सही बताया आपने दोनों में sp2 था चलिए यहाँ बताईए इस star marked carbon पर क्या आएगा hybridization बताईए बताईए कोसिस करिए मैं तब तक कुछ चीज़ लिखता हूँ वो आप बताईए एलकेन एलकीन क्या आपने कभी यह सब्द सुने हैं क्या एलकेन और एलकीन जहाँ एन आते हैं अभी पीछे पढ़ाया जैसे इथेन तो महाँ पर क्या रहते हैं सारे सिग्मा बॉंड वाले रहेंगे इन का मतलब होता है कि जहां double bond होगा carbon double bond carbon सिग्मा बॉंड का मतलब एक हो जाएगा इस तरीके से बस यह काम आएगा आगे इसलिए बोल रहा हूँ अभी जत्रस्त काम आने वाला है very very good यहाँ देख SP hybridization आएगा मामला clear है अब एक चीज़ जानना है वो जान लीजिए कि देखो भी यह इन का मतलब होता है double bond अब जब सारे double bond हों carbon carbon कितने है जी तीन कारवन है तीनों carbon के बीच में जब सारे double bond दिखें तो इसको कहते है all in क्या कहते है all in सारे के सारे double bond हलाकि इसका नाम होता ह एलीन क्या बोलता है इसको इसका नाम होता है एलीन और बहुत सारा आगे पढ़ाया जाएगा आपको आईशोमेरिजम में तो वहाँ पर इन ही को थोड़ा सा extended format में पढ़ाया जाता है फिलहाल इसको जानी है कि यह क्या है यह एलीन है क्या आपके खोपड़ी में यह बात स्थू रहा है जेई दो हजार बारा मतलब जेई एडवांस की बात कर रहा हूं मैं चलो जेई एडवांस के यह क्वेशन हम स्वाल्व करेंगे हम आपको टाइम दे रहे हैं 30 सेकंड नहीं चलो 40 सेकंड दिया देखते हैं यह भी भाई साब काम कर जाएं तो चलिए चलिए सेम क्वेशन हैं जी सेम क्या लिखा है कि इन एलीन दे टाइप्स और हाइबराइजेशन अफ दे कार्बन एटम इज जैसे माने स्टार मार्ग्ड का पूछा था उसी तरीकिस दूसरे वाले कार्बन का बता दीजिए यह आपके पेपर में आता है अरे बोलो रे एक जो है क एक जाँ हैं किसी कह नाम लिख रहा है नहीं बही या हमने किसी को कुछ नहीं कहा हमने कहा all in तुमने मिला करके गंज गलती गरी होगी मैंने सही बताया है जेज नब चलिये बताई चलिये अरे आओ और बह्या क्या आएगा जबाब रे रिजल्ट एक काम करता हूँ, explain करने के बाद बताता हूँ, देखो भहिया क्या आएगा, देखो, यहाँ पर हमने क्या बताया था, carbon double bond carbon, double bond carbon किनारे वाले जो होंगे, वो hydrogen के थूरू इस तरीके से connected है, बताओ रहे भहिया, क्या आएगा जब आप अभी बताते रहो, इसके च आपने बताया ही, यह वाला, पहले वाले की तरह, यह भी SP2, मतलब SP और SP2 कहीं दिख रहा है जनाब, यह है, means that B option is correct, B को अगर सही मान दिया जाए, तो देखे जी, 71, 72% लोगों ने सही जबाब दिया, बाकी 21% लोगों ने A जबाब दिया, अरे हे गधों, ऐसा कैसे हो सकत है, अरे बोलो रे नाला एक प्राड़ी है, इसा कैसे हो गया जी, 21% अभी बताया कि Alien क्या होता है, तो at least बनाना तो आना चाहिए था, का भाईया तुमको च्छापन नहीं आता, च्छापना तो आना चाहिए जी, हाँ, और यह है J.E. Advance का question, देख लो, इसमें कठिन बात य या मैंने, आगे कैसे guess करते हैं, degree of unsaturation में ये बात हम सीख जाते हैं, अरे तुम्हारे पास poll नहीं आता, अरे सुनो रे बालक, तुम जो chat करते हो, अगर तुम A, B, C, D डालते रहोगे, वो अपने हिसाप से यहाँ पर comment कर लेगा, समझे जी, हाँ, poll ऐसे आएगा यहाँ व या उससे काम बन जाएगा, चलिए देखते हैं, अगला question, अगला चीज क्या विया, अच्छा, question solve करिए भईया, चलो चलो वेट कर ले रहा हूं, चलो चलो करो, खाली पोल के चक्कर में पढ़ते हो तुम, काम की बात सीखो, चलो, बताओ यहाँ पे क्या होगा, carbon number 2356, 35, यह वाले भाई साब है 5, इसके बाद C6 यह है भईया 6, अब इन पर हमें क्या बताना है, hybridization बताना है, यह बालग बताई हो यहाँ पे क्या आएगा तो, चलो चलो चलो, बताता हूं, बताता हूं, चलो यहाँ पे बताता हूं, जिसको पिछले से कम समझ में आ, यहाँ सम यह जो कार्बन इधर एक सिग्मा और इन तीनों में से एक सिग्मा, तो दो सिग्मा इस कार्बन पर मतलब SP hybridization होगा, जबाब दो तो मैं तो बताऊंगा इस साथ साथ, अब देखो, यह जो कार्बन है तीसरा वाला, मैं तीसरे वाले कार्बन को थोड़ा यहाँ पर open करके लिखूंगा, यह जो कार्बन है, इस से एक कार्बन इधर जुड़ा है, इस से एक हाइड्रोजन भी जुड़ा है यहाँ पर एक हाइड्रोजन भी है, देखो, और एक इस पर CS3 लगा हुआ है, देखो, आप बताओ इस स्टार वाले पर क्या आएगा, यही तो तीसरा कार् देखो, यहाँ पर आप कहोगे, चार जो है, अगर सिग्मा हो गए, तो यहाँ पर SP3 हाइबरडाजीशन आएगा, तो आप कहिए कि 3 पर SP3 आता है, चलिए, 5 पर बताइए, 5 पर देखो, डबल बॉंड, डारेक्ट भी बोल सकते हो कि SP2 आएगा, 6 वाले पर कोई कहे तो क्य पर देंगे जी, अब हो भी सकता है, ऐसा हो, दूसरा वाला SP, तो यह हो जाएगा, SP, SP3 कहीं पर है, SP, यह करेक्ट करना पड़ेगा, हमको लगता है, SP, SP3, चलो भईया, उप्सन बनाना पड़ जाएगा, यह देखो, दूसरा वाला हो गया, SP, तीसरा वाला है, SP3, पांचम ठीक है क्या, अभी ठीक है क्या, आप देखो, यह, अभी ठीक बन गया, चलो अगला करते हैं, जादा इस पर वक्त नहीं देंगे, Degree of Unsaturation, यहाँ से भईया, बहुत ही जादा काम की बात तुरू हो रही है, ठीक है, यहाँ से जो सीखेंगे, उसको आईसो मेरिजम में हम च Unsaturation है, Unsaturation को आप जैसे समझते हैं कि वहाँ पर Double Bond या Triple Bond कितना है, उसके बारे में पता करने का तरीका है, Degree of Unsaturation इसको Short Form में DU कहते हैं, ठीक है जी, आईए देखते हैं, इसको और कहा जाता है Hydrogen Deficiency Index, या इसी को कहा जाता है Double Bond Equivalence, बस जान लीजे, यह फेमस नहीं है, य इन पर Based Question नहीं आएगा, नाम से, जो भी आएगा, वैसे तो इनके नाम से भी नहीं आता, लेकिन इसके Use पर Question है, इसके Application पर Question है, तो चलिए, एक चीज आपके सामने प्रस्तुल की जारी है, वो देखिए, Carbon है, मैं तीन Carbon की बनी हुई एक Chain ले रहा हूं, तीन Carbon की बनी Hydrogen है, यहाँ पर भी Hydrogen है, यहाँ पर Carbon पर क्या लगा होगा, Hydrogen, और अगला क्या है भी या, Hydrogen, देख लिजिए, इस तरीके से Valancy मैंने Satisfied किया है, ठीक है, तो हर Carbon की अपनी Valancy Satisfied है, जान बुझकर ऐसा बनाया है, ताकि आगे हमें और ज्यादा काम आपाए, अभी हम क्या अभी यह क्या है, अलकेन का Form है, याना Saturated Hydro Carbon है, तो Saturated Hydro Carbon का Degree of Unsaturation Zero होगा, जोकि यहाँ पर कोई Double Bond, Triple Bond जैसी कोई चीज नहीं है, डबल Bond या Triple Bond जैसी कोई चीज नहीं है, तो क्या बोलेंगे जनाब, यह बोला जाएगा कि यह क्या है, इसका Degree of Unsaturation Zero है, अब सुनिए, अगर मैंने दो Hydrogen हटा दिये, क्या किये मैंने, दो Hydrogen इसमें से Delete करने है मुझे, कहां कहां से करना है, Carbon No.2 का एक Hydrogen हटाईए, Carbon No.3 का एक Hydrogen हटाईए, तो देखिए यहाँ पर बनता क्या है, तो आप इस तरीके से लिख देंगे, देखिएगा यहाँ पर कैसे लिखेंगे, Carbon होगा, इस पर देखिए Hydrogen लगे हुए है, Hydrogen, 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 यहाँ पर क्या होगा, Carbon Double Bond Carbon, क्योंकि Hydrogen हटाने के बाद, दोनो Hydrogen हटेंगे, वैलेंसीज, खाली होगी Carbon Carbon के बीच में, उसको सटिस्फाई करेगा, वो किससे, बोलो भया किससे करेगा, Pi Bond बना करके करेगा, तो देख तो कोई ऐसी बात हुई, जो अभी तक समझ नहीं आई है, एक बार देखने कर पया, हमने किया क्या, यह वाला Hydrogen और यह वाला Hydrogen हटा दिया, हटाने के बाद, दोनों Carbon के बीच में, जो वैलेंसी खाली थी, उसको Pi Bond बना करके भर दिया, अब बताए, जो यह चीज बनी है, इसका degree of unsaturation कितना है, यहाँ पर कितना Pi Bond नजर आ रहा है, वन नजर आ रहा है, वेरी वेरी गुड यह, पहले से जब आप देकर बैठे हैं, समझदार लोग लगते हैं, तो इसका degree of unsaturation कितना है जनाव, वन है, वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है, अब अगली एक के बीच में से हटाऊंगा, तो यह कैसा लिखा जाएगा, देखो, बीच वाला तो CH2 है, यह तो भया, बीच वाला CH2 लिख दिया मैंने, कार्बन नंबर 1 पर भी क्या होगा, जी, यहाँ पर इस तरीके से 2 हाइड्रोजन होगा, यहाँ पर कार्बन पर 2 हाइड्रोजन होग तो समझना कि जब 2 हाइड्रोजन की कमी होती है, तो एक डिगरी ओफ अनसैचुरेशन पैदा होता है, इस कॉंसेप्ट के हिसाब से इसका डिगरी ओफ अनसैचुरेशन कितना आएगा, तो नो भया क्या बनेगा, एक रिंग बनेगा, तो इस रिंग में बताईए, बनाते वक्त मैंने यहाँ जो डिगरी ओफ अनसैचुरेशन जीरो था, उससे अगर 2 हाइड्रोजन हटाए, तो इसका डिगरी ओफ अनसैचुरेशन कितना आएगा, अरे बोलो रे, डिगरी ओफ अनसैचुरेशन कितना आएगा, बताओ बताओ, आप कहेंगे सर, यहाँ पर 2 हाइ कर लेते हैं numbering जो था वो ही रखते हैं one two three यहां पर भी रखेंगे यह भाईसा one थे यह भाईसा three और यह two समझ में आया क्या अगला देखते हैं अगले वाले में अगर मैं फिर से दो हाइडोजन गायब करूं तो क्या होगा बताईए बताईए दो हाइडोजन के गायब करने से क्या होगा कहा गायब करना है वो सुनों carbon number two और carbon number three carbon number two three से यह दोनों हटा दीजिए तो बचेगा क्या बताईए किनारे की तरफ यह c3 carbon triple bond carbon और यहां पर एक hydrogen देखो यह बनेगा अरे बोलो रे बालक हे बुद्दू बालक बात ठीक कह रहा हूं क्या यह बताओ carbon number one पर c3 one पर c3 अगले पर देखो यह हटा यह हटा एक पाई bond जन्म लेगा two और three इस तरीके से लिखने में गड़बड हो जाता है है क्या यह मत समझना कि iupac का नाम है ज्यान रखो अगर इसको iupac समझ गए तब तुमारा दिम्माग खराब हो जाएगा यह iupac का numbering नहीं बता रह हाना क्योंकि iupac में इसका just उल्टा आएगा तो इसलिए मैं इसको abc कर के पुकार हूँगा यह बी है यह सी कार्बन का नंबरी इस तरीक से में ABC के टाइप का कर देता हूं अच्छा जी बताईए यहाँ पर कृपया यहाँ पर बताईए यहाँ पर degree of unsaturation कितना आया है बोलो बोलो degree of unsaturation कितना आया तो आप कहेंगे कि भाया दो तो पहले ही निकाल रखा था तो एक degree of uns saturation दो दुबारा निकाल दिया तो यहाँ पर degree of unsaturation कितना आएगा टू आएगा ठीक जी तो आप इस तरीके से भी कह सकते हैं कि यहाँ पर दो पाई बॉन्ड है यहाँ पर degree of unsaturation दो क्यों आया क्यों कि यहाँ पर दो पाई बॉन्ड है अगर दो पाई बॉन्ड है तो degree of unsaturation 2 आ रहा है similarly अगर मैं यहाँ पर करूँ A और C में से दुबारा मैं एक एक हाइड्रोजन हटा दूँ अरे सुनो रे बालक क्या बोला मैंने अगर मैं यहाँ से दुबारा हटा दूँ कहां से A और C में से तो बताएए क्या बनेगा बी वाले पर तो कोई फर्क पड़ा नहीं तो यह ऐसा ही रहेगा बी वाले पर कोई फर्क नहीं पड़ा अगले वाले में क्या होगा यहाँ CH2 होगा यहाँ पर CH2 होगा एक बांड एक सॉरी सॉरी दो hydrogen घटा करके किया तो मैं अगर यह कहूँ कि यहां से मुझे direct यहां land करना है तो आपको कहना पड़ेगा कि सर हमें 4 hydrogen हटाने पड़ते हैं अगर 4 hydrogen हटाने पड़े तो degree of unsaturation क्या होगा 2 होगा अरे बालक बोलो क्या लिखेंगे दो लिखेंगे बाट ठीक है क्या यस अब एक चीज़ सुनों क्या मैं ये कह सकता हूँ बताना की सही है या गलत क्या मैं ये कह सकता हूँ कि भई या number of ring number of ring plus number of number of pi bond number of ring plus number of pi bond अगर जोड दिया जाए तो ये कुछ और नहीं यही तो degree of unsaturation है अगर यही दोनों जोड दिया जाए तो ये किसके बराबर है ये degree of unsaturation के बराबर है यहाँ पर यही नज़र आ रहा है एक तो ring बन गई तो एक ring एक pi bond क्या एक ring बन गई और एक pi bond आ गया तो इसको हम कहते हैं कि भईया यहाँ पर degree of unsaturation 2 आ गया अरे बोलो रे बालक अरे बालक बोलो रे बात ठीक कह रहा हूं क्या अरे बोलो भई बात ठीक कह रहा है हाँ सब एक दम राजी राजी खुसी खुसी जी तो क्या कहिएगा कि degree of unsaturation कुछ और नहीं बलकि number of ring प्लस number of pi bond होता है आप देख लिजे structure को आपको यह मिल जाएगा समझ में आया अब इनको hydrogen deficiency index क्यों कहते है समझ में आ गया होगा क्योंकि हम कर क्या रहे है hydrogen की कमी करके इनको पैदा कर रहे है degree of unsaturation को इसलिए इनका नाम यह है double bond equivalence क्यों कहते है add the number क्या करे pi bond को किन रहे समझ में आया क्या yes सर ने derivation करा दिया derivation बहुत सही है एक तरीके का derivation हो गया एक तरीके से यह derivation हो गया आपका कि degree of unsaturation जो है number of ring प्लस number of pi bond के बराबर होता है अरे समझे मुझे खुद उस line को मैंने पहली बार सुना है कि सर ने deriv करा दिया आए देखते हैं आए देखते हैं और काम की बास सीखेंगे find the degree of unsaturation चलो बताओ अब भया तुम्हारा काम सुरू होता है सारा काम मुझे से थोड़ी करवाओगे सारी मद्दूरी मेरी थोड़ी के paper तुम्हें देना जी हाँ हम तो हो आए हमें IIT जाना था हो आए हमें ठीक लगा वहाँ पे रहके मौज मस्ती हुई आप कृपे आ जाएं और वहाँ पहुचने के बाद मुझे बुलाएं क्या पता college reviews में आपसे भेंट मुलाकात हो जाएं मैं तो यह चाहूंगा कि आप जाएं बताए बताए डिग्री ओफ अंसैचुरिशन तुरंद बताने की कोसिस करें पिछे वाले में लिख लेना भहिया hence proved पिछे वाले में लिख लेना hence proved यहां very good बहुत अच्छे बता चुका है कोई भहिया बालक कह रहा है कि सर देखो यहाँ पर एक ring है यहाँ पर कितने ring है number of rings कितने है जी एक सिर्फ एक ring है देखो एक ring है 6 carbon का बना हुआ एक ring है और अगर मैं number of pi bond की बात करूँ तो हे बालक कितना होगा number of pi bond एक होगा सर इनको जोड़ दीजिए degree of unsaturation आता है बचपन में मम्मी ने कहा था नालाएक 1 plus 1 सीखना चाहिए था जोड़ने के बाद बताओ कितना आएगा सर 2 आएगा कितना आएगा 2 आएगा तो यहाँ पर degree of unsaturation आपको 2 दिखाई दे रहा है अरे समझे अगली चीज़ बताईए चलिए बताईए ये बताओ भाई ये बताओ चलो चलो बताओ कुछ हटाऊंगा नहीं मैं लिख दूँगा इधर लिख दूँगा बस 1 ये बताओ दो रिंग एक दूसरे के साथ connected है तो कृफिया यहाँ पर बताईए कि degree of unsaturation कितना होगा अब मैं direct लिखवाने की कोसिस करूँगा ये बार-बार रिंग गिनना तो आपको आता ही है एक रिंग ये है एक रिंग ये इस वाले में बताईए तीसरे वाले में तो आप कहेंगे देखो सर एक तो रिंग है तो number of ring हो गया 1 number of ring कितना जी 1 pi bond कितने है एक pi bond यहाँ एक वहाँ मतलब कि 2 pi bond तो एक ring दो pi bond जोड करके बच्पन में सिखाया गया था तीन आता है अपका तो पता नहीं तुम J advanced level की math पढ़ते हो क्या पता तुम यह solve कर पाओ की नहीं अरे बोलो रे बाला अग 1 plus 2 3 ने होता है जी हाँ अगली बात देखिए अगली बात देखिए भईया यहाँ पर क्या बना है बेंजीन बेंजीन में कितना रिंग दिख रहा है सर एक ही तो रिंग है बेंजीन में कितना रिंग है भईया बेंजीन का degree of unsaturation बताओ सारा कहानी मुझसे पूछ रहा है चलो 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 बेंजीन में एक तो रिंग है और यहाँ पर 3 तो पाई बॉन्ड है तीन तो पाई बॉन्ड है तो जोडने के बाद है बालक यहाँ degree of unsaturation क्या आएगा चार आएगा चार ठीक है तो अकसर आप आगे देखोगे degree of unsaturation जब चार आता है तो हम आगे बेंजीन ही बनाते हैं जब आप आईसो मेरे जम पढ़ेंगे तो ये काम आपके बहुत आने वाला है आपको दिया जाता है formula कौनसा? molecular formula वहाँ से calculate करके निकालना होता जैसे पता चलता है degree of unsaturation चार आ गया मतलब कहीं-कहीं बेंजीन तो present है चलिए अगला बताईए अगला कहां चला किया जी? हाँ ये रहाई ये बताईए सरी इसमें तो दो बेंजीन है हाँ कोई पूछ रहा है कि ये बता दीजिए जी जरूर बताऊंगा जनाब यहाँ देखे यहाँ पर क्या देखो? 6 carbon के एक ring है 6 carbon के एक ring है ring समझते हो ना ये जो बंद है डबबा इसी को ring कहते हैं जी हाँ तो डिबबा कितना एक और उसमें कितने πाई बंड पाई बंड कितने तीन एक, दो, तीन तो वन प्लस त्री अच्छा ये वाले में बालक नहीं पूछा था तो मने बता दिया अब ये बताईए इसमें कितने होंगे सर बंजीन में चार दूसरे वाले बंजीन में कितने चार जोड जाड के आप बताईएंगे कितना आएगा अगर आपको आता हो तो समझे जी हाँ, नहीं चलिए अपने नाम को थोड़ा सा उजागर करता हूँ मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, थोड़ा सा नाम अपना बढ़ाते हैं, क्या है जी नाम भईया यहाँ पर आपको क्या करना है आपको इसका बताना है कि क्या आएगा क्या आएगा यहाँ पर डिग्री ओफ अनसैचुरेशन यहाँ पर डिग्री ओफ अनसैचुरेशन जे एडवांस का एक क्वेशन करा चुका हूँ, बाकी भी कराऊंगा, कच छोड़ने नहीं आया हूँ यहाँ पे, सब कुछ एक तरफ से होगा, यहाँ पे कितना आएगा degree of unsaturation, कई लोग सुरू हो चुके हैं, बहुत सही, एक, दो, तीन, यहाँ पर तीन पाई बॉन्ड है, इसलिए degree of unsaturation 3 होगा, क्लियर जी, यस, अब बात करनी है, इस पाइरो कंपाउंट्स क्या होते हैं, समझिएगा, इस पाइरो कंपाउंट्स में, इसी में हमें, degree of unsaturation भी जानना है, ठीक है, इस पाइरो कंपाउंट्स में क्या होगा, एक कारबन है, उस कारबन पर, ऐसे समझ लीजिए, कि रिंग बनी होंगे, उसी एक कारबन पर, दो रिंग्स एक दूसरे के साथ, ऐसे connected होती हैं, एक ही कारबन पर, एक ही कारबन पर, दो रिंग्स तरीके से connected होंगी, तो ये जो structure बन्ता है, इसको हम कहते हैं, spiral compound, spiral compound में, एक ही कारबन जो होगा, वो दो रिंग का हिस्ण बन्ता है, तो इस तरीके से जो ये compound है, इसको हम spiral compound कहते हैं, spiral सुना, spiral, twist सुना है, ट्विस्ट, इस्पाइरल कॉपी यां खरीते हैं हम, ट्विस्ट रहता है उसमें, तो ये ट्विस्ट का मैटर है जनाब, इस कारबन पर दोनों क्या हुए एक दूसरे से, ट्विस्ट हुए है जनाब, तो ये क्या कर रहे हैं समझिएगा, ये ब्रिज कर रहे हैं, दोनों को क क्यों कि एक रिंग यह है एक रिंग है आपके श्लेबर्स के हिसाब से इस्पाइरो कंपाउंड का आयउ-पेस आपको नहीं पढ़ना है शिर्फ यह जानना होता है कि इस्पाइरो कंपाउंड क्या violations आ को जानेagers कि के delg कल एक दूसरे से connected है मतलब दो cyclic ring देखो भई यह ring क्या होता है cyclic होता है cyclic होने का मतलब क्या होता है एक जगा से चलो घूम के दुबारा वहीं आजाओ तो यही तो इसको क्या कहते है cyclic compound कहते है ठेक है जी अब अगर दो ring एक दूसरे को एक bond के थ्रू एक bond के थ्रू connect करें लेखना इन दोनों में common क्या है एक bond है यहाँ पर common क्या है एक carbon यहाँ पर common क्या है एक bond यह bond जो बीच में है तो इस तरीके से दो cycle एक दूसरे से bond के थ्रू connected है इसलिए इसको हम by cycle compounds कहते हैं बारा सुन लीजे इसको क्या कहते हैं by cycle compounds कहते हैं clear रहेगा चलिए अगलादे बताइए इसका degree of unsaturation बताइए कितना आएगा इसका degree of unsaturation भी 2 आएगा clear है क्या भी कितना आएगा 2 चलिए भी यह question कर लेगा अच्छा formula अब पर दे सीख लेते हैं एक बार थोड़ा सा और वक्त दीजिए क्या सीखना इसमें degree of unsaturation का formula क्या होता है तो वो सुन लीजे क्या होता है number of carbon NC का मतलब है number of carbon plus 1 minus number of hydrogen NH का मतलब number of hydrogen NX अब यह बता जीता हूँ X क्या होता है X होता है जैसे halogen है fluorine, chlorine, bromine, iodine fluorine, chlorine, bromine, iodine minus number of nitrogen divide by 2 यह formula है आपको दिया जाएगा molecular formula molecular formula से पता चल जाएगा कितना carbon present है और कितना hydrogen present है कितना halogen present है कितना nitrogen present है इस formula में रख देना काम एक दम धडलले से बन जाएगा कोई दुख तकलिप समस्या नहीं आने वाली है आईए यहाँ पर लिखते है चलिए बताईए अब यह formula अपलाई करके आपको इनका structure बनाना है अभी तक मैंने आपको structure देख करके क्या देखना बताया degree of unsaturation अब आपको molecular formula को देखकर structure बनवाना है with the help of degree of unsaturation याद हो जाएगा क्या होगा degree of unsaturation का formula number of carbon कितने है 6 carbon है 6 carbon में एक जोड़ दीजे कितना हो जाएगा जी 7 तो number of carbon plus 1 minus number of hydrogen कितने है जी number of hydrogen कितने है अरे बोलो भाई number of hydrogen कितने है जी देखो देखो 6 oxygen के लिए कुछ भी नहीं लिखा गया तो oxygen यहां लिखना ही नहीं है लिखने ची नहीं है divide by 2 इसलिए कह रहा हूँ देखने में भारी लग रहा है लेकिन है बड़ा आसान क्योंकि चाहे oxygen आता है चाहे nitrogen आता है चाहे chlorine आता है सब मिला के भी आया है तो भी आसान ही है पता है कितना आएगा 7-3 is equal to 4 क्या आएगा जी 4 बोलो भी यहां पर degree of unsaturation 4 आया और मैंने क्या बोला था और जब degree of unsaturation 4 मिल जाए और इस तरीके से देखो C6, H6 जैसी चीज मिले तो आप तुरंत benzene का prediction कर सकते हैं आप यह कह सकते हैं कि निश्चित रूप से वहाँ पर benzene बन रहा होगा और वहाँ पर O और H इस तरीके से लगे होगा देखो यह देखो भाई समझ में आया क्या अरे बोलो रे बालक बोलो ले बालक भाई यहां समझ में आया क्या benzene की खोपड़ी पर क्या लगा हुआ है OH लगा हुआ है कैसे पता चला हमें पता चला कि जो 6 carbon और 6 hydrogen है यह कुछ इस तरीके से लगे होंगे hydrogen भी देखना है क्या हर carbon पर एक-एक hydrogen भी है जोड करके देखें तो formula आपको यह मिलेगा समझ में आया समझ में आया जी benzene पर क्या लगाना है OH इस तरीके से लगाना है phenol कहते हैं आगे चल के आप देखेंगे BMW की party अभी तो पढ़ लो बालक BMW की party ऐसे कैसे करेंगे आप select हो ये result के दिन मुलाकात करिए मैं आपका driver बनने को सयार हूँ लेकिन अगर ये बात भी motivate नहीं करती तो नहीं कुछ नहीं कर सकता फिलाल पढ़ लीजिए उस पर ध्यान दीजिए ठेक है क्योंकि बाद में जो बच्चे इसको recorded format में देखें उनको लगना चाहिए कि हाँ quality का content deliver हुआ था इस particular time frame में तो हे नालायक प्राणियों करिपया पढ़ने पर ध्यान दे चलिए अगला बताइए यहां बताइए चलिए wait करता हूँ मैं आपका चलो बताओ ये बताओ भईया C6H5Cl इसका degree of unsaturation कितना आएगा इसका degree of unsaturation कितना आएगा आप कहेंगे 6 तो 6 तो कार्बन है 6 कार्बन है तो भईया 6 कार्बन हो गए प्लस 1 अच्छा माइनस फॉर्मूले में आगे क्या लिखा है वो सुनो कह रहे हैं कि number of hydrogen कितने है जी number of hydrogen है 5 chlorine क्या होता है halogen तो उसको क्या करना जोड़ना है तो 1 divide by क्या करना है 2 degree of unsaturation यहां से क्या निकल के आएगा यहां से भी 4 निकल के आएगा किसी ने नालायक ने 3 जवाब दिया है अरे भईया क्या कर रहे हैं तुम तुम्हाना नहीं बठाएंगे हम अपने में BMW मा तुम काम की बात तो करनी रहे हो जो काम की बात है वो करो कहो कि भईया यहां पे जवाब degree of unsaturation 4 आया तो आप बेंजीन बना दीजिए क्या करिए बेंजीन बना दीजिए समझे उस पर क्या करना पड़ेगा क्लोरी लगा दीजिए बाकी हर कार्बन पर एक एक हाइड्रोजन लगा हुआ है चलिए अगला देखते है C3H7N चलो बताओ इसका degree of unsaturation निकाल के बताओ degree of unsaturation is equal to क्या होता है बालक number of carbon plus 1 carbon कितना 3 तो 3 plus 1 4 minus number of hydrogen कितने है भईया 7 7 hydrogen है लेकिन nitrogen का number कितना 1 तो minus nitrogen रहता है तो 7 minus 1 अरे बोल देना भईया 7 minus 1 divided by 2 कितना आएगा जी अरे भईया ये तो दिख रहा है कि 3 आएगा ये 4 जोड़ना घटाना नहीं सीखा क्या कर रही अरे जोड़ना घटाना नहीं सीखा क्या कर रही अभी कुछ तो समझी में आया होगा कि हाँ पर degree of unsaturation कितना आया 1 आएगा जनाव 1 clear है चलिए अगरी चीज़ बताइए क्यूब में बताना है अच्छा जी क्यूब क्या होता है सर क्यूब यहां बना के देख लेग जी क्यूब को आप ऐसे समझे कि हर corner जो है carbon है हर corner carbon है और जो भी valency बच रही है उसको hydrogen satisfy करेगा उसको hydrogen satisfy करेगा इसमें बताइए क्यूब में बताइए क्यूबेन बोलते हैं इसको क्यूबेन बोलते हैं फिलहाल आपको यह बताना है बालग कि यहां पर कितना आएगा यहां पर आप सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूले के भरू से रहिए ठीक है यह जो carbon है, इस carbon से 3 carbon connected है, और उसी carbon पर एक hydrogen होगा, तो इसका मतलब हर carbon पर एक hydrogen है, तो C8H8 आएगा, और अगर मैं C8H8 पर क्या लगा दूँ जी, degree of unsaturation का formula, तो हमें मिलेगा degree of unsaturation is equal to 8 plus 1 मतलब की 9 minus number of hydrogen कितने 8, तो वहाँ पर हो जाएगा 8 divided by 2, क्या, 8 divided by 2, बताए कितने आएगा, बताए कितने आएगा भईया, यह है 9 और यह 4 तो यहाँ पर 5 आएगा, जिन्नों न जबाब 5 दिया भईया मुवारक बाद, आपने शित्रोप से सही चल रहे हैं, एकदम सही है, मामला clear है, आईए, ओके च करना है, कारबन के डिगरी बतानी, अब देखो, कारबन का नामकरन होने वाला है, इसका नामकरन संसकार होने वाला है, तो नामकरन संसकार में condition यह रखी गई, कि एक कारबन, जितने कारबन से connected होगा, उसका उसी के हिसाब से नाम बनेगा, एक कारबन, कितने कारबन से connected है, उसी से उसका नामकरण होगा example के तौर पर बताता हूँ मैं आपको पहले ये पढ़ लीजिए number of carbon atom attached to a carbon atom is known as is the equal to degree of carbon जैसे की example के तौर पर आपके सामने रख रहा हूँ ये देखे क्या लिखा है primary carbon primary मतलब होता है one degree तो one degree carbon का मतलब होता है one degree carbon का मतलब होता है कि एक carbon से एक carbon से सिर्फ एक ही carbon connected है जिस carbon की degree देख रहे हैं जो star marked carbon है मुझे उसके degree पता करनी है तो मैंने कहा कि देखो भाई इसका नामकरण करते वक्त एक बात का ख्याल रखना जो भी नाम यहां लिखा गर लिखा primary तो one degree मतलब एक ही carbon इससे connected है तो अब इनकी valency भर दो कैसे carbon ने एक bond बनाया तो बाकी क्या बनाता है वो hydrogen यहां पर क्या हो जाएगा hydrogen तो इस तरीके से यह star marked carbon primary carbon के नाम से जाना जाता है अगली चीज़ secondary carbon में क्या होगा अरे बोलो रहे बाई secondary carbon में क्या होगा secondary carbon को देखो कैसे लिखते है two degree carbon two degree carbon या secondary carbon मतलब एक carbon ऐसा जिससे दो carbon connected है एक carbon ऐसा जिससे दो carbon connected है उसको हम secondary carbon कहते है तो यह जो star marked carbon है वो secondary carbon कहलाएगा बाकियों की valency भर देता हूँ यहां पर मैं लिख दूँगा CH3 यहां पर CH3 और यहां पर क्या लिख देता हूँ CH2 है ना जी तो यह star marked carbon क्या है secondary carbon है similarly tertiary carbon का मतलब होता है three degree carbon अब बताइए क्या condition कही गई है ति एक carbon जिससे तीन carbon connected है एक carbon जिससे तीन carbon connected है तो एक क्या होगा निशिदर उससे यहाँ पर hydrogen होगा तो जो यह star marked carbon है इसको हम क्या कहते हैं tertiary carbon कहते है clear है क्या अरे बोलो रे यहीं पर class में याद करना है आगे नहीं पढ़ना है कुछ दुबारा इसको revise भी नहीं करना है एक बार पढ़ो कोपड़ी में टिक जाए इस तरीके से पढ़ना है मैं पूरे organic chemistry की बात कर रहा हूँ अगर आप G.O.C. भी पढ़ रहे हैं तो G.O.C. पूरी समझी जाती है कहीं रटने की बात उस पूरे G.O.C. में है ही नहीं आईसो मेरिजम समझने की बात है समझ करके ही concept create करना होता पूरी organic chemistry में hydrocarbon में इन सब में conceptual approach लेना है mechanism के approach लेना है ताकि रटना ना के बराबर पड़े जादा तर चीज़ें आप समझ करके खुद कर ले जाएं मैं advance की बात कर रहा हूँ नॉर्मल जे इमेंज तो यूँ ही निकाल दोगे organic chemistry बहुत लल्लू टाइप की आती है अगर मैं अपने एक गुरू जी है उनके भासा में बात करें ते हूँ quaternary carbon कोई से सर है आप बता देंगे comment में quaternary carbon की बात करें तो इसको कहते है four degree carbon four degree carbon समझे जी तो four degree carbon का मतलब हुआ एक carbon ऐसा जिस से चार carbon connected है उसको हम इस star marked carbon को क्या कहते है quaternary carbon कहते है बाकी चाहें तो आप यहाँ पर hydrogen लगा सकते है या दफैजल सर अगली चीज़ देखते हैं अगली चीज़ है वहिया super primary अब बताओ क्या होगा चलो अगर आपने पढ़ा है तो आप बताइए कि degree of carbon में super primary का क्या sense बनेगा देखो primary का मतलब तो होता है कि एक carbon से एक ही carbon connected हो लेकिन super primary primary से भी पहले क्या रहा होगा अरे LKG, UKG चल रहा है जी यहाँ पर क्या है super primary का मतलब है अब carbon से carbon नहीं connected है बलकि यहाँ पर आप इस तरीके से ले लिजी कि hydrogen अगर connected है तो यह super primary carbon कहलाता है 4 के 4 हो hydrogen होगे कौनों carbon नहीं है जी इसमें तो यह कहलाता है भईया super primary या zero degree type का हलाग zero degree नाम नहीं होता super primary नाम दिया गया है ठीक है जी clear है खोपड़ी में बातें जा रही है यस आगे की बात करते है degree of hydrogen देखो degree of hydrogen में आप ऐसे समझ लो hydrogen का कोई अपना दीन, इमान और धर्म नहीं है क्या आगे बात कर रहे हैं से hydrogen का अपना कोई दीन, इमान, धर्म नहीं है वो बस इस चक्कर में लगे रहते हैं कि carbon का जो नाम रखा जाएगा मैं उसी को अपना लूँगा मैं कहूंगा ये मेरा नाम है समझ गए जी मैंने क्या बोला तो degree of देखिएगा जी degree of hydrogen is same as degree of carbon to which it is attached कोई hydrogen जिस carbon से connected है उसका नाम उठाकर अपने से चिपका लेता है that's it, a simple सी बात है simple है ना? आईए यहां पर बताईए चलिए चलिए बताईए यहां पर आपको यह बताना है कि ये जो hydrogen ये वाला hydrogen वो कौन सा hydrogen है बताईए बताईए ये वाला hydrogen कौन सा hydrogen है सर आपने तो कहा कि hydrogen का degree पता करने से पहले पता करके आओ कि carbon का क्या होगा तो मैंने कहा कि देख बालक ये जो carbon है जिसको मैं star mark कर रहा हूँ ये जो carbon है ये carbon सिर्फ एक carbon से connected है इधर पीछे इसका मतलब ये carbon one degree carbon है अगर ये one degree carbon है और इसी one degree से ये तीन के तीनों hydrogen जुड़े हैं तो ये इनका नाम उठा लेंगे कहेंगे मैं one degree hydrogen हूँ मैं क्या हूँ भईया one degree hydrogen हूँ अरे समझे हाँ या बताइए ये वाला जो hydrogen है उसके बारे में बताईए इस वाले hydrogen की तो बात वहीं है कि hydrogen का कोई अपना इमान धर्म कुछ नहीं है वो कहते कि carbon को जो नाम दोगे वो नाम मैं खुझ से चिपका लूँगा क्या करूँगा खुझ से चिपका लूँगा जी तो इस star mark जो carbon है उस पे देखें तो ये carbon दो carbon से connected है अगर दो carbon से connected है तो ये कहलाएगा कि ये भईया two degree carbon है ये क्या है ये two degree carbon है ये two degree carbon है तो ये hydrogen क्या होगा ये hydrogen क्या होगा ये two degree hydrogen होगा बताओ भईया ये क्या होगा ये two degree hydrogen होगा ये क्या होगा ये two degree hydrogen होगा क्लियर है जी आई अगला बताइए चलिए ये question आप बताइए कि यहाँ पर जो ये वाला hydrogen है उसकी degree क्या होगा मैं बताइए भईया यहाँ पर क्या होगा यह जो hydrogen है उसकी degree क्या होगी सब लोग सब लोग सब लोग अरे बोलो रे बालत यह जो hydrogen है उस पर क्या बोलेंगे आप आप कहेंगे देखो भईया यह जो carbon है यह जो carbon है वो carbon 3 carbon से connected है यह जो carbon है वो 3 carbon से connected है तो यह hydrogen जिस उसी के नंबर पे क्या कहलाएगा 3 degree hydrogen कहलाएगा तो ये 3 degree hydrogen है क्यों क्यों क्योंकि वो 3 degree carbon से connected है simple बात है अगली बात करते हैं अगली बात चीत है degree of alcohol पर जैसी कहानी hydrogen की वैसी कहानी इन लोगों की आपको सिर्फ degree of carbon निकाल ना आजाए तो बाकी बड़ा आसान होता है अच्छा alcohol जानते हो क्या alcohol एक functional group है जिसको हम OH आगे मैं वो भी बताऊंगा क्या होता है फिलहाल जान लीजिए कि alcohol को हम OH से लिख करके represent करते हैं चलिए यहाँ पर बताईए यहाँ पर जो यह OH है यह कौन सा alcohol है वन डिग्री, टू डिग्री, त्री डिग्री प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी यह कौन सा alcohol है तो आप कहेंगे कि यह जो OH है यह जो OH है यह जुडा हुआ है इस वन डिग्री इस वन डिग्री कार्बन से अगर ये वन डिगरी कार्बन से connected है अगर ये वन डिगरी कार्बन से connected है OH तो ये alcohol होगा वन डिगरी alcohol या हम इसको कहते हैं primary alcohol इसको हम क्या कहते हैं जनाब primary alcohol very very good बहुत सांदार अगली चीज़ बताइए चलिए ये वाला OH बताइए कहां जुड़ा हुआ किस कार्बन से जुड़ा है इनका आप एक बार क्रिपया डिगरी बता दें चलिए चलिए बताइए ये जो OH है वो इस star marked कार्बन से connected है ये होगा two degree alcohol two degree alcohol क्रिपया ध्यान दें त बोलो बालक समझ में आया क्या है two degree alcohol क्यों क्यों क्योंकि ये कार्बन खुद कैसा था दो कार्बन से connected तो खुद था two degree carbon इसलिए two degree alcohol यहां पर बताइए ये क्या कहलाएगा आप कहेंगे ये OH जो है जिस star marked carbon से जुड़ा है वो three degree carbon है इसलिए ये जो है three degree alcohol बोला जाएगा इ अगली बातचीत करते हैं degree of amine पर degree of amine की दुणिया थोड़ी अलग है amine जो भी generate होते हैं वो सारे जो है ammonia नाम की स्पसीज से develop होते हैं बनाए जाते हैं तो उसी साफ से इनका नामकरण होगा और उसी साफ से इनके degrees आते हैं ठीक है देखते हैं तो number of carbon attached to nitrogen अबकी बार कहान है amine में देखो amine में क्या होता nitrogen available होता है उस nitrogen से कितने carbon connected हैं उसको गिन लीजिए वो degree of amine बोला जाता है समझाता हूं example में पहला जो चीज़ आती है that is ammonia इसको क्या बोलते हैं जी यह है ammonia बस इसका नाम जान लीजिए एक बार यह क्या है ammonia ammonia से ही सारे amine derive किये जाते हैं बना हम ऐसा कर दें कृफए ध्यान दें अगर हम ऐसा करें एक हाइड्रोजन को हटा कर यह group लगा दें तो यहाँ पर nitrogen पर कितना है दावा रहा आपका कि ये one degree amine है, nitrogen जितने carbon से attached होगा, वही उसकी degree बन जाती है, example के तरफ पर अगला लाता हूँ, अब की बार nitrogen पर एक हई hydrogen है, दो carbon से connected है, तो जो ये star marked, जो ये star marked nitrogen है, जो ये star marked nitrogen है, उसके बारे में बताए क्या होगा, बताओ बताओ, वो star marked जो nitrogen है, उसके बारे में कहेंगे, इस nitrogen से 2 carbon connected है, तो ये 2 degree amine होगा, similarly, यहाँ पर nitrogen पर 3 connected है, तो ये कहलाएगा 3 degree amine, निसंदे ही ये बात हैं सच होगी, और खोपड़ी में उतर रही होगी, इसमें कोई दुख तकलीप समस्या, तो आहीं नहीं सकती, आहीं अगली बात करते हैं, सर ये क्या है, nitrogen पर 4 carbon connected है, 1 plus बना हुआ है, क्या आपने जीवर में कभी NH4 plus सुना है, अगर आपने थोड़ा सा भी पढ़ा लिखा होगा, तो आपको पता लग जाएगा, इसको कहते हैं, ammonium iron, क्या कहते हैं, ammonia से बना ये है, ammonium iron, जब ammonia में देखो क्या है, NH3, NH3 को एक H plus दे दिया जाए, तो NH4 plus बनता है, और वो इस तरही किसे दिखाएगा, जो कि है, ammonium iron, इसको क्या कहेंगे बताओ, ये स्टार नहीं है ना लाएकों, ये plus है, अरे हे बालक बोलो, क्या लिखा है, ये यहाँ पर plus है, तो हम कहेंगे, ये एक तो बात confirm है, कि चार कारबन से connected है, तो quaternary, इसको क्या कहते हैं, 4 डिग्री वाले को quaternary, quaternary ammonium iron, quarter का मतलब जानते हो, सर हम कैसे जानेंगे, हमने तो कभी quarter बनाया ही नहीं है, अच्छा जी कोई बात नहीं, quarter सब्द का मतलब है, कि उससे 4 कारबन connected है, तो इसको क्या कहते हैं, quaternary ammonium iron, clear है, चलिए आगे बोलते हैं, कभी कभी salt सब्द यूँच कर लेते हैं, अब हमें पढ़ना है classification के बारे में, organic compound का classification किया जाएगा भईया, ये देखें दो हिस्से में किसमें तोड़ते हुए देखेंगे, open chain compounds and cyclic compounds, सारा आपने पढ़ाई लिखा हुआ है, open chain का मतलब क्या है भईया, ऐसे chain बनी हुई है, माली जीए, चार carbon की, चार carbon की एक chain बना दीजिए, open है, इसको ring की तरह नहीं बनाया गया है, हाणा, तो इसको क्या कहेंगे, open chain है, ring की तरह हो तो इसको cyclic कहते हैं, अगर इसी 4 carbon को, देखो क्या किया जाए, आपस में connect कर दिया जाए मतलब ये carbon इसको connect कर दे तो ring की तरह बनेगा ये क्या कहलाएगा ये कहलाएगा cyclic compound simple energy आप समझे समझे बहिए open compounds को बोला जाता है aliphatic compound ये सब्द आपकी खोपड़ियों में उतरने चाहिए क्योंकि ये paper में कभी अभी पूछे जाते हैं जान रखिएगा open chain compounds को ही एक दूसरा नाम दिया गया that is aliphatic और इसी को कहते हैं acyclic compound obviously ये भाई साब cyclic हैं और ये cyclic नहीं है तो उनको हम acyclic ही तो बोलेंगे acyclic का मतलब cyclic नहीं हैं ऐसे compound मतलब वो open chain वाले हैं clear है क्या अरे बोलो भईया clear है क्या यस अगला देखते हैं अगली बात देखते हैं ये देखो जो हमारे open chain वाले हैं इनको हम saturated and unsaturated compounds में इस तरीके से break कर सकते हैं फर्द ठीक है saturated hydrocarbon मैंने आपको पढ़ाया था जैसे कि आप example के तौर पर CH4 ले ले जीए या CS3 CS3 यह इथेन ले ले जी ये क्या होता है saturated hydrocarbon hydrocarbon का मतलब carbon और hydrogen ही present है यहाँ पर unsaturated का मतलब हो गया कि CH2 double bond CH2 double bond या क्या present हो गया जी triple bond और यहाँ पर है क्या carbon और hydrogen तो यह कहलाते हैं unsaturated hydrocarbon क्योंकि यहाँ पर क्या carbon और hydrogen है अगली चीछ देखेगा साइक्लिक कंपाउंड की बात करें तो इसमें दो पार्ट मिलता है एक है एलिसाइक्लिक और एक है एरोमाटिक एलिसाइक्लिक का मतलब है एलिफैटिक जैसा एलिफैटिक जैसा बट साइक्ल मिलाना है यह थोड़ा सा मिक्स्ड होता है समझा देता हूँ समझा देता हूँ डरना नहीं है aromatic को basically आप benzene से भी relate करिए यह आपको goc में धंग से पढ़ाया जाता है ठेक है लेकिन मैं थोड़ा सा hint बता दूँगा अगर मैं एलिसाइकलिक को करूँ तो यह होता होमोसाइकलिक होमोसाइकलिक का मतलब होता है एक ऐसा साइकल जो कार्बन और हाइडोजन के द्वारा बनाया गया हो रिंग में सिर्फ कार्बन हो कार्बन के थूँ वो बॉन्ड बने तो इसको कहते होमोसाइकलिक कमपाउंड अगला सुनिए हेट्रोसाइकलिक हेट्रो साइक्लिक, एलिसाइक्लिक, मतलब हेट्रो साइक्लिक, अगर हम पार्ट देखें, एलिसाइक्लिक में, तो हेट्रो सब्द का मतलब होता है, डिफरेंट, क्या डिफरेंट भई है, कार्बन से अलग, क्या क्या हो सकता है, रिंग में, ओक्सीजन हो सकता है, नाइट्र लगा दूँ ऐसे देखो मैंने यहां जो carbon hydrogen थे उसको हटा कर oxygen लगा दिये तो यह hetero cyclic है क्या बोला जा रहा है अगर carbon present है ring में ring के थूरू ring जो है carbon के थूरू बना है तो homocyclic है hetero cyclic का मतलब होता है वहाँ पर क्या present है oxygen nitrogen या sulfur present है तो इस तरीके की चीजों को alicyclic में गिना जाता है simply यह बात समझ में आगी आप समझे हम aromatic को इसी तरीके से दो हिस्से में तोर सकते हैं एक है homocyclic जैसे की example के तोर पर आप benzene ले लिजी यहां पर सिर्फ क्या है carbon hydrogen से मिला हुआ हुआ है अभी फिलहाल यह जान लिजी कि benzene aromatic है आगे समझाऊंगा जी उसी पढ़ाते वक्त की यह क्या है क्यों जो है यह aromatic और यह क्यों stable होता है इन सारी बातों को ठीक है जी ओके आगे देख लेते हैं एक चीज है that is heterocyclic जैसे यहां पर heterocyclic होता है उसी तरीके से aromatic में heterocyclic होता है और वो देखी एक compound फ्यूरेन वो मैं आपको बना के हां बता देता हूँ double bond double bond oxygen पर प्रजेंट होते हैं lone pairs फिलहाल एक example ले ली जी आगे यह समझाया जाएगा फिलहाल बस इतना जानना होता है ठीक है थोड़ा सा अंतर जानना है डिफ्रेंस क्या है यह यहां पर heterocyclic में oxygen रहेगा homocyclic में क्या होता है या carbon carbon रहेगा clear है aromatic compounds आगे समझाया जाता है कि stable होते हैं क्यों stable होते हैं उसका भी reason बताया जाता है तो वो पार्ट हम बाद में पढ़ेंगे फिलहाल आपको इतना जान करके खाली बर अभी सांती बरतनी है यह मैं जान बुछ करके बोल रहा हूं क्योंकि यह क्या है कि यह सही से explain कहां पर होत Ch тебя है करके बताईये जान में 2022 का यह क्वेशिन करके बताईये चलिए चलिए बताईये भीया क्या है यह क्या कहना चा रहे हैं वो कहना चा रहे है कि इननमें क्या कर रहा यह इसनका अगर इस तरीके से तो इसको क्या कहेंगे बोलो इसको क्या कहेंगे इसको by cycle compounds कहेंगे लेकिन यहाँ देखो एक carbon से connected है यह वाला ring और यह वाला ring तो इसको क्या कहेंगे भया इसको हम spiro compounds कहेंगे इसमें कोई संदेह नहीं है बोलो वेया कोई संदे तो नहीं है तो फिलखाल इसी-सी काम बन जाता है लिकिन ये देखो यहाँ पर अभी देखो क्या है यहाँ पर πाई बॉंड होते तो aromatic हो जाता हैँना ये aromatic नहीं है ये है non-planar heterocyclic compound non-planar ऐसे बोला जाता है जब carbon यहाँ पर sp3 hybridized है planar आपने पढ़ा होगा sp2 carbon planar होता है आपने structure अगर पढ़ा हो तो आप जानते होंगे कि sp3 हो जाएगा तो वो non planar हो जाएगा और यहाँ पर देखें यह जो carbon है या जितने भी यहाँ carbon है सब पर क्या मौजूद है hydrosons मौजूद है दो-दो hydrosons मौजूद है इस तरीके से हर carbon चार single bond से जुड़ा है तो sp3 है, sp3 है तो non planar होगा tetrahedral fashion में arrangement होता है लेकिन यह देखें इसके बारे में मैंने बताया कि जो furane है वो aromatic है, इसको रटना नहीं है यह GEOC में समझाया जाता है कृपया इसको रटे बाजी में मत लेजिए बद्दो आपको जानना था spiro and bicyclo बाकी की कोई सरदर्द नहीं लेना है मैंने match करा दिया है, अब इतनी मुद्धिसायद है आप में, किसी लोग जब आप ज़्यादा दे रहे हैं, तो शायद वही सही होगा ठीक है, देख लेते हैं अगले देखते हैं, हाँ, अब आते हैं यहाँ से, आयू, पेसी नॉमन क्लेचर यहाँ सही तरीके से उनका नॉमन क्लेचर सुरू हो चुका है, अब बद्दिया समझिएगा जब भी किसी कंपाउन का नाम लिखा जाता है तो उसके लिए जरूरत है वर्ड रूट की, क्या उसके लिए वर्ड रूट की जरूरत होती है, यही में चीज़ जी वर्ड रूट, वर्ड रूट के पीछे जो लोग लगते हैं, उनको हम सफिक्स कहते हैं, क्या कहते हैं, सफिक्स पीछे लगने वाले नाम के पीछे लिखे जाने वाले suffix कहलाते हैं और word root के पीछे दो suffix होंगे word root से सटा हुआ पहला जो suffix होगा that is known as primary suffix और word root से दूसरी नंबर पर जो suffix होगा that is secondary suffix तो नाम के पीछे जो लिखा गया वो suffix और जो just इसके बगल में वो one degree बगल उसके दूसरा वाला two degree यहां तक की बाठ ठीक है अगली चीज़ सुनिएगा word root के पहले क्या आता है prefix नाम के आगे क्या लिखा जाता है prefix प्री सब्स से समझ में आ रहा होगा prefix है ना तो दो prefix भी होते हैं तो word root से जो सटा हुआ बगल में पडोसी है इसके उसको कहते हैं भाया one degree prefix और उसके आगे यह है two degree prefix तो IUPAC किसी का भी नाम लिखा हो किसी का भी IUPAC नाम लिखना हो उसमें यह पांच भाग आपको दिखाई देंगे पांच पांच दिखाई देंगे एक उसमें से word root है पीछे वाले यह क्या कहलाते हैं one degree and two degree suffix आगे वाले दोनो one degree and two degree prefix कहलाते हैं इसी sequence में यह बातें खोपड़ी में रखनी होती है अब बात यह है यह लोग बताते क्या है वो जान दीजिए वो important बात है ठीक है word root जो है यह बताता है number of carbon कितना present है number of carbon कितना present है number of carbon number of carbon in main chain क्या in main chain समझाता हूँ यह क्या होता है main chain आगे और अच्छे से discuss होगा आप समझ यह कि जो compounds होंगे उन compounds में कुछ carbon की मतलब एक उसमें से carbon की chain select कर ली जाएगी main chain के रूप में और उस main chain में कितने carbon होते है वो word root बताता है क्या होताता है वो word root बताता है कैसे बताता है उन पर आगे चर्चा है लेकिन अभी जानना है कि यह इस तरी किसे है अच्छा या unsaturated है वो compound saturated है या unsaturated है इसके बारे में कौन बताता है जी one degree suffix बताता है ये मेरे साथ बोलना पड़ेगा तब जाके धिरे-धिरे याद होगा ठीक है इसी के जस्ट पीछे one degree suffix जो कि क्या बताता है कि compound में pi bond है या नहीं है उसके बारे में बताता है carbon carbon double bond है triple bond है या नहीं है कौन बताएगा भी या one degree suffix अब two degree जो suffix होता है वो बारह functional group होते है उनके बारे में बताता है तो कुल मिला के क्या लिखना है principal functional group ये सब क्या होते हैं सब बताया जाएगा अभी बस आपको एक बार नाम सुनना है इन सब को explain किया जाएगा तो principal quantum number नहीं principal functional group के बारे में two degree suffix बताता है ठीक है आप देखिए भी या इस नाम के आगे जो लोग लगाए गए उनको बोला गया कि भी या तुम क्या हो one degree prefix हो one degree prefix बताता है कि या compound acyclic है ये बताता है one degree prefix और two degree prefix बताता है substituents के बारे में मुझे पता है कि अभी आप बहुत अच्छे तरीके से इनको नहीं जानते होंगे कुछ सब्दों को आगे और अच्छे से समझ जाएंगे don't worry इन सब का explanation आगे है लेकिन फिलहाल ये बात जाननी है अले बोलो भईया ओम प्रकास कुमार जी क्या कह रहे है आप one कहां से जबाब आया समझानी में one degree prefix क्या बताता है cyclic या acyclic के बारे में बताता है two degree prefix किसके बारे में बताता है softituents के बारे में बताता है अभी क्रिप्या इसको इसी तरीके से याद करने की कोशिस करिए चलिए ठीक है आगे देखते हैं आगे इसको और कायदे से इत्मिनान से प्यार से सीखेंगे आए अगला देखते हैं word root क्या बताता number of carbon atom present in the main chain ये मैं पहले बता चुका हूँ आए लिखकर इसको देख लेते हैं अगर एक carbon present होगा तो बताओ क्या कहते हैं चलो चलो बताओ तुम्हारा काम आ चुका है ये काम तुम्हें आता होगा कब सीखा था बच्पन में 9th 10th में ये सब बाते सीखते हैं word root क्या लिखते हैं math 2 के टाइम पे क्या लिखते हैं भईया eth अगर 2 carbon है तो eth लिखेंगे 3 carbon है तो क्या लिखेंगे जी प्रोप लिखेंगे अच्छा 4 के टाइम पे but नहीं लिखेंगे जी but लिखेंगे but ये अपकी बार but है 5 में क्या लिखते हैं जी pent six में क्या लिखते हैं hegs seven में क्या लिखते हैं hept eight में क्या लिखते हैं oct nine में क्या लिखते हैं nine का आप बताओ चलो nine का बताओ इसका तो depth nine का बताओ चलो कुछ तो काम करो चलो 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 nine का बताओ क्या आएगा nine का क्या आएगा अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको आता होगा नहीं आता तो मैं बताता हूँ क्या आएगा जी देखो सही लिखा है क्या नौन आएगा जी ठीक है अच्छा 10 के बाद खाली 11 और 12 दो और जानने हैं और बाकी नहीं जानने होते पाकि आपके course में कभी नहीं आएंगे कभी भी नहीं आएंगे ठीक है 11 को लिखने का तरीका देखो 11 को क्या मैं 10 प्लस 1 10 प्लस 1 बोलो भीया क्या मैं 11 को 10 प्लस 1 लिख सकता हूँ अरे सर जरूर लिख सकते हैं तो इसको 10 को आपने अगर periodic table chapter में पढ़ा होगा तो 1 को न एक सब्स दिख होता अन देखो मैं बताता हूँ या लिखके 11 को लिखते हैं अन डेक अन डेक का मतलब 10 में एक जोड़ दो अन का मतलब होता 1 वन और ये 10 मिल के 11 12 अब इदेखो हिंदी में 12 को कैसे लिखेंगे जी हम लिखेंगे 2 डेक 2 मतलब 2 होता है 2 तो हो जाता है 2 डेक देख रहे हो 2 डेक इसका मतलब हिंदी वाले भी यहां पहुंच चेक है देखो क्या कह रहे है 2 डेक 2 और 10 मिल के 12 अन मतलब 1 और ये डेक मिल करके यह हो गया बस बाइडक नहीं वारे बाइडन बूल रहा है भाई क्या बात कर रहे हूं ये कह रहे है भाईसा बाइडन होंगे यहां पर नहीं भाईया उनको लाने के हां जरूत नहीं है यह सिंपल था यही काम है अच्छा जी अब बात करते हैं प्राइमरी सफिक्स के बारे में प्राइमरी सफिक्स जो नाम के जस्ट पीछे लगता है वो क्या बताता था वो बताता था सैचुरेशन है या अनसैचुरेशन है आपके कारबन कारबन की में चेंज जो आप सलेक्ट करने वाले हो उसमें Carbon-Carbon का Double Bond है या Triple Bond है, इसके बारे में कौन बताता है, जी, इसके बारे में Primary Suffix बताता है, अच्छा जी, एन की बात करें, मतलब हो गया Alcane Time, चहाँ पे सिर्फ Carbon-Carbon का Single Bond इस तरीके से Available है, उसको एन नाम बोला जाएगा, तो हाँ पे Alcane, Carbon-Carbon की Chain हो जाएगी, अच् डाई इन का मतलब क्या हो गया है डाई इन बोलो बोलो डाई का मतलब होता है दो डाई का मतलब दो इन का मतलब डबल बॉन्ड जब दो डबल बॉन्ड हो तो उसको कहते हैं डाई इन दो double bond को क्या कहते हैं जी ये डाई इन कहते हैं समझ में आया क्या आया कि वह ये इसको क्या कहते हैं डाई इन कोई जरूरी नहीं कि दोनों आजपास हों को सकता दूसरे से दूर भी हों लेकिन फिलहाल इसको क्या कहेंगे डाई इन बोलते हैं, अब अच्छा अगला देखो Y-N-E आईन का मतलब है कारबन, ट्रिपल बॉन्ड कारबन प्रेजेंट है, लेकिन अगर डाई आईन कह दे डाई आईन, क्या डाईन नहीं है ये, ये क्या है डाई आईन, तो डाई आईन में ट्रिपल बॉन्ड एक साथ कहीं आ गए तो वहाँ पर इसको कहते इनाईन इन को पहले लिखते हैं, आईन को बाद में और एक E छोड़ देते हैं यहाँ ध्यान देना, यहाँ गलती कर बैठते हैं, इसको बोलते हैं इनाईन इनाईन का मतलब हुआ कार्बन, डबल बॉन्ड कार्बन है और कार्बन, ट्रिपल बॉन्ड कार्बन, इस तरीके के चीज़ें दिखाई देंगी, तो उसको इनाईन कहते हैं, ठीक है जी? इतनी बात सभश में, इसको क्या कहते हैं? उनको हम याद कराने की कोसिस करेंगे आज ही के दिन पे जी, ठीक है, आए देखते हैं, secondary suffix की बात करें, तो it is used for the principal functional group, principal functional group होता क्या है, 12 functional group हैं, उनको हमें क्रमशह याद करने हैं, क्रम में याद करने हैं, और भईया बहुत important होता है, वो हमें याद होना चाहिए कि कौन से group के बाद कौन सा group आता है, उसका suffix क्या है, उसका prefix क्या है, अब हम उस पे चर्चा करने वाले हैं, लेकिन हमें अभी तक पता ही नहीं है, कि सर ये functional group क्या होता है, सर हमें तो यहीं नहीं पता functional group क्या होता है, तो पहले ये जान लीजिए, पहले ये जान लीजिए, देखे ध जान देना कारबन कारबन की चीज़ बना रहा हूं तो इसमें क्या कारबन और हाइड्रोजन है ठीक है इसकी कुछ क्या होगे physical and chemical properties होंगे लेकिन अगर इसमें क्या एड़ कर दें कुछ गुरूप एड़ कर दें जिसे मालों ओ एच एड़ कर दें तो ओएच में क्या है देख पर control कौन रखता है सिर्फ यही ओ और एच दो एटम का ये जोटा सा जो गुरूप है ये जो छोटू सा गुरूप है यही इनके ऐसे समझ लीजे boiling point, melting point या इनके reaction को control करता है ज्यादा तर reaction यहीं पर होंगी ठेक है ज्यादा तर melting point और boiling point को control कौन करता है ये OH गुरूप करत है इसी लिए ये functional group बोले जाते हैं क्या बोले जाते हैं functional group बोले जाते हैं तो functional group की definition सायद आप में सुनी होगी नई सुनी है तो पहली बार अगर सुन रहे है तो अथम भी समझ ना जरूरी है पढ़िए group of atoms that is responsible for the most of the functions functions का मतलब behavior most of the behavior of the molecule उसको हम कहते हैं क्या कहते है भई OH ठीक है इसको तो alcohol कहते हैं ये बात हमें पता है इसको हम क्या कहते है alcohol कहते है ये क्या भया ये carboxylic acid है तो carboxylic acid का जो ये part है carboxylic acid का ये part इसी पर ज़्यादा तर reaction होंगी अगर ये पूरा molecule reaction करे तो इसलिए कहा जाएगा इस पूरे molecule का behavior यहाँ पर depend करता है इसलिए ये क्या है group of atoms जो है वो functional group है I hope आपकी खोपड़ी में ये बात उतर गई हो अरे उतर गई है अब अगला देखते है naming of functional group कितने है बारा functional group है बारा functional group को चलिए sequence wise याद करते हैं इसको थोड़ा break break करके देखेंगे तो मज़ा आएगा ठीक है जी आईए functional group में फिर suffix और prefix हमें पहला है इसको कहते हैं carboxylic acid COOH क्या कहते हैं carboxylic acid इसका जो suffix होता है that is oic acid या carboxylic acid COOH को carboxylic acid या oic acid बोला जाएगा suffix के रूप में अभी ये याद करना है कैसे use करना है वो सम्में सिखाऊंगा विस्वास मानों बहुत सारे आपको रट्टे नहीं मारने है रून कुछ rule रट्टा ही नहीं मारना होता जरूरत कता ही नहीं होती है उसकी आपको अच्छे से ऐसे ही समझ में आ जाएगा अगर आप धीरे धीरे आगे पढ़ते रहें तो रूल्स जादा याद नहीं करने होते ये बारा फंक्शनल ग्रूप का नॉमन क्लेचर मैं सिर्फ एक पीपीटी पर दो रूल से अच्छे से समझा दूँगा कहानी कतम हो जाएगे ठेक है बारा फंक्शनल ग्रूप को अलग अलग रूल करके पढ़ेंगे तो ठक जाएंग जो है कारबॉक्सी होता है और एक बात और बताओं ये धीरे धीरे आपको चीज़ें याद होंगी एक ही बार में याद भी नहीं होंगी कोसिस करिए अभी याद करिए बाद में भूल जाएं तो दुबारा लिख लिख करके याद कर लीजिएगा आईए अगला देखते है CWH क्या है OIC ACID तो पहले ACID आता है दूसरा भी ACID ही है that is known as Sulfonic Acid क्या कहते है इसको ये है Sulfonic Acid ठीक है इसको जो प्रफिक्स मिलता है उसको कहते है Sulfo इसका प्रफिक्स क्या होता है Sulfo तो पहले याद करिए सिक्वेंस में उपर नीचे कौन है देखो दोनों ही क्या है ए ACID है दोनों ही क्या है दोनों ACID है एक है Carboxylic ACID एक है Sulfonic Acid याद कैसे रहेगा देखो Organic Chemistry में राजा कौन कार्बन तो एक ऐसा ACID जहां पर कार्बन प्रजेंट है वो नंबर वन पर है वो कहां पर है नंबर वन पर है जो दूसरा वाला है वो नंबर टू पर हो जाएगा त इसके लिए Reserved है या CWH के लिए दूसरा है SO3H तीसरे नंबर पर आता है इसको क्या कहते हैं Anhydride जान दीजिएगा इसका सफिक्स होता है Anhydride जिसमें COOCU यहाँ पर कार्बन होगा और यहाँ पर भी कार्बन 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 तो क्या है COOCO इस गुरुप को क्या कहते है An एन्हाइड्राइड कहते हैं और इसके साथ साथ इसका सफिक्स हम आगे पढ़ेंगे कार्बॉक्सलिक एन्हाइड्राइड भी होता है कहां कैसे यूज होना है आगी सिखाया जाएगा अच्छा जी अगला देख लेते हैं भईया अच्छा इसका कोई प्रफिक्ष नहीं होता अभी बस इसी तरीके से याद करना है बालक अगला देखते हैं चोथे नंबर पर आता है चोथे नंबर पर आता है COOR इसको कहते हैं Easter इसको कहते हैं Easter ग्रूप ये जो मैंने लिखा है that is Easter ग्रूप COOR क्या हो जाता है जैसे CS3, C2H5 something है तो आगे देखेंगे ये है देखो इ that is O8, Elkinoid कहने के बजाए आप कहिए यहाँ पर इसका क्या आता है O8 ठीक है इसका जो suffix आता that is O8 क्या बोलेंगे भाईया इसको बोलते हैं O8, Easter इसको हम क्या कहते हैं suffix में O8 कहते हैं इसका जो prefix होता है इसके दो prefix हैं एक है Elkoxy Carbonyl, दूसरा है Elkinoil Oxi, मुझे पता है य याद करने में अभी दिक्कत है मैं तो कहूँगा अभी मत याद करो ये वाला पार्ट मैं आपको अच्छे से समझाऊँगा बना करके समझाऊँगा तब अच्छे से याद हो जाएगा Don't worry अभी फिलहाल एक बार देख लो कि हाँ भया ये होता है आगे इनको मैं ही रटव नेम में एसिड हैलाइड बोलते है ठीक या इसी को अब देखो सफिक्स इसका क्या होता है अगर सी यो एक्स मिल जाए और यहाँ पर एक्स क्या होगा फ्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन होगा ठीक है तो ये क्या होगा ये होगा जी ओयल हैलाइड बोलते है या कार्बो है ठीक है ठीक है ठीक हां स्टार्ट कर सकते हूं अभी से थोड़ा सा याद parachute वाल winners एका हड़ो पॉयल हेलाइड मालो फ्लोरीन है तो यहां कहेंगे बोलो फ्लोराइड क्लोरीन है तो क्लोराइड ब्रॉमीन है तो ब्रॉमाइड आयोडीन है तो आयोडाइड बोलेंगे और इसका जो प्रेफिक्स है देट इस हैलो कार्बोनिल ऐसा लग रहा है किसी को फोन लगाया जा रह मम्मी पापा और देखो जो उपर है वो मालू मम्मी का राज चलता है घर में तो यह कारवन वहाँ है ठीक है जी यह है आपके पापा आप समझो आपके नहीं जी यह कारवन फैमली के ओब्यूसली ठीक है जी यहां समझना इनकी सकलें देखकर बताओ यह इनके बेटे हैं और और इनके बेटों को देखकर बताओ, सबसे बड़ा बेटा कौन है, इन तीनों को देखकर बताओ, कि इन में बड़ा बेटा आपको कौन नजर आ रहा है, और बोलो रहे, क्या लिखा है, इन तीनों में कौन बड़ा बेटा नजर आ रहा है, सकल देखकर बताओ, तो आपको ल पांच को एक साथ याद करना है कि यह सबसे बड़ा भाई है यह उनका उनकी सखल देखो चोड़ी चोटी हो गई इसकी सखल और चोटी हो गई तो ये तीनों इनके भईया क्या होगे सुप्त्र लोग हो गए और ये तीनों आप अपरस में भाई है जिसमें बड़ा भाई ये अरे समझे जी खोपड़ी में यह बाद टिक जाएगी तो ये आपको पूरी तरह से पांच के पांचों याद हो जाएंगे ठीक है आई अगला इसका suffix एक होता है that is carboxamide क्या होता है carboxamide इसको कहते amide group co-nh2 को कहते है amide group clear जी अच्छा प्रफिक्स क्या होता है इसका carbamoyl अच्छा अगला देखो यहाँ पर इस तरीके सिक्वेंस में याद करना पड़ता है तो आप इस तो जैसे याद कैसे करेंगे देखो यहाँ प इसके जांविति खाली तो यहाँ पर इस तरीकेज बने जा तो इसके बाद यह आता है अमसे नंबर पर आया जा efficient है signo, क्या होता है, इसका prefix signo, ठेक है जी, तो ये कौन से number पर आया जी, पांचमे तक तो ने इप्टा दिया था पीछे, तो ये है छठे number पर, ये है सातमे number पर, ये है वहिया, सातमे number पर, ठेक आठमे number पर aldehyde आठमे number पर आता है aldehyde c double bond o h, इसको कहते हैं aldehyde group, तो क्या कहते हैं इसको कहते हैं aldehyde group, और aldehyde का al ले लो, तो ये हो जाएगा इसका suffix, ठेक, लेकिन इसका prefix होता है formula या oxo, क्या बोलते हैं इसको formula या oxo, अभी कहना एक बार ये जानना है, आगे जब practice करेंगे, तब ये धीरे-धीरे आपके खोपड़ियों में set होगा, अभी तो फिलहाल एक बार जानना पड़ेगा, ठेक है जी आई अगला देखते हैं, नाइंत number पर कौन आता है, ketone बोलते हैं यहाँ अगर carbon इधर भी carbon, दोनों तरफ carbon तो ketone हो जाएगा, लेकिन एक तरफ अगर hydrogen, एक तरफ carbon तो ये aldehyde है, hydrogen किनारे तो aldehyde, carbon carbon किनारे तो ये ketone, और ketone में देखो own आता है जी, तो ये suffix own हो जाएगा, और इसका prefix oxo, देखो दोनों में prefix oxo है, लेकिन नाम में difference आता क्यों है, वो आगे समझ में आता है, इतनी बात अभी कुछ समझ में आई, अब मुझे ये लगता है कि ये चार चीज़ें आपकी खुपड़ियों में पहले सट करा देनी चाहिए, देखो ये क्या है, एमाइड में क्या और लोग हैं, जिसमें aldehyde और ketone, कभी-कभी confusion होता है कि aldehyde और ketone में उपर कौन नीचे कौन है, तो आप ऐसे याद रखना, aldehyde के सुरुवात A से होती है, ketone की के से, aldehyde A पहले आता है न, ABCD लिखते हैं अलफावेटर order में तो ऐसे थोड़ा पढ़ेगा, बाकी मैं practice आगे कराऊंगा उसको ध्यान सुनोगा, तो अपनी आप याद हो जाएगा, ठीक, आईए अगला देखते हैं अगला पढ़ते हैं अगला आप ज्यादा नहीं बचा न, क्योंकि पांच और चार तो हमने निप्टा दिये कितने होगे, नव, दसमें नंबर पर आता है अलकोहल, इसके बारे में तो तुम जानते ही हो, ये कौन भईया अलकोहल तो ओ, एल इसका suffix होगा, और इसका prefix होगा hydroxy, अरे बोल रिबालक क्या बोला मैंने बोल रिबालक क्या बोला मैंने, यहाँ पर होगा hydroxy, अगला देखते हैं 11 नंबर पर है SH, देखो इनकी सकलें एक जैसी मैच कर रही है इनका परिवार समझ में भी आ रहा है इनका परिवार भाया बाकायदे समझ में भी आ रहा है, आप अगर मा लिजे कभी आप भूल जाए, कि OH उपर था या SH, तो आप ऐसे याद एको oxygen family याद करो, oxygen family में oxygen उपर sulfur उसके नीचे है oxygen उपर sulfur नीचे, तो जब sulfur आजा तो कहते हैं thaiol क्योंकि sulfur के लिए thaiol सब्द यूज होता है, thaiol आ गया तो SH, और इसके लिए हम क्या कहेंगे भईया, mercapto इसका prefix होता है, यह बड़ा सांदार है, mercapto, merco भईया, इनको कोई फरक नहीं पढ़ रहा है, नालायक लोग है, कोन है भईया, SH, तो इनका क्या आप लिखेंगे, mercapto इसका prefix होता है, अगली चीज़ तो नहीं है last, कौन अभिया, 12th इसको क्या कहते है, amine हमने थोड़ा पड़ भी लिया था, amine के बारे में और इसका prefix होता है, amino अब बस इतना ही है, यह याद होना जरूरी है, यह sequence में हमारे दिमाग में टिक भी जाता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है देखो, OH, SH और NH2 यह सब सकल से एक जैसे लग रहे हैं, तीनों एक साथ रहेंगे, O उपर है, सलफर नीचे है nitrogen देखो, oxygen के बाद ही आता है, मतला ऐसे समझो, atomic number के हिसाब से अगर बात करो, तो oxygen का ज़्यादा है, तो इसलिए उसको preference दे रखा है, इस तरीके से दिमाग में याद रहेगा, ठीक है, मर केप्टो, तो क्या कहते है, मर केप्टो, क्लियर है क्या, रे बोलो रे भईया, हाँ, अब आओ, कुछ काम की और बात कर ले दे, सुनिएगा, अब यहाँ पर चलेगी, seniority और juniority आप जाएंगे जब, IIT में मानली जी, आप जाते हैं, IIT में नहीं तो NIT में नहीं तो IIIT में, कहीं जो अच्छे-चे college जहां के लिए आप इतनी महनत, इतनी सिद्दत जो लगा रही हैं, यह जो आप इतना interact हो रही हैं, महनत कर रही हैं, आप जाएंगे, तो केंपस में कौन मिलेगा जी, senior मिलेंगे, आप उनके junior होंगे, junior की आउकाद थोड़ी कम होती ना बजार में भाईया, यह तो सच्छा ही है, सर हमारी कम नहीं हो सकती, हम senior को समझाएंगे, नहीं समझाने की कोसित भी मत करना, वो बहुत काम आते हैं, पूरे चार साल तक, इसलिए उनको समझाने की जरूरत नहीं है, समझे जी, हाँ, तो बस कहानी कुल मिला के कुछ समझाने वाला हूं, इसलिए सुनिएगा, अब यह जो बारा लोगों को मैंने सिक्वंस में पढ़ाया, इनका राजा कोन है, बारा लोगों में राजा कोन है, सबसे उपर कोन आता भीया, सबसे उपर कोन आता है, सर वो राजा नहीं है, वो तो रानी है इस्टर का junior acid hyalide होता है तो यहां आपको बस junior पता करने हैं क्या करने हैं junior पता करने हैं यह समझो भी है क्या बात कर रहे हो सब्सक्राइब नीचे होंगे जो आपके इस order में 1 to 12 order में जो minimum number पर मतलब 1 पर हैं वो सबसे राजा आदमी है जो उपर की तरफ हैं वो senior है junior functional group जो हो होंगे वो नीचे होंगे ठीक है senior के नीचे कोन आ रहा है जूनियर अब समझेए जब हम आयूपेसी नाम लिखते हैं तो उनके नाम लिखने में जो senior functional group है उसका वही में आदमी है तो वो जो है क्या बनाएगा secondary suffix बनाएगा क्यों क्योंकि यही senior ही principal functional group है लीडर यही है ने principal functional group है दुबारा सुन लीजिए यह line दुबारा सुन लीजिए यह line दुबारा सुन लीजिए senior functional group जो होगा वो जो है secondary suffix बनाएगा नाम में उसको बाकाइदा इजद दी जाएगी word root से पीछे लिखा जाएगा senior आदमी है वो कैसा principal functional group हमेशा secondary suffix बनाते हैं लेकिन जो junior है अरे भईया इसको पोचा मारने का काम दे दिया इसको क्या दे दिया जूनियर functional group जो numbering में नीचे आते हैं मानलो OH और SH दो लोग होते एक ही compound में तो इसमें senior कौन होता OH SH क्या होता उसका junior होता जो junior functional group है वो जो है prefix बनाते हैं क्या टू डिगरी prefix बनाते हैं और उनका prefix यूज किया जाएगा इसलिए ये prefix याद कराए गए हैं इसलिए ये prefix याद कराए गए हैं सुन लो भाई क्या बोला junior क्या करेगा भाईया नाम के आगे लगेगा लेकिन senior क्या होगा नाम के पीछे लगेगा जी senior आदमी है जी senior आदमी ठीक है जी खोपड़ी में कुछ बात टिकी अच्छा नहीं टिकी कोई बात नहीं यह example बताए कि यह बात खोपड़ी में टिक ही जाएगी आई आईए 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 सुन रहे इथर को मैं इसमें नहीं पढ़ाता बारा फंक्शनल गुरूप के बाद लास्ट में मैं आपको इथर पढ़ा दूंगा डोंट बरी ठीक है यहां आईए इनमें बताईए इनमें बत सा है पताईए इसका इस गुरूप का नाम मैं वन रख देता हूं इस गुरूप का नाम मैं टू रख देता हूं वन और टू में बताईए सीनियर कौन है अरे सुनो रहे वन और टू में सीनियर कौन है सर वन टू नहीं मतलब यह यह वन वाला किसको रिप्रेजेंट कर रहा इसका नाम कहा कीटोन वेरे गुड अभी तो पढ़ाया था कि सी डबल बॉंड ओके अगर दोनों तरफ कारबन है तो ये वन वाला जो है वो क्या है ये है कीटोन अच्छा और टू वाला तो यहीं नकल मार लोगे तुमकी भईया ये तो एलकोहल है सर इतना हमें आता है इतना हमें बुद्धू मत समझा करिए अच्छा जी माल लेता हूँ आपकी बार अरे बोलो रहे नालायत प्राड़ी क्या होगा जादा सीनियर कौन है सीनियर कौन है पहले से आईटी में कौन प्रजंट है ये कीटोन वाला पहले से आईटी में प्रजंट है तुम हो अलकोहल अर यहां पर ketone जो होगा, वो senior functional group होगा, senior functional group होगा, senior functional group लिखना था, थोड़ा सा भाव में बहे गए हम, क्या लिखना है आपे, यहां पर कहेंगे कि यह senior functional group है, अब एक बाल बताओ, अगर यह senior functional group है, तो इसका secondary suffix लिखा जाना है, बताए, जो senior है उसका secondary suffix, ketone का secondary suffix कौन बता पाएगा, ketone का secondary suffix कौन बता पाएगा, चलो बताओ, ketone का secondary suffix कौन बता पाएगा, अरे junior बताओ रहे, आयटी वालो junior, तुम हमारे भी बनोगे, आयटी दिल्ली पहुँच गे तो, समझे, यह है अगला alcohol, alcohol junior functional group, और junior functional group तो famous है भाईया, क्या बनने के लिए, prefix बनने के लिए alcohol का prefix क्या होगा, और ketone का suffix क्या होगा, चलिए बताओ, वेट कर रहा हूँ मैं, very very good, very very good, own, own आना सुरू हो गया है, इसका मतलब तुम सही junior बनने वाले हो, तुम मारी आयटी में पहुँचे हो, वहाँ पे क्या बनने वाले हो, तुम सही junior बनने वाले हो, जो तुम को कहा जा रहा है, तुम सुनते हो, तो यहाँ पर हो जाएगा, own, समझे, alcohol में आप क्या कहेंगे, alcohol में आप कहेंगे, कि भईया यहाँ पर हम लिखेंगे, hydroxy, क्या है जी, hydroxy, hydroxy alcohol का prefix होगा, तो जब कभी भी इनका नामकरण हम सीखेंगे, तो हमें एक बात confirm है, कि जो senior है, उसका तो हम own लिखेंगे, और alcohol के लिए हम hydroxy लिखेंगे, काउनो confusion नहीं है, जी, अरे बोलो, सर वो तो हम बनी जाएंगे, junior, इतना हसान नहीं है, बिटवा, वहाँ बनने के लिए मेहनत लगती है, का लगती है, मेहनत, समझे, चलिए अगला देखते हैं, चलिए question करिए, देखो आप चाहेंगे तो 30 से कंड से जादा दूंगा ही नहीं, यह बहुती आसान और लल्लू टाइप का है, ठीक है, ठीक है, चलो चलो बताओ, अरे आयू पी एसी जैसे चैप्टर में भी तुम ब्रेक लोगे गया, कैसी बाते कर रहे हो, पांच गंटे का लेक्चर, तुमसे प आज घंटे नहीं पढ़ा जा रहा है, अरे एक आज पढ़लो ताकि खोपड़ी में बस जाए, रिवाइज भी ना करना पड़े पेपर तक काम बन जाएगा, ऐसा आता है, देख लो यह आता है पेपर में, बोलो भया क्या आएगा सही क्या है इसमें से, मैं वेट कर रहा मैं देखना चाहता हूँ, कि तुम्हें यह बात याद हुई है की नहीं, मैं इतनी कोशिस कर तुका हूँ, मम्मी, चाचा, ताउ बना के सब को इसमें, बोलो भाई इसका जवाब क्या होगा, देखो, बताओ, बताओ, चलो, चलो, सब लोग बताओ, क्या आएगा इसमें, बताओ, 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 बता 13% D option सही है क्या नहीं भाई D option कैसे सही मार दिया अरे बाप रे बाप यूँ ही छापे जा रहे थे लोग D ये answer तब का पकड़ लिया तो तुम लोग गलत बताना सुरू किया था ठीक है तो ये देखो भाई ये गलती है तुमारी क्योंकि सीड ये दो को चाचा जी को आपने क्या किया बिटवा से आगे रग्धिया जी हाँ संजे यह लो अगला कोश्चन याई ट्रिपली 2003 का यह कोश्चन है यह कोश्चन कब काम आएगा वो सुन लो अभी जो कोश्चन आ रहे हैं नुमेरिकल बेस्ट उसमें ऐसे समाल वो पूछ सकता है चलि वहिया नंबर अब फंक्शन ग्रूप प्रेजेंट इन दे फॉलोईंग कंपाउंड पता यह सुरू हो जाएं अब यह देखो एक यह कौन है एलडिहाइड ग्रूप है एनेच्टू एमाइड ग्रूप है यह कीटोन है यह कौन वहिया इनको पहचानते हो यह तो मुझे न टोटल कितने हो गए जी एक दो तीन चार पांच छे गिंती भी नहीं आती जनाब आपको इसका जवाब है छे और ऐसे क्वेशन आ सकते हैं पेपर में आसान ही आता है जी मेंस का इक्जामिनेशन समझे हाँ चली अगला देखते है अगली बात क्या है अब हमें बात करनी है प्रफिक्स पर तो साइकलो वर्ड इस यूज़ फॉर एलिसाइकली कंपाउंड यह बड़ा आसान होता है इसमें कुछ जंजट है रत्ती भर का जंजट नहीं इसका नाम आपको बताना है तो देखो हमें क्या करना होता है मैं आपको बता देता हूँ आपको यहाँ पर कार के लिए वर्ड रूट क्या आता है सर वो तो ब्यूट आता है चार कारबन के लिए ब्यूट आता है चारो कारबन के बीच में कहीं डबल या ट्रिपल बॉंड है नहीं है सारे सिंगल बॉंड है और जब सारे सिंगल बॉंड होते हैं तो वहाँ पर हम एन लिखते हैं क्या हो गया ब्यूटेन लेकिन ब्यूटेन से तो ये पता चलता है कि open chain है तो cyclic है ये बात कौन बताएगा word root के पहले जो है आपको क्या रखना पड़ेगा cyclo सब्द इसके सामने रखना पड़ेगा क्यों कि cyclo है क्या भईया cyclo जो है primary prefix है जो की word root के जस्ट पहले रखा जाता है इसलिए इसका नाम cyclo butane होता है क्या होता है इसलिए इसका नाम cyclo butane होता है clear है तो बस ये समझ लीजिए कि primary जो prefix वो ये बताता है कि compound cyclic है या नहीं उसके नाम में अगर cyclo है तो cyclic है नाम में cyclo नहीं है तो cyclic नहीं है जैसे अगर मैं कह दूँ सिर्फ ब्यूटेन कहूं आपसे मैं कहूं ब्यूटेन तो आप क्या करेंगे चार कारबन की एक चेन बना देंगे अशे चार कारबन इस तरीके से जोड़ो तो आपको मिल जाएगा but and en cyclo लगने से पता चलता है कि compound cyclic है या नहीं है हाँ cyclic नहीं है तो कुछ नहीं लिखना है अब आईए बात करिए secondary prefix पर secondary prefix substituents के लिए होती है चलिए देखते हैं normal substituents या junior functional group यही तो सिखाया था कि junior functional group का काम क्या है खुद को क्या बना देना adjust substituents बना देना नाम के आगे लगना पड़ता है नाम के सबसे आगे देख लो junior को भी इतनी इज़त मिल रही है कि junior functional group क्या कर रहा है वो अपना नामकरण नाम के आगे ले जाके चिपकाता है बाकियों के, समझ गे सबसे आगे अच्छा, समझाता हूँ, example समझ में आएगा जैसे देखो, यह लिखा R R को लिखते हैं, generalized form में L काई ग्रूप, समझाओंगा तब समझना है जैसे देखो, अगर मैं कहूँ यहाँ पर देखो, मैं कहूँ यह क्या है CHO तो आप जानते हैं, कि यह है methane, एक carbon present है एक carbon present है और कोई यहाँ पर double bond होने का main chain पर ध्यान देना CS3 आकर के लटक जाए CS3 आकर लटक जाए दुबारा सुनी लिजिए CS3, CH4 में से एक hydrogen हटा दोगे तो यह क्या बन जाएगा CS3, CS3 को जो एक bond बना कर बताया जाता, इसका मतलब है कि यह किसी chain से connected है ठीक है, तो इस CS3 group को हम कहते है methyl, कि देखो भाईया main chain से कौन लटका हुआ है इस main chain से कौन लटका हुआ है main chain से कौन लटका है भाईया methyl group लटका हुआ है लगा हुआ है इतनी बाद समझा जी तो यह यह है, अलकाईल methyl, ethyle, propyle ऐसे लिखा जाएगा, समझाओ और लिख दूँ क्या, बोलो बोलो लिख दे, चलो भाईया लिख देते है CS3, CS3, इसको कहते है ethane इसको क्या कहते है भाईया इसको कहते है इतन, इतन में से अगर मैं एक hydrogen हटा दूँ अगर मैं एक hydrogen हटा दूँ तो यह हो जाएगा CH2, CS3 तो ethane से यह क्या हो जाएगा ethane ethane से क्या हो जाएगा जनाब यह हो जाएगा ethane ethane से क्या हो जाएगा जनाब यह हो जाएगा ethane ठेक है जी बोलो बोलो और यह यह वाला bond बनाने का मतलब है कि यह कहीं पर लटक गया है यहाँ पर कोई main chain लगा हुआ है Alcoxy, समझाता हूँ Alcoxy क्या होता, कहीं जब Oxygen ना इस तरीके से लगा, Oxygen जब Single-Single Bond हो ना इस तरीके से, तो इसको Generalized Form में Oxygen बोलते हैं, और यहां पर ऐसा ही है, समझा देता हूँ, डरने की बात नहीं है, Oxygen, और अगर यह ग्रुप यहां लग जाए, क्या लिखा है CH2 और CH3 तो बताइए इसका क्या नाम होगा ऑक्सीजन के इधर एक कहीं से जुडाओ है यहाँ पर में चेन है ऐसा समझो यह जो है किसी में चेन से जुडा हुआ है कोई में चेन है जिस में चेन से यह OCH2 CH3 जुडा हुआ है तो इसका क्या नाम होगा बताइए बताइए नाम बताइए चलिए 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 सब लोग नाम बताइए ये क्या होगा इनका देख करके नाम बताइए इसको अगर अलकॉक्सी कहते हैं जनरलाइस कौम में और यहां पर ये इथाईल बना था तो ये क्या हो जाएगा जी समझो एथ आएगा एथ तो इथाक्सी होगा इथाक्सी हमने क्या बताया जहां कहीं पर इस तरीके से सिंगल बॉंड ऑक्सीजन और सिंगल बॉंड हो तो इसको ऑक्सी कहते हैं ये है एथ तो ये है मिलाकर इथाक्सी क्या कहते हैं इथाक्सी कहते समझ में आया यस अगला देखेंगे ये है हैलोजन इसको कहते है है लो है ना इसको क्या कहते है है लो जैसे मैं कहता हूँ क्लोरीन बताओ अगर क्लोरीन कहीं में चेंड से लटका हो तो उसको क्या बोलेंगे chloro बोलेंगे fluorine हो तो उसको क्या बोलेंगे fluorobोलेंगे और bromine हो तो bromo बोलेंगे तो बस ये लोग secondary prefix के नाम पे जाने जाते हैं ये substitute का काम करते हैं अब हम इनके नामकरण शुरू करते हैं सारा rule वूल थड़ा सा निप्टा दिया है ये तरीके हैं अब आईए हम पढ़ते हैं कि अगर alkane में अभी पढ़ा भी दिया है लेकिन alkane में अगर हम लिखें तो हम मालनों लिख देते हैं अभी अला कि जो बताया था वही लिखुना पढ़ेगा कि CH4 में से hydrogen हटा दो तो ये बन जाता है CS3 हमने किया क्या पता है हमने कहा कि इसका नाम है methane हमने methane में से एन हटा कर इसको YL लगा दिया तो ये methyl बन जाता है नाम लिखने का तरीका बता रहा हूँ कि YL एड़ करने पर ये सफ्टिट्वेंट का काम करता है ये किसी main chain से अगर जुड़ा है लटका है तो ये नाम बनेगा इसी तरीके से सुनना एलकीन की बात करें तो एलकीन को आप लिख सकते हैं CH2 double bond CH2 चलो यहां से अगर मैं hydrogen हटा दू क्या आपको याद है कि एलकीन के लिए हम EEN सब्द यूज करते हैं अभी पीछे भी बताया था बोलो बोलो सब लोग बोलो इसका नाम क्या आएगा यहां से hydrogen हटा दिया तो क्या नाम आएगा जी CH यहां पर हो जाएगा double bond CH2 बोलो इसका नाम क्या लिखा जाए पहले इसका नाम तो आए आपको इनका नाम क्या है क्या हम इसको इसके लिए word root ethnic सकते हैं yes word root ethnic या क्या हो कि कोई कोई दो carbon है अरे सुनो भईया दो carbon के लिए हमने एथ लिखा अच्छा जी और सुनो भई दोनो carbon के बीच में double bond है और जब double bond है तो क्या लिखते हैं इन लिखते हैं तो इनका नाम क्या होगा इथीन नाम होगा ठीक आप देखो इनका नाम ethene है और इसी में से hydrogen को हटा करके इसको कहीं main chain पर आपने लटका दिया तो इसका नाम देखिए क्या लिखेंगे हम लिखेंगे इसका नाम ethene last का जो ये e है ये हटाना पड़ता है e और यहाँ पर लग जाएगा yl तेखो यहाँ पर भी connect क्या इसके बहुत सारी लोग बता चुके हैं very very good जिन्होंने बताया इसको आईउपेसे में ethene कहते हैं hydrogen हटाते ही इसका नाम होगा ethene yl obviously जो भी आप पढ़ सकते हूँ अगला देखिएगा अगले में हम कहेंगे कि भाया ये है CH triple bond CH अगर मैं यहाँ से एक hydrogen हटा देता तो इनका नामकरण क्या होगता भाई बोलो बोलो इनका नामकरण क्या किया जाएगा पता सकते हो इनको क्या कहेंगे sir इनके लिए तो आप लिखेंगे एथ क्योंकि दो कार्बन है और ट्रिपल बॉन्ड के लिए हमको लोग क्या लिखते थे y-n-e इथाइन इथाइन में से लास्ट में क्या करो वही अरे बोलो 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 वही क्या करो यहां से e हटा कर y-l लटका दो तो यहां पर हो जाएगा यह ठीक है एक बा बार यह चीज देख लीजिए देखो सही है क्या समझनारत कुल मिला के हमें क्या करना एक हाइडोजन हटाते ही यहां पर e हटा कर y-l लगाना है यहां पर n हटा कर y-l लगाना है अब सुनिए बेंजीन बेंजीन है अगर किसी मेंचेन से जुड़ा है यह मान लिजे कोई मे इस तरीके से लटका हुआ है तो इस लटके हुए बेंजीन को हम फैनाईल कहते हैं ध्यान दीजेगा इसको क्या कहते हैं लटके हुए बेंजीन को फैनाईल ग्रुप अरे बोलो रहे भाई बात समझ में आरी है क्या यह सारी बातें समझ में आरी है क्या क्या कहना चारा हू बेंजीन अगर कहीं जाकर मेंचेन पे लटक गया तो उसका नाम पेनाईल होता है अच्छा अगली बात करते हैं लेकिन अगर यह CS2 CS3 अगर इस तरीके से हो एक कार्बन हो बीच में तो इसके लिए सब्द यूज होता है बेंजाईल बेंजाईल सब्द यूज होता है बीच में CS2 ग्रूप आजा तो यह सब्द है बेंजाईल इस कार्बन को कहते हैं बेंजाईलिक कार्बन क्या कहते हैं बेंजाईलिक कार्बन तो बेंजीन जो है, बेंजीन से जुड़ा हुआ कोई carbon, ठीक है, इस तरीके से मालो जो CH3 ही लिख देता है, या इसको CH2 कर दो, है न, तो इसको क्या, इस carbon को क्या कहते हैं, इस carbon को bengyalic carbon कहते हैं, क्या, bengyalic carbon, ये carbon bengyalic carbon के नाम से जाना जाता है, ठीक, चलिए, साइध होगा अगला देखते हैं अब आते हैं भीया वह जो main chain selection की बात है जो main chain को पता करने की बात है वह यहां से सुरुवात होती है और यहीं से आपका थोड़ा सा involvement of chat में लगेगा भीया क्या involvement लगेगा देखे क्या है saturated hydrocarbon का नाम लिखते वकwould rules simple से हमें क्या करना है हमें main chain का selection करना है और उसके numbering करनी है और उसी के हिसाब से उसका नाम लिखना है तो ये जो तरीका है वो सिर्फ भया simple सा है कि पहले आपको क्या करना है पहला प्राथमिक्ता ये है पहला काम है कि हम main chain उसको बोलेंगे किसी भी compound में जो carbon-carbon की chain available है उसमें से main chain हम उसको बोलेंगे जहां पर maximum number of carbon नजर आते हैं जिस chain में ज़्यादा number of carbon होंगे वही हमारा main chain होगा लेकिन आपने का अगर sir maximum number of carbon वाली condition नहीं चली दोनों chain में number of carbon बराबर हो गए तब हम जाएंगे ये देखने कि किसमें ज़्यादा substituent लगे हुए है ज़्यादा substituent लगे हुए है substituent का मतलब जैसे मैंने बताया है मालो ये कोई main chain है समझाने कोसिस कर रहा हूँ substituent का मतलब होता है कि carbon-carbon की chain के लावा इसमें कितना chlorine या कोई ऐसे CS3 इतना bromine या ऐसे तो अगर कोई कहे कि मालो ये main chain है और एक ये इनमें से कौन सा select करोगे तुम कहोगे देखो अगर दोनों में carbon-carbon number same है तो इस तरीके से जहाँ पर ज़्यादा number of substituent लटके हुँँगे उससे हम उसी को क्या मान लेंगे अपना main chain मान लेंगे आगे समझाया जाएगा लेकिन फिलहाल पहली चीज क्या है अरे सुनी औरे बालक पहला चीज हमें maximum number of carbon देखना है दूसरे number पर हमें ज़्यादा number of substituent कितने लटके पड़ें वो देखना है तीसरे number पर हम lowest set of locant तो बताया ही नहीं हाँ जान बुझके नहीं बताया है वो आपको यहाँ पर example से ही समझ में आता है lowest set of locant बस सिंपल सा बता देता हूँ numbers का कुछ set होगा जहाँ पे छोटे-छोटे numbers लिखे हैं चैसे 1, 2, 3 ऐसे छोटे-छोटे number लिखे हैं यहाँ पर बताया जाएगा इसके बाद जो आपके supplement है उनके alphabetical order के हिसाब से भी numbering की जाती है तो यह दोनो numbering के लिए यूज होते हैं और यह दोनो rule main chain के selection के लिए use होते हैं नहीं ब्रेक की जरूरत नहीं है अभी break की कोई जरूरत नहीं होती IUPAC जैसे छोटे से chapter को पढ़ने लिखने और समझने में ठीक है चलिए हम यहाँ पर बात करते हैं कि वह यह देखिए यह जो chain है इसमें बताये main chain कौन सा है मैं आपके सामने ऐसा करता हूँ दो बना लेता हूँ मैं कहता हूँ कि क्या यह main chain है आप बतायेगा कि कौन सा इसमें से main chain सही वाला कौन सा मैंने select किया है मैं इसको कहता हूँ यह A है चलो इसको मैं A कहता हूँ जिसमें मैंने main chain यह select किया है एक मैं यहाँ select कर देता हूँ यह यहाँ से बताये पहले और दूसरे A और B में से सही main chain का selection कहां हुआ है A और B में से ज़्यादा अच्छे main chain selection को आप कहां देख पा रहे है बोलो बोलो हमने क्या बोलना भाईया जी कि ज़्यादा number of carbon कहा है तो चलो गिल लेते हैं यहाँ देखो 1, 2, 3, 4, 5 वही चीज यह भी है लेकिन यहाँ देखो 1, 2, 3, 4 यहाँ पर तो 4 ही carbon है अगर main chain बनाएं तो भाईया इसका मतलब यह चीज ठीक नहीं है यह main chain बनाने लाइक नहीं है यह main chain बनाने लाइक है एकदम सही है तो हमने यहाँ पर सही main chain का selection कर लिया है एकदम सही है न, A वाला अब आईए दूसरा देखिए चलिए यहाँ पर बताईए कौन सा होगा वो मैं बना देता हूँ आप बताईएगा यह है A अगला सुनिए भाईया यह है B B में B में मैं ले लेता हूँ की यह है B और यह है C पताईए A, B और C में से अब आपके वहिया समर्थन की जरूँ था तभी confirm पता चल पाएगा A, B और C में कौन सा में चेन का काम कर सकता है बताईए A, B और C में में चेन का काम कौन कर सकता है यहां गिनिये तो नंबर देखते हैं चलो A में अगर मैं नंबर की बात करूँ तो 1, 2, 3, 4, 5 यहां पर टोटल 5 कारबन है में चेन में पांच कारबन है main chain में, यहां कितना है, एक, दो, तीन, चार, पांच, यहां भी पांच कारबन है main chain में, है न, यहां पर आईए, एक, दो, तीन, चार, पांच, वैसे तो यह और यह एक ही तरीके से बनाए गए हैं, थोड़ा सांथर लाना पड़ेगा, क्योंकि आप लग जाएंगे रुकिएगा यहां पर मैं कोई एक सेलेक्ट कर दे रहा हूं यह देखो यह तो यहां पर आप कहेंगे कि अगर मैं इसको मेंचेन लूँगा तो यह इसमें कितने आएंगे जी तीन आएंगे देखो यहां पर गिनो एक दो तीन चार पांच यहां पर कितने आप दो ऐसे काम नहीं बनेगा जी में चेन कौन और क्यूं है तो आपको बताया गया दूसरी सबसे बड़ी चीज दूसरी सबसे बड़ी चीज क्या है पहला तो दिख गया कि इन दोनों में कारबन के नंबर तो सेम आ रहे थे तो दूसरा देखो मोर नंबर आफ है लेकिन यहां देखे में चेन पर एक सफ्टिटुटुट यह लटका है और एक यह लटका हुआ है दो सफ्टिटुटुट लटके हुए हैं इस में चेन पर इसलिए यह जो सी वाला है वही जो होगा ज्यादा सफ्टिटुटुट रखने वाला है तो यही में चेन का तो बाके लोग reject किये जाएंगे ये भाईया select किये जाएंगे तो आप कहिएगा कि ये c वाला एक दम सही चबात होगा चलिए अब हमें c में नाम लिखना सिखाते हैं देखो सही नाम अब इसका बताईएंगे आप लोग हमें main chain आ गया अब हमें करना है numbering अच्छा numbering कैसे करें numbering इस तरीके से करो जाब numbering आब यहां पर कहीं भी कर सकते हो देखो, यहां से करो kepada 10-20-20 इस तने कारबन मिले जी? पांच, पांच कारबन के लिए वर्ड रूट क्या होता? पेंट पांच कारबन के लिए वर्ड रूट है पेंट और पांचो कारबन के बीच में सिर्फ सिंगल बॉंड है इसलिए हम इसको बोलेंगे पेंटें क्या बोलेंगे पेंटें सिर्फ सिंगल सिंगल बॉंड है न सारे कारबन में देखो सिंगल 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 तो यहा जादा नहीं भाग पाईएगा, हाँ, तो यहाँ पर देखें, तो हम कहेंगे, कि देखो भया, पेंटेन से तो यह पता चला, कि यह मेंचेन है, इनके बारे में तो आपने बताया, नहीं, तीसरे कार्बन पर कोई क्या लगा हुआ, एक CS3 ग्रूप लगा हुआ है, और आप ब लिखेंगे, कि देखो भया, मिथाईल ग्रूप तीसरे कार्बन पर है, तो इसको लिखा जाता है, थ्री मिथाईल, थ्री मिथाईल पेंटेन, समझते हुए लिखिए, क्या से लिखना है, कि पेंटेन से समझ में आया, कि यह मेंचेन है, फिर लगा कि अच्छा, यह तो सी वाले के हिसाब से नामकरन बताईए अब यह काम आएगा लोवे सेट ओफ लोकेंट अब आप यहीं समझेंगे लोवे सेट ओफ लोकेंट ढंग से आये देखते हैं देखो अगर मैं नंबरिंग यहां से करूँ लोकेंट सब्द का मतलब तो आप बताईए कि 3 पर देखना अगर ये नंबरिंग करें तो 3 पर और 4 पर 3 पर 3 पर 3 पर 3 पर 3 पर लगा हुआ है कौन 4 पर 6 पर 3 और 4 ये क्या है यही set of locant है इसका set of locant निकल गया इसका ultra numbering करो भई numbering हम यहाँ से भी कर सकते 1, 2 ये 3, 4 ये 5 अब बताइए अगर इसके हिसाब से set of locant बनाएं तो क्या लिखा जाएगा आप कहेंगे देखिए 2 और 3 क्या लिखा जाएगा 2 और 3 आप बताएगे जो locants है वो 2 और 3 पर लगे इस वाले numbering में 3 और 4 पर लगे आप बताओ इन में से छोटा locant कौन सा है उसको पहचानने का तरीका होता है पहले पहचानिए 1st point of difference जो पहला number है वो यहाँ 3 है और यहाँ का पहला number 2 जो पहला number छोटा होगा वही lowest set of locant है यह क्या है यह lowest set of locant है यह lowest set of locant है लेकिन यह वाला lowest set of locant नहीं बन पाया क्योंकि यहाँ 3 है और यहाँ 2 है जो छोटा नंबर है वही lowest set of locant है तो आपको क्या करना है पहला जो नंबर है उसको देखना है अगर पहला सेम हो तो दूसरे नंबर पर जाना होता है इस तरीके से देखना है सिर्फ यही तरीका और कोई तरीका नहीं अपना येगा समझ में आया क्या भई बोलो सब लोग अब बताए नामकरण करने में क्या हमें 3-4 वाली नंबरिंग रखनी चाहिए नई तो 3-4 वाली नंबरिंग हमने हटा दी अब देखिए ये नंबरिंग अब बताए आप 5 कारबन की चेन के लिए मुझे क्या लिखना चाहिए ये पैंट लिखना चाहिए एक दंबा सही लग रही है 5 कारबन के बीच में कहीं पर डबल या ट्रिपल तो नहीं है नहीं है इसका मतलब यहां में एन लिखना चाहिए तो ये पैंटेन हो जाएगा पैंटेन से तो ये मेंचेन लिखा गया अभी 2 और 3 पर जो लोग मौजूद हैं उनका हमें हिसाब किताब करना है लिखना है तो कैसे लिखेंगे वो सुनो 2 पर क्या प्रेजंट है मिथाईल 3 पर क्या प्रेजंट है इथाईल तो अब मिथाईल और इथाईल में आगे कोन आएगा वो अलफा बेटिकल ओडर बताएगा अलफा बेटिकल ओडर में कोन आएगा भई या इथाईल या मिथाईल तो इथाईल इसे सुरुवात होती है तो इसलिए आप यहाँ पर इसको लिखिए 3-ethyl 3-ethyl 3-ethyl, 3-ethyl, 2-ethyl, 2-ethyl 2-ethyl 3-ethyl, 2-ethyl, 2-ethyl, pentane अरे बोलो भई एक बार ये चीज समझ जाएए आगे बहुत जल्दी जल्दी हो जाएगा बस एक बार set of locant समझना जरूरी है बहुत जल्दबाजी में मत पढ़िए सीख जाएए ये important है ठीक, क्या ये सही लिखा गया है, कुछ गड़बड है yes, very very good, बहुत सही बहुत सही बहुत सही बहुत सही जा रहे है आई अगला देखता है अब ये बात क्या लिखिये बहुत देखो पहले तो समझते हैं इसको, लिकिन उसके पहले आते है तीन, तीन सेम हो गए तो ट्राई लिखेंगे चार सेम हो गए तो टेट्रा लिखेंगे ठीक है, अगर सब्क्रिटुमेंट के नंबर चार है और चारो सेम है तो क्या लिखेंगे tetra सब्द लिखा जाएगा, अगर चैसे माल लिजिए, कि 4 मिथाईल है, तो लिखेंगे tetra मिथाईल, ठेक, अगला सुनिए, comma between, comma between two counting, मतलब जैसे अगर numbers आजाए, मालो two और three, तो इस तरीके से comma लगाना है, number के बीच में, गिंतियों के बीच में, comma लगाना है, लेकिन hyphen लगाना है counting and words के बीच में, जैसे two के बाद ऐसे लिखना है, फिर मिथाई, example दे रहा हूं, example दे रहा हूं, ठेक है, तो क्या करना, counting and words के बीच में, हाइफन लगेगा, कॉमा लगेगा गिंतियों के बीच में, ये बस जानना एक बार जरूरी है, बाकी चलिए इसका नाम बताइए, सब लोग भईया लोग इसका नाम बताइए, कुछ लोग बता भी चुके हैं, very very good very good, बहुत अच्छी बात है यहाँ पर main chain समझ में आ रहा है कि एक, दो, तीन, चार, पाँच यह होगा लेकिन numbering किदर से करूँ इधर से, या इधर से numbering करूँ बोलो भईया, lowest set of locant कहां से बनेगा, तो आप कहेंगे सर इधर से बनेगा, अगर आप यहां से करोगे तो यह carbon number 2 पे आएगा यह carbon number 3, यह 4 यह देखिए 5 तो set of locant कहां कहां पर आया carbon number 2 पर आया और carbon number 3 पर आया carbon number 2 पर मिथाईल है और 3 पर मिथाईल है, लेकिन अगर numbering इधर से करते, तो 3 और 4 आता तो हमने इसलिए सही select किया है 2 और 3, बोलो भया सब लोग चलिए बताइए 5 carbon के लिए हमने क्या लिखना होता भई pent लिखना होता है बलकि हम इसको pentane लिख दिन तो ज़्यादा सही है, क्या लिखेंगे pentane लिखेंगे तो ज़्यादा सही, 5 carbon के एक chain में हम इसको pentane लिख दिन अब देखो, 2 और 3 पर क्या प्रजेंट है, मिथाईल प्रजेंट है क्या लिखेंगे, मिथाईल अगर दोनों ही CS3, CS3 है तो देखो, अभी बताया था अगर 2 CS3 एक साथ हो तो क्या लिखा जाता है डाई मिथाईल, यह देखो दो सेम सफ्टिटुमेंट के लिए डाई लिखते हैं, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर यहाँ पर लिख देंगे कि 2 पोजीशन पर और 3 पोजीशन पर थोड़ा सा आगे लिखना पड़ेगा यह चीज़, ठीक है कारबन नमबर 2 और कारबन नमबर 3, कारबन नमबर 2 और कारबन नमबर 3 पर क्या प्रेजन्ट है, 2 मिथाईल प्रेजन्ट है, देखो यह लिखने का तरीका क्या है, 2, 3 डाई मिथाईल, अगर आप डाई लिख रहे हैं तो 2 गिंतियां लिखनी पड़ेंगी आपको अगर एक ही जगा पर 2 CS3 होते, तब भी 2 बार लिखते हैं तो यह इस तरीके से आएगा हाँ, क्वेशन आने वाले हैं अरे यह क्वेशन ही तो है, अब देखो यह कह रहा है, किसर क्वेशन बताईए अरे यह क्वेशन ही तो है अब उसको यह लगए लिखना आना पड़े option बताऊंगा, मैं A है कि B है कि C है लिखोगे तो भया मसल मेमोरी भी तो बनेगी तुम्हारे पार बोलो बोलो समझ में आया, 2-3 डाई में था ही अब अगला यह बताईए, चलिए चलो चलो बताओ भई ओके, speed बढ़ा दें जी क्या कह रहे हो तुम, speed बढ़ाना पड़ेगा समझ जाओगे, अब तो समझ जाओगे, क्यों सारा basic हो चुका है गिनियों वहिया, numbering कहा से करोगे आप कहोगे, यहां से करें 1, 2, यहां पर क्या होगा, 3 यहां पर क्या है, 4 यहां पर क्या भईया, 5 ठीक है, यहां से चलोगे, तो 2, 3 इसका क्या आएगा, lower set of lock end सही आजाएगा, ठीक है, अब इसका नाम लिखते वोगत, 5 के लिए आप क्या लिखोगे जी, pent लिखोगे यहां पर कोई double triple bond है नहीं तो इसलिए pentane लिखोगे टू पर मिथाईल, टीन पर इथाईल देखो, यह कौन अब यहां यह है इथाईल तो carbon number 3 पर इथाईल, alphabetical order में इथाईल आगे आएगा मिथाईल के तो 3 पर इथाईल, 2 पर मिथाईल, 2 पर मिथाईल यही आगे करवाया था क्या, मैंने पीछे ठिक, यह हो जाएगा, चलो अगला बताओ यह करो, यह करो तो कुछ पता लगे कर रहे हो, चलो यह करके बताओ, चलो यह करके बताओ, तब पता चले जाई, चलो यह बताओ, वो तो सही बताया सबने सही है, सब लोग सही है, सही है, सही है यह बताइए यह numbering देखो यहां से करोगे तो one अब देखो main chain select करना समझना आ रहा होगा एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे कारवन की main chain है अगर मैं यहां करूँ देखो one, two, three, four, five, six अब समझना पड़ेगा यह बात देखो numbering हम दो तरीके से कर सकते ही एक तो हम यहां से कर लें कि वह यह देखो यह one है, यह two है, यह three, यह four, यह five, यह six ठिक, तो हमने लिखा lowest set of locant क्या बनेगा इस numbering में देखो तीसरे और चौथे पर है, क्या, तीसरे और चौथे पर set of locant इस तरीके से बन रहा है लेकिन ध्यान रखना, यहां तीसरे नंबर पर मिथाईल है, इस वाले नंबर में तीसरे पर मिथाईल है, और चौथे नंबर पर इथाईल है देखो ध्यान से, तीसरे नंबर पर मिथाईल है, चौथे नंबर पर इथाईल है, लेकिन अगर इसका उल्टा करते हम numbering जैसे यहाँ पर लिखते है 1, यहाँ पर 2, यहाँ पर 3, यहाँ पर 4, यहाँ पर 5, यहाँ पर 6, तब भी 3, 4 आता, no doubt, set of locant तो same आता, बात एकजम सच है, set of locant तो same आता, लेकिन, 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 यहाँ पर, अब तीसरे वाले कार्बन पर, तीसरे वाले कार्बन पर, इथ हाई ले बताओ कौन acceptable है आप कहेंगे कि alphabetical order ये कहता है numbering करते वक्त कि जो alphabetical order में आगे आता है उसकी बात मानी जाएगी और उसी को lower number दिया जाएगा मतलब ये वाला सही है और ये वाला गड़बड है बोलो भीया ये वाला सही है और ये वाला गड़बड है तो white वाला मैं हटा रहा हूँ क्योंकि इसमें गड़बडी है जी तो अब इसका नाम आप खुद लिख ले जाएंगे समझ में आया क्या क्यों ऐसा बोला गया अरे क्यों कह रहा कोई previous question नहीं अरे आगे है भाई खाली previous question नहीं करवाऊंगा तो फिर गड़बड रहेगा न जी ये practice तो हो पहले समझ में तो आए क्या है जी चुद चल रहा है ठीक तो हमें क्या समझ में आया हमें ये समझ में आया कि भाईया ये जो 3-4 है उस पे हम लिख देंगे 3-ethyl-4-methyl-hexane हाँ very good बहुत सही ये सब लिखो भाई आनंद के निभूति हो आए क्वेशन करिए ये क्या है ये previous question नहीं है previous question नहीं है तो चलिए बताइए ये क्या है ये क्या आएगा जवाब बताइए तुरंद बताइए अब वक्त मत लीजिए भाई चलिए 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 जवाब दीजीए क्या आएगा भाई numbering कि इदर से कर लें इधर से करेंगे तो set of locant छोटा बनेगा इधर से करेंगे तो बड़ा बनेगा तो भी एक दो तीन चार आ रहा है एक दो तीन पर ही आ रहा है तो निश्चीत रूफ से यही करना चाहिए तो देखो यहां से शुरुवाइट करें 1, यहां पर 2, यहां पर 3, यहां पर 4, यहां 5, यहां 6, और यहां 7 सात कारबन का मतलब हेप्रेण समझ में तो आता है हेप्रेण समझ में आता है कारबन नंबर चार पर मिथाईल है तो फोर पोर नाय मि ताइल होगा कहीं ताइल Gray गड़ब गया यह यह दायम अच्छा यह रहा तीसरा कंद देखों किसने लोग तीसरा बोल रहे थे तीसरा नहीं B वाला B option is correct very good, बहुत अच्छा लगा, समझ में आया देखो, तीसरे पर क्या है इथाईल 4, 4, 2 क्या लगा हुआ CS3 समझ में आया बोलो, समझ में ये बातें आ रही हैं क्या शायद आ रही होंगी, आगे देखते हैं चलिए इनका नाम करण करिए इनका नाम बताए भई, थोड़ा सा प्रक्टिस और कर लेते हैं, यहां देखो numbering करना है alphabetical order पे यहां से करो तो 1, 2, 3 4, यहां से करो 1, 2, 3, हमें पता है chlorine में chloro सब्द आता है और methyl आता है CS3 के लिए तो chloro alphabetical order में आगे आएगा, इसलिए numbering इधर से चलेगी 1, 2, 3 4, 5, 6 है ना अब बताए नाम क्या होगा जी 6 कारबन के लिए हम लिखेंगे hexane, note करिए 6 कारबन के लिए hexane 3 chloro 4 methyl 3 chloro 4 methyl hexane, क्या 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 3 chloro 3 पर chloro, 4 पर methyl hexane, I hope आप लिख ले जाएंगे, अगला देखिए अगला देखिए वह या numbering यहाँ देखो, bromo है और यह chloro है बताओ, numbering में आगे कौन आएगा यहाँ से चले तो 1, 2, 3 1, 2, 3, दोनों तरफ से set of locant same आएगा लेकिन alphabetical order का अंतर है तो हम bromo को preference देंगे 3, 4, 5, 6 bromo लिखेंगे ना, तो हम क्या लिखेंगे बोलो, 3 bromo और 4 पर क्या है, chloro बोलो, 6 carbon के लिए हम लिखते हैं, hex और कोई double A, triple नहीं है तो A लगाएंगे, hexane हो जाएगा आई अगला करते हैं I hope आपको आनन्द आ रहा हो यही सा पेपर में आता, अगला question फिर से आ रहा है यहां देखिए, यहां से करेंगे तो set of locant बड़ा हो जाएगा किनारे से इधर से करिए, फायदा क्या है कि set of locant छोटा रहेगा 1, 2, 3, 4, 5, 6 इसका सरफ मैं बोलूँगा, आप सुनेंगे जी, इसको क्यों कि आप लिख सकते हैं 6 कारबन के लिए आप हेक्जेन ही कहेंगे और 1, इसको लिखने का तरीका देखो नमबर लिखना पड़ता है 1, कारबन नमबर 1 पर एक क्लोरीन है कारबन नमबर 2 पर एक क्लोरीन है कारबन नमबर 5 पर भी क्या है chlorine है, तीन chlorine के लिए हम क्या सब्द यूच करेंगे tri-cloro यूच करेंगे tri-cloro तो one, three, five tri-cloro, इसके बाद hexane हो जाएगा इसके बाद hexane हो जाएगा देखो एक बार very good, very good बहुत सही, आइए complex alkyl radical, ये थोड़ा परिशान करता है बच्चों को तो उसकी परिशानी हम दूर करें देते हैं भाईया ठीक है आए ये देखते हैं अगे ये देखते हैं ये क्या है इनको देख लो ये थोड़ा सा देखने में भीशन लग रहा है हमें क्या करना है पहले जादा अगर मैं यहां से शुरू करूँ तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ ही हुए लेकिन अगर मैं यहां से चलूँ देखो अगर मैं आगिन 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 अगर इधर से नमबरिंग करे तो मैंने देखो 9 मिल गया जी इसका मतलब यह मानना चाहिए अच्छा, अब 9 से तो समझ में आता है कि 9 का क्या होता भई, 9 लिख देंगे लेकिन यह सारा एलकेन का पार्ट है तो यहां पर एन लगा देंगे तो नोनेन तो समझ में आ गया कि भईया यह मेंचेन आ गया उनको बोलते हैं, जहां पर उनका नाम लिखने पर सुनना अलकाईल ग्रुप का नाम लिखने में numbering यूज होती है, समझ में नहीं आया समझाता हूँ, समझाता हूँ समझाता हूँ, डरना नहीं, समझना इसी को कहते हैं, complex यह जो है न, this is complex alkyl group यह है complex alkyl group complex alkyl group को वैसा ही लिखिए, जैसा की आप नाम करन करते हैं normal chains का, क्या बात कर रहे हैं लेकिन ध्यान रखिए, जहां यह जो main chain है, उस main chain से जुड़ा हुआ जो पहला carbon है, उसको carbon number one दीजी, यह एक अलग ही बात है, क्या, main chain से जुड़ा हुआ पहला carbon, carbon number one, दूसरे पर यहाँ two, और यहाँ पर हो जाएंगा three, अब सुनना ध्यान से क्रिपया सब लोग, इसका नाम करन वैसा ही करिए जैसा की alkyl group का किया जाता है, चलो बताओ, इसका नाम बताओ alkyl group की तरह, इसका नाम alkyl कितना बता सकते हो क्या, तीन carbon के लिए हम लिखते हैं, भईया, क्या लिखते हैं प्रोप लिखते हैं क्या लिखते हैं, तीन carbon के लिए प्रोप, तीनो carbon में कोई double triple नहीं है तो क्या लिखेंगे, प्रोपेन लिखेंगे क्या लिखेंगे जनाव यहाँ पर propane लिखेंगे कहानी clear लग रही है यहाँ पर क्या होगा propane अच्छा 1 पर क्या है CS3 और 2 पर भी CS3 तो हम क्या लिखेंगे 1,2 फिर क्या लिखेंगे dimethyl अगर यह सुनना देहां से मैंने क्या बोला अगर ये एलकेन की तरह होता तो इसका नाम होता 1, 2, डाई मिथाईल प्रोपेन लेकिन अगर ये होता तब ना लेकिन है क्या ये एक्चुल में? ये एलकाईल गुरुप है तो एलकाईल गुरुप में से हम ये एन हटा करके क्या लगा देते हैं? य, ल लगा देते हैं तो इसका नाम अब कन्फर्म हुआ क्या हुआ? इसका नाम है ये तो इसका नाम के आगे ये लिखना तो पड़ेगा भी या क्या है? 1, 2, डाई मिथाईल 1, 2, डाई मिथाईल प्रोपेन नहीं भी या, प्रोपेन प्रोपाइल सफिक्स बना करके अरे बोलो रे वालक बोलो लेकिन अभी हमने ये नहीं बताया कि ये कहां लटके हुए हैं ये कौन से कारबन से लटके हुए हैं पांचमें नंबर के कारबन से लटके हैं तो ये हो जाएगा 512-dimethyl-propyl-nonane इससे कठिन ना आ सकता ना आने की कोई संभावन हैं यही है जो आएगा कठिन से कठिन भी यहीं तक पूछा जाता है होता क्या है जहीं में जितनी जरूरत है वो लेवल ही यहीं तक था बहुत जादा पढ़कर के कोई फायदा नहीं होता कभी नहीं पूछा गया ना कभी पूछा जाएगा ओके चलिए अगला देखते हैं अब आते हैं जो सफ्टिट्वेंट हैं उनके कुछ नाम है यह यूज किया जाता है अब सुनिए गा नॉर्मल अगर किसी के नाम के सब्दल के साथ लगा है जैसे नॉर्मल ब्यूटेन तो उसका मतलब क्या होता है हाइड्रो कार्बन विच है इस्ट्रेट चेन केवल चेन है सीधी सीधी जैसे नॉर्मल ब्यूटेन का मतलब है चार कार्बन ब्यूट से समझ में आया कि चार कार्बन है एन से समझ में आ गया कि भाईया कैसा है वो एलकेन टाइप का है तो चार कार्बन को ऐसा बना दीजिए बस यह देखो चार कार्बन को बस ऐसा बना दीजिए यह है normal butane अच्छा normal pentane का मतलब क्या होता है पांच carbon को connect कर दीजी इस तरीके से normal pentane normal hexane का क्या मतलब है 6 carbon connect कर दीजी एक दो तीन चार पांच छे तो ये हो गया जी normal hexane अच्छा जी अगला देखिए ये important है ये important है मेरे भाई क्या लिखा है ISO के लिए लिखा है कि two methyl group at the end of linear chain जैसे मालो यहां linear chain खत्म हो रही है तो यहां पर दो methyl group लगे हूँ मैं इसको कहता हूँ वी बनाना है आप ऐसे समझे कि आप select हो चके हैं आपको बोला गया फोटो किच्वाने आते हैं तो आप victory बना रहे हैं तो इधर victory बनाना है ISO में समझे तो क्या करना है जी ऐसे करके एक carbon last में जो carbon होगा chain का जो last carbon होगा उस पर इस तरीके से आपको दो methyl group add कर देने बस उस पर क्या करने हैं दो methyl group add कर देने हैं समझाता हूँ रट्टे बाजी कुछ चार्बन नहीं है यहां ब्यूटेन का मतलब हुआ कि हमारे पास total 4 carbon है अब लेकिन हमें पता है कि ऐसा वी बनाने में 3 carbon तो खर्च हो जाएगा कहां खर्च वह तीन carbon सुन लो यहां पर एक carbon है यहां पर एक carbon है यहां एक carbon है तो आइसो ग्रुप बनाने में 3 कारबन लगते हैं तो चौथा जो कारबन है वो आप इसको आगे यहां कनेक्ट कर दीजी इस तरीक से तो ये क्या हो जाएगा ये है आईसो ब्यूटेन क्या याद हुआ क्या सब लोगों को ये याद हुआ कि ये क्या है आईसो ब्यूटेन आईसो मतलब ये तो 3 कारबन ये चौथा ये टोटल 4 कारबन इनवॉल्व हुए उससे जो बना देट इज आईसो ब्यूटेन और वहाँ पर एक कारबन पर 2 मिथाईल ग्रुप तो मिनिमम दिखाई दे ही रहे हैं अच्छा जी अगला देखते हैं आईसो पेंटेन की बात कर ले आईसो पेंटेन में क्या होगा पहले क्या करना है वी बनाना है वी का मतलब तो समझते ही होंगे अब अच्छा मतलब 3 कारबन तो यूज होगे पेंट का मतलब तो होता 5 कारबन तो क्या करना है इस carbon से आगे दो carbon और बना दो बस सिम्पल है की नहीं बोलो भईया सिम्पल है की नहीं total हमारे पास five carbon थे five में से three carbon यहां खरचुए दो आगे तो यह हो गया pentane, isopentane isohexane का मतलब है three carbon तो ऐसे खरच हो जाएंगे बाकी तीन को connect करना है तो यहां से आगे एक, दो, और थीन, देख लो, इस तरीके से देख लो भई सब लोग, क्या आपको यह याद हुआ कि यह आईसो हेक्जेन है, कोई दिक्कत तो नहीं अभी तक में, शायद नहीं होगी, ठिक, ओके, अब एक चीज आते हैं, आईसो ओक्टेन, यहां प्रॉब मौझूद है, तो तीन कारबन तो चला गया, वी बनाने में जी, तीन कारबन वी बनाने में चला गया जी, आईसो ग्रुप बनाने टाइप का, ठेक, और क्या करिए, इसको जो है, एक ऐसे ग्रुप से कनेक्ट कर दीजे, जैसे, आप ऐसे समझे, एक प्लस है न, प्लस, प् पांच और तीन ये, पांच और तीन मिलके कितने हो गए, आठ, अब इन में क्या करिए, जो ये कारबन है, जो ये कारबन है, इनका आपस में बॉंड बना दीजिए, समझे, पांच कारबन, तीन कारबन, पांच और तीन मिलके कितने हो जाएंगे, आठ, तो इसको ऐसा बनाया क्या यह है आईसो ओक्टेंड यहां पर लीनियर चेंड नहीं बनाना होता उसका रीजन बता देता हूँ हुआ क्या था कि जब IUPAC बन रही थी उससे पहले ही कुछ यह कंपाउंड था इस कंपाउंड का नामकरण हो चुका था आईसो ओक्टेंड और यह बाजार में पहले से पेक्ट्रो केमिकल कंपाउंड के रूप में पहले से वेल नोन था तो IUPAC ने उसको छेड़ा नहीं उसका यही नाम चिपका दिया कि लो भया तो भी आईसो ओक्टेंड हो के याद करना है जी उसका रीजन मैं बता दिया कि यह रीजन क्या है इनका नाम पहले से ही फेमस हो पेंटेंड तो पहले जान लीजिए नियो पेंटेंड में क्या करना है पेंटेंड में पांच कार्बन कनेक्ट करना है कैसे करना है वो देखिए प्लस बना करके बस यह प्लस बना दिया तो पांच कार्बन हो गए कैसी बात कर रहे हैं से यस देखे कैसे देखना बीच में कारबन एक कारबन यहाँ पर है एक कारबन यहाँ पर एक कारबन यहाँ पर एक कारबन यहाँ पर एक कारबन यहाँ पर तो टोटल पाँच कारबन अगर इस तरीके से connected हैं और हर जगाँ पर single single bond है बाकी hydrogen आप connect कर सकते हो ये नियो पेंटेन बोला जाता है ये क्या है ये क्या है ये नियो पेंटेन है अगला देखो अगला देखो भईया अगला आता है नियो हेक्जेन तो नियो हेक्जेन में नियो सब्द का मतलब होता प्लस बनाना पड़ेगा नियो का मतलब है भईया प्लस बनाना पड़ेगा नियो का मतलब तो है प्लस बनाना पड़ेगा और प्लस बनाने में पांच कारवन खर्च हुए लेकिन हेक्जेन में तो 6 होते हैं इसलिए इन में से किसी एक कारवन को पकड़िए उसके बाद एक कारवन और कनेक्ट कर दीजिए पहले 5 थे उसमें से एक और कनेक्ट कर दीजिए किसी एक carbon पर तो वो क्या कहलाएगा neohexane कहलाएगा कोई दिक्कत तो नहीं है नहीं होनी चाहिए अगला देखते हैं secondary view tile अब देखो अगर कोई कहें चलो मालो ये तुमसे पूछता हूँ चलो बताओ अगर मैं कहूँ बताओ neo pentile कैसे लिखा जाएगा अब यार ये आपको आना चलो लेकिन आप बताएगे कैसे ये भी दिक्कत है तो हमें क्या करना है बताओ ये neo pentile में जो किनारे वाला carbon है वहाँ से आगे connect करना है तो आप ऐसे लिख दीजिए कि देखो भईया ये बीच वाला carbon है देख लिजिए इस पर क्या लिखा है CS3 यहां क्या लिखा है CS3 यहां क्या लिखा है CS3 यहां भी होता CS3 तो ये क्या कहलाता neo pentile कहलाता लेकिन मैं CS3 को ये 3 हटा कर 2 लिख दूँगा और इसको connect कर दूँगा किसी main chain से तो ये भाई साब क्या कहलाएंगे नियो पेंटाईल ग्रुप कहलाएंगे जैजवाला की भई है जैजवाला की ठीक है चलिए समझ में आया आईसो आक्टेन वाली बात तों मैंने याद करा दी वो रखना है याद करना है क्योंकि IUPAC नो उस बात को खुद ही माल लिया था तो यसलिए वो याद गरवा दिया था हाँ 11 वाले बच्चे आराम से कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं सब बेसिक से चल रहा है याँ पे तो ये क्या है नियो पेंटाईल अब आईए secondary butyle पर आप समझे भईया butane हमें समझ में आता है कि butane ये है अब बताईए इस butane में secondary carbon कोई है ये है या ये है अगर ये secondary carbon जान देना ये secondary carbon किसी main chain से connected होगी किसी main chain से connected होगी तो इसको बोला जाएगा secondary butyle जान दो अगर butane का secondary carbon main chain से इस तरीके से connected है तो इसको बोलते है secondary butyle अच्छा जी अब इसी तरीके से बताईए tertiary butyle क्या होगा समझ में आ चुका होगा कि वह ये एक carbon है जिससे 3 carbon connected है एक carbon जिससे 3 carbon connected है तो ये कुल जोड़ करके देखो कितना हो गया बोलो बोलो एक, दो, तीन, चार चार carbon तो ब्यूट सब्द सही है tertiary तो ये carbon देखो 3 degree है ये carbon कैसा है ये carbon 3 degree carbon है और अगर ये 3 degree carbon वाला ध्यान देना बहलत अगर ये 3 degree carbon वाला किसी main chain से connected है किसी क्या है main chain से connected है किसी main chain से connected है तो भया इसको क्या बोलोगे tertiary butyl और याद रखना ये paper में बहुत ज़ादा आते है ये दोनों paper में बहुत ज़ादा आते है तो main chain से जब एक carbon connected हो जो कि 3 degree है तो उसको tertiary butyl क्यों क्यों क्योंकि 1, 2, 3, 4 total number of carbon 4 तो butyl लेकिन tertiary secondary क्योंकि 2 degree से ज़ुड़ा हुआ है आई अगला देखते हैं अब अगला देखो क्या है सब्द पकड़ना tertiary pentile अब सब्द लिखा tertiary हो तो tertiary सब्द का मतलब है कि एक carbon से कितने carbon connected है एक बात तो confirm है कि एक carbon से कितने carbon है 3 carbon connected है आपने कहा कि ये tertiary pentile है तो भईया जी आप ये वाला जो carbon है tertiary वाला वो किसी main chain से जोड़ रहे होंगे ये किसी main chain पर लटका हुआ होगा जी लेकिन ये क्या है ये तो tertiary butile है ये tertiary butile है देखो ये तो tertiary butile है pentile कैसे बनाओगे तो क्या करो एक carbon इसी पर connect कर दो अब ये हो गया tertiary pentile देखो इसको ध्यान से अभी समझ आया की नहीं आया खोपड़ी में सीधी सीधी बात land हो रही है क्या कि भईया ये कैसे tertiary pentile हुआ tertiary मतलब 3 carbon connected होने चाहिए एक carbon से लेकिन हमें total 5 चाहिए थे चलिए एक question करिए भईया ये question देखते हैं कितने लोग 30 second में कर सकते हैं चलो करो भईया करके दिखाओ तब तुम माना जाएगा ऐसे कैसे माना जाएगा करके बताओ भईया बताओ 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 the structure of isobutile isobutile समझाया था isobutane कैसे बनता है समझ जाओ isobutane कैसे बनता iso में क्या बताया था v-type का बनाना है एक carbon पर 2C3 होने चाहिए butile का मतलब total ही 4 carbon है total 4 carbon है उमसे अगर कोई कह दे कि isobutane बनाओ तो v कैसे बनाते हैं एक carbon CS3 CS3 isobutane तो इसमें क्या हुआ अभी 3 नहीं है तो इसके आगे हमें क्या करना पड़ेगा एक CS3 और लगा देते तो ये क्या हो जाता ये हो जाता isobutane तो ब्यूटाइल बनाना है तो ये यहां से 3 हटाईए यहां 2 लगाईए ये कहीं देखो दिख रहा है ये कहीं दिख रहा है ये देखो कहीं दिख रहा है क्या ये तो पहले का बताएगा नालायकों तुम अभी छाप के बता रहे हो जब मैंने बता दिया है कैसे कैसे नालायक प्राणी हो भाई अरे वाव वाव भाई अब तो नाम लेना ही पड़ जाएगा नितिन कुसवाहा जी वेरी वेरी गूड ड्रीम आयाटी सहब अंसुल यादो जी चार्मी अरे देगरो ये होता है थोड़ा स्पेलिंग गलत लिख दिये बाकी सब सही लिखा इसमें बहुत सही वालक बहुत सही सही जा रहे है तो ये समझना आया चलिए अगला करते ही अगला देखे हैं भी आगला क्या है अगला भी एक question आया देखते हैं लोग कर पाते हैं अब कई लोगों को जनरल फॉर्मूला नहीं पता होगा तो उसको मैं जान बुझकर कि हां लेकर क्या आया हूं ताकि मैं यहीं समझाओंगा कि जनरल फॉर्मूला क्या होता है समझे जी जनरल फॉर्मूला जैसे देखो एलकेन का जनरल फॉर्मूला Cn H2n प्लस 2 ठीक है ये है एलकेन का जनरल फॉर्मूला ठीक है क्यों अगर हम N की वैल्यू 1 पुट करें N की वैल्यू 1 पुट करें तो ये क्या बन जाएगा CH4 जिसको कहते हैं मीथेन और मीथेन क्या होता है एलकेन तो हई इसी तरीके से आप 2 पुट कर लीजिए N is equal to 2 तो ये क्या हो जाएगा C2H6 जिसको कहते हैं इथेन ठीक है अब अगर एलकेन हमें लिखना आ गया तो क्या आप एलकेन लिख सकते हैं इसी तरीके से CnH2n दिस इस अलकेन अच्छा CnH2n माइनस 2 दिस इस अलकाइन आप उट करके देखते जाएए आपको मिलता जाएगा देखो 2n प्लस 2 अलकेन 2 घटा दिया 2 और घटा दिया simple है simple है अब आवा simple ठीक है चलिए बताईए सबसे आसान चीज़ बताऊं कैसे देखना होता है सबसे simplest version बनाईए सबके सबसे simplest version बनाईए और यहाँ पर भर के देख लीजी समझा देता हूँ die ketone का मतलब होता है die ketone में समझना जैसे होगा C double bond O die का मतलब 2 2 ketone एक साथ तो 2 ketone एक साथ लेकिन यहाँ पर इसके लिए हमें क्या रखना पड़ेगा CS3 और यहाँ क्या रखना पड़ेगा CS3 अब इसका formula निकालिए क्या होगा बताइए 4 है तो यहाँ पर हो जाएगा C4 C4 hydrogen कितने 6 oxygen कितने 2 देखो set नहीं बैठ रहा है क्योंकि N के बाद 2 N यह 8 होता तब यह set बैठ था इसका मतलब यह मामला ठीक नहीं समझ गए यस अब अगला देखी carboxylic acid सबसे simple carboxylic acid है CS3 COOH माल लीजिए CS3 COOH तो यहाँ कि अगर मैं बात करूँ तो आप कैसे लिखेंगे carbon कितने है 2 hydrogen कितने है देखो hydrogen कितने है 4 oxygen कितने है बहिया 2 तो देखो यह सबसे सही set बैठेगा अगर मैं N की value 1 put करूँ तो यही आएगा निशन्दे भी option सही कभी भी डरना नहीं है सबसे छोटा वाला निकालो वहां से जनरल फॉर्मूलीता का पहुच जाएंगे है ना बोलो भईया अगर मैं 2 put करूँ तो देखो यह बन रहा है हाँ सर बन रहा है आप देखो die alls का मतलब बताता हूँ क्या है मतलब हमें क्या करना है 2 OH जोडना है यह देखो 2 OH जोडना है हमालो दो कार्बन लिए हमने 2 जोड दिये तो die all हो गया देखो यह मैच नहीं होगा वहाँ पर die aldehyde है तो देखो यह होता है die aldehyde match करके देखो नहीं match होगा B option is correct शायद आपको मजा आया होगा आनंद की भरपूर हाँ तो सबसे चोटा अगर चाओ तो hydrogen भी लिख सकते हैं पर hydrogen लिखो के तब भी satisfy करेगा हमेशा satisfy करेगा भाई ओके naming of unsaturated compound देखो मैं आपको सच बता हूँ तो IUPAC के जितने complex चीज़ें होती हैं सब निपट चुकी है अब सर्फ simple simple बाते होने वाली हैं लेकिन यहां से थोड़ा ध्यान देंगे तो जल्दी से हो पाएगा अब देखे जो मैंने rule पढ़ाए थे उसमें बस एक चीज़ आइड हो जाएगी maximum number of carbon तक तो ठीक है लेकिन अब साथ में आपको लिखना होगा with multiple bond अगर आप unsaturated compound की बात कर रहे हो मतलब हमें main chain ऐसा select करना है जहां पर double या triple bond main chain के अंदर ही आ जाएं ठीक है तो पहला यह आएगा preference पे इसके बाद number of substituent देखेंगे अगर यह सेम हो गए number of substituent सेम इसके बाद numbering के time पे lower set of locant इसके बाद alphabetical order clear है जी बोलो भईया double bond को preference देंगे ध्यान दीजिएगा अगर माल लो कहीं substituent हो और double bond हो तो numbering किसकी वज़ा से होगी double bond की वज़ा से क्यों double bond को preference देते हैं ठीक है आए देखते हैं नामकरण करना शुरू करिए बहुत आसान है हमने पढ़ लिया लेकिन एक बार और देखें यहां बतागे double या triple bond के हिसाब से आपको क्या करना है main chain select करना तो main chain तो एक ही है numbering करते वक्त हमें क्या करना है numbering देना है यहां ताकि minimum number मिले यहां से दोगे तो one और यहां two मिल जाएगा two मत दीजिए one दीजिए तो one two three तीन कारबन के लिए बताइए क्या लिखते हैं word root इसका नाम बताइए तीन कारबन के लिए क्या word root होगा अरे सर प्रोप होगा अरे क्यों दर्द ले रहे हो यार break मत करो भाईया तुम break की जरूरत नहीं है Mr. Nalaik Prani ममी से बोलो कि ममी ठाली में खाना दे दो पानी दे दो आज मैं पढ़ रहा हूँ मैं देखता हूँ तुम्हें मना करें तो वीडियो बना के बताना मैं ममी बात करूँगा मैं कह रहा हूँ मैं जानता हूँ कि प्रोप लिखेंगे लेकिन अब प्रोपेन नहीं लिख सकते क्यों क्योंकि डबल बॉन्ड मौझूद है डबल बॉन्ड में इन लिखते हैं तो वन पर कार्बन नंबर वन पर इन है कई बच्चे कंफ्यूज रते सब देखो दो पर भी तो डबल बॉन्ड है जो कम नंबर वाला है जिदर से गिंती सुरू करी वो लिखना है तो हम लिखेंगे प्रोप वन इन ठीक है या डारेक्ट इसको प्रोपीन भी कहा जाता है कोई दिक्कत नहीं है ये बताइए इनका नंबरिंग तुरंट बताना है आपको चलिए 1, 2, 3, 4 चार कारबन की चेन के लिए आप क्या लिखेंगे आप ब्यूट लिखेंगे चार कारबन की चेन के लिए ब्यूट 1 पर डबल बॉन्ड तो ब्यूट 1 इन लिखेंगे आसान है क्या बोलो भई आसान है क्या यस अगला देखिए ये देखो भई अच्छा रहे हैं सीसा ले आओ रहे भाई सीसा ले आओ अब ये फून ले जाओ मम्मी को तो मैं बात करूं तो दो दो माता जी इनको एक सीसा दीजिए इनकी सकल दिखाए थोड़ा टॉर्च और जला देना चेहरे पे थोड़ा दिखे कि कैसी है सकल तब इनको कंफर्म हो रह पूरी जी उसी समझी जाती कुछ रट्टा नहीं है वहां सब कुछ लॉजिकल है वहां पर बड़े-बड़े ओर्डर को रट्टा नहीं मारा जाता सब समझने की बाते हैं ठीक है आईए देखो नाम बतायो भाईया यहां पे यहां पे नंबरिंग अगर इधर से करेंगे अगर इधर से करेंगे देखो प्रॉफिट बताऊं क्या है यहां से करोगे तो CS3 को यह वाले करवन को टू मिल जाएगा तो लोएस सेट बन जाएगा नहीं सर बुद्धू मत बनाईए यह CS3 सफ्टिटुवेंट है हमें डबल बॉंड को लेते हुए गिनना पड़ेगा औ तो 5 कारवन के लिए आप क्या लिखेंगे आप कहेंगे 5 कारवन के लिए तो पैंट होता है और दूसरे कारवन पर डबल बॉंड है तो 2 पर तो इन होता है लेकिन कारवन नंबर 4 पर CS3 है तो 4 पर मिथाईल होता है 4 पर मिथाईल होता है समझ में आया क्या यहां तक की बात समझी में आई क्या बोलो सारे लोग बोलेंगे ओके क्लियर है ओके अगली बात देखते हैं मैक्सिमम नंबर ओफ मैक्सिमम नंबर ओफ कार्बन वह यह चीज है जो मैंने पीछे बताया यह अलग नहीं है इसका नामकरन बताईए बताये बोलो बोलो इसका नामकरन बताईए यहां पर क्या होगा वान यहां ठो यहां पर थी यहां पर फोर यहां पर फाइव सही लिकरा हूँ या गलत है सही है क्योंकि हमें क्या करना है multiple bond को minimum नंबर परवाईड कर देना है ठीक है तो इसके लिए हम क्या बोलेंगे पाच कार्बन की वज़ा से हम पेंट बोलेंगे लेकिन कार्बन नमबर वन पर इन है तो पेंटीन बोलेंगे लेकिन देखो बालक कार्बन नमबर चार पर दो क्लोरीन है इसलिए 4-4-Dichloro लिखा जाएगा 4-4-Dichloro-Penta क्या लिखा जाएगा वन इन लिखा जाएगा एकदम सही है या वन इन मत लिखो के तब भी वही बात होती वन ही है वहाँ चुपा हुआ ये नाम करन करिए ये है न टेंड़ी बात चलो बताओ देखते हैं कितने लोग कर पाते हैं कितने लोग हिम्मती हैं वहाँ जो ये निप्टा पाएंगे चलिए बताइए यहाँ पर देखें तो आपको क्या करना होता आपको बता दूँ जब कभी भी double bond और triple bond double bond और triple bond में आपको lowest set of locant लगाना हो तो आप preference दिया करिए इन को क्या इन को preference दिया करिए ठीक है इसका मतलब यह नहीं कि numbering इदर से सुरू कर दो पहले lowest set of locant पहले निकाल लो alphabetical order के इसाफस देखो तो इन आगे आएगा आइन बाद में आएगा ठीक है और ये 5 होगा बोलो भई सही है क्या अगर हम इधर से करें तो 1, 2, 3, 4, 5 होगा यहाँ पर हम देखें तो set of locant क्या बन रहा है 1 और 3 बन रहा है देखो यहाँ से चलने पर 1 और 3 बन रहा है लेकिन अगर मैं यहाँ से चलू इधर 1, इधर 2, इधर 3, इधर 4, इधर 5 तो देखो क्या बन रहा है इधर चलने पर 2 और 4 बन रहा है तो बताओ कौन सा reject किया जाए rejected material कौन भया यह selected कौन है यह क्यों क्योंकि lowest set of locant बन रहा है double bond और triple bond को set of locant कितना देखना पड़ेगा और 1 और 3 position पर हमें क्या मिल रहा है जी यह देखिए मैं हटा दे रहा हूँ double and triple bond बन रहा है अब समझ में आया कि हमने यह reject क्यों किया और यह select क्यों किया क्योंकि इसका lowest set of locant बड़ा है यहाँ 2 है यहाँ 1 है 1 वाला select करिए नाम क्या बनेगा बोलो भया नाम क्या बनेगा आप कहेंगे देखिए total 5 कारबन है 5 कारबन के लिए तो pent लिखा ही जाता है 5 कारबन के लिए pent लिखा जाएगा 1 पर आईन है 3 पर इन लेकिन आपको सिखाया था मैंने कि पहले इन लिखा जाएगा तो हो गया 3 इन और 1 पर क्या आजाएगा आईन यही आएगा pent 3 इन 1 आईन आईए अगला देखते हैं यह बताएए चलिए अब देखो इनका अगर आप set of locant देखो तो यहां से गिनोगे तब भी 1 आएगा मतलब set of locant तो सेम आने वाला है अगर set of locant सेम आएगा तो alphabetical order अपनाएए इनको preference दीजिए आईए आईए बताएए इनको preference दीजिए आप कहेंगे यहां पर जो numbering है that is 1 यहां पर 2 यहां पर 3 यहां पर 4 और है इसके बाद 5 ठीक है इसके बाद क्या आएगा 5 आएगा clear है क्या एक बार देख लो एक बार सारे लोग देख लो भाई सही है क्या एकदम yes तो हम लिख देंगे ठीक है अब थोड़ा तेज़ चल सकते हैं क्योंकि अब सारी चीज़ें समझाई जा चुकी है pent का मतलब 5 carbon है और 2 पर double bond है इसलिए 2 इन हमेशा इन पहले लिखना होता है और इसके बाद देखें तो 4 पर देखो 4 पर क्या प्रजेंट है triple bond तो 4 पर आएगा तो ये आएगा जी बोलो वह ठीक है ये देखें दोनों अब आप ये खुद लिख सकते हैं 1,2,3,4 आप क्या लिखेंगे आप लिखेंगे ब्यूट 1,3, डाई, आई, आई, ब्यूट 1,3, ब्यूट 1,3, डाई, आई, आई, क्लियर है ये question करिए चलिए चलिए आपको time दे दिया जी एक question करिए आपको मैं दे रहा हूं 30 second निश्चे जादा का time देना ठीक नहीं है मैं साथ साथ आपके help करता चलूँगा अब अपन speed पकड़ लेंगे अब निश्चेत रूप से क्योंकि हमने सारे basic concept ढंग से सीख रखे हैं अब जादा वक्त लगेगा ही नहीं 1 1 आई था क्या 1 मिन रुक न हाँ तो 1 3 ही तो बोला था मैंने यहाँ पर तो सही था कहीं कुछ गड़ बड़ है कि अच्छा यहाँ यहाँ very very good सही समझदार निकल रही है 1 पर इन आएगा सही कर दिया आप आगे आईए आप कहेंगे सर टाइम तो खतम करवा दिया आपने कर दिया सही कर दिया यहाँ पर नंबरिंग कहा से करें अब्वेस सी बात है यहाँ से करवाएंगे आप 1 2 3 4 5 6 6 कारबन का मतलब हेक्ज होता है देखो कहीं हेक्ज लिखा है 2 पर इन हेक्ज टू इन यह कही जगा है भईया यह तो यह सब देखने जरूत ही नहीं पड़ी यह सब देखने की जरूत नहीं पड़ी हेक्ज टू इन से निपड़ गया यह काम इतना आसान देना चाहिए क्या 70% के आसपास लोगों ने सही बोला था ठीक है कोई नहीं मुझे लगता है तरे आपको कर ले जाएंगे अब आसान लग रहा होगा आपको अब लग रहा है नवैयक हो जाएगा आप से हो जाएगा आई अगला देखते हैं यह कोशन करिये यह भी जेई मेंस में आया हुआ है बistaqास Flash sellers पक्लिए फना उसे क्या ही फर्क पड़ जाएगा आईए करिए करिए बताइए मैं आपको देता हूं थोड़ाटा टाइम मिल भी चुका है आपको देखिए देखिए यहां पर मैं आपको 30 सकंड ही देता हूं क्योंकि इससे ज्यादा जरूत है नहीं ठीक है बोलो भाईया क्या आएगा नम्मरिंग करें कहां से सार डबल बॉन से किया करिए जब दोनों किनारे हो तो वान टू थ्री पोर फाइफ यह सिक्स और यह सेवन तो कहीं पर देखो भाईया हैप्टेन टाइप की चीज़ दिख रही है क्या है हैप्टेन टाइप की चीज़ द लिख रहा हो एटलीस्ट शाथ का तो हैप्ट होगा है futur Windows one पर क्या होगा in it enabling Giant वन इन, शिक्स पर आईन, ये मैच करता हुगा नजरा रहा है, देखे, हैप्ट, वन, अब तीसरे पर मिथाईल, तीसरे पर मिथाईल, पांचवे पर मिथाईल, अच्छा जी, थ्री फाइव डाई मिथाईल, एक दम सही है, और चौथे पर प्रोपाईल, मीज़ बी ओप्सन करेक्ट, बी ओप्सन को सही लगाएं, देखें क्या आता है, अरे बहा प्रिबा ब्लंडर, इतना खतरनाक ब्लंडर, क्या चल रहा है, अंधा मार रहे हैं, बच्चे हमारे, हमारे बच्चे देखते हैं, सबसे बड़ा नंबर क्या लिखा है, लो भाईया, यही होगा, सही किया है, पांडे अंकित जी ने सही किया, एकडमिक क्लासस वाले भी कर रहे हैं, देख रहे हो, जब अच्छा पढ़ाते हो न तो यही होता है, क्लासस वाले भी करते हैं, चलो आगे देखते हैं, आसामसी बाते हैं, तो अब आते हैं, होमोलोगर स्रीज में, ठीक है, हो क्या आड़ करो, CH2, तो CH2 आड़ करोगे, तो एक कारबन आड़ हुआ, और तो हो गया दो कारबन, दो हाइडोजन आड़ हुआ, तो 6, तो ये भी अलकेन, ये भी अलकेन, फिर से CH2 आड़ करो, तो ये होगा, C3H8, हम आड़ क्या कर रहे हैं, लिख देता हूँ, यहाँ पर, CH2 ग्रूप, होता क्या है, ये एक ऐसा स्रीज है, ये एक ऐसा स्रीज बनता है, जहां पर एक दूसरे में, जो अडोसी पडोसी लोग हैं, उन्में CH2 का डिफरेंस आता है, ठीक है, CH2 का डिफरेंस आता है, CH4 में CH2 एड़ किया तो यह आएगा इसमें CH2 मतलब एक कार्बन दो हाइडोजन एड़ किया तो यह आएगा इसी तरीके से अगला भी कर सकते हैं तो यह जो सिरीज बनती है इस तरीके से बहुत बड़ी सी सिरीज बनाई आ सकती है न, तो ये L-Cane की एक जीव सिरीज बनती है, इसी सिरीज को होमो लॉगस सिरीज कहते हैं, क्या, इसी को क्या कहते हैं, होमो लॉगस सिरीज कहते हैं, और इन सब को होमो लॉगस कहते हैं, होमो लॉगस सिरीज में जितने लोग आते हैं, उनको होमो लॉगस कहते हैं, अब एक बाद बताओ, एलकेन का जो जनरल फॉर्मूला वो क्या पढ़ा था, हमने Cn, H2n, प्लस 2 होता है, यही होता ना, अब एक बाद बताओ, मैं कहूं, कि इस पूरे होमोलोगस सिरीज में, सब के लिए जनरल फॉर्मूला यही होगा, क्या सही है, मैं सब्द क्या पूछ रहा हू होगे, यह आएगा, और इन सब में, CH2 का डिफरेंस आ रहा है, समझ गए, अगला देख लिजी, इसी तरीकी से, अलकीन, अलकाइन का भी आप बना सकते हैं, लेकिन मैं चल रहा हूँ, अलकोहल का समझाने, क्या, अलकोहल, अलकोहल में अगर हम देखें, अलकोहल में अगर ह तो जैसे मैं लिख सकता हूँ, क्या, CS3OH, ठिक, अब अगर इसमें CH2 एड करोगे, तो कहां आ जाएगा, बीच में माल लीजी, हां CH2 आ गया, तो ये दोनों ऐसा ही और बना दीजिए, CS3, CH2, CH2, OH, ये तीन, और इसी तरीके से आगे और बनाते जाएए, ये सब होमो सीरीज के कहलاتے है, एक बात ध्यान rakhنا कि होमो लॉगय सिरीज जो होती है, उसमें एक functional group fix होता है, बस यही बात ध्यान रह Amanda है कि functional group same होना चाहिए, बट different होना चाहिए, क्या, एक add होता हुआ, CS2 group, ये अलग होना चाहिए, चलिए, आजे देखते हैं, ये पढ़िए क्या ल group same functional group in which the members of series can differ by the molecular formula of CH2 का अंतर आता है और CH2 का अंतर आता है तो एक बात बताईए इनके molecular formula में चलो इनका molecular formula बताओ और इनका बताओ चलो निकाल के बताओ molecular formula निकालना आता है molecular formula आता है क्या निकालना है बताओ ये कितने लोग ऐसे हैं जो molecular formula निकाल सकते हैं लिख सकते हैं और molecular mass लिख सकते हैं चलो molecular mass बताओ आज इनका molecular mass क्या होगा इनका molecular mass क्या होगा आप क्या कहेंगे देखिए यहां पर एक carbon है तो एक carbon के लिए तो 12 लिखते हैं ठीक है अब देखो hydrogen कितने है चार चार hydrogen के लिए तुम आएगा 4 amu अच्छा एक oxygen के लिए कितना आएगा 16 आएगा तो ये कितना हो गया जी 32 हो गया क्या इनका molecular formula देखो 32 आएगा 32 amu आएगा amu atomic mass unit आएगा अच्छा एक बार बताईए अब अगर इनके इनका जस्ट पडोसी कौन है ये homologous release का homolog है तो इसमें CH2 ही तो एक्स्ट्रा हुआ है तो CH2 को अगर आप देखो तो CH2 को देखो कितना आता है कारबन का आएगा 12 दो hydrogen का तो कितना आएगा 14 तो 14 amu या इसी को sort me u लिखते हैं तो यहाँ पर 14 और एड हो जाएगा तो 32 प्लस 14 ये कितना हो जाएगा भई या 46 amu इन दोनों में difference कितने का है 14 का है यही बात यहाँ लिखी गई है कि दो लोगों में molecular mass 14 का अंतर आता है और अगर हम molecular formula wise देखें तो CH2 का अंतर आता है इस तरीके से साथ आपको समझ में आ चुका होगा आई अगला देखते हैं ये question करिए ये question वैसे आप मुझे लगता है खुद कर ले जाएंगे L के नॉर्स जो मैंने बताया ना भी पीछे उन्ही को general form में लिख देना है ठीक है N की value 1 put करें और ये satisfy कर दें पताओ N की value 1 put करें और satisfy हो जाए तो आप कौन सा है वो C वाला है कितना आसान देखो क्या बोल रहा हूं मैं हमें हमेशा क्या करना चाहिए जब लिखा L के नॉल all लिखा ना all मतलब alcohol होता है अगर नहीं आता तो मैं बता दू all का मतलब alcohol है यहां पर आगे इसको पढ़ने वाले हैं तो इसका sort यहां पर देख लें CS3OS से match करा लेंगे आपको मिल जाएगा जब आप आई अगला देखते हैं अब आते हैं main चीज़ पर that is functional groups functional group में 12 functional group की कहानी को थोड़ा सा समझना मैं विश्वास के साथ कह रहा हूँ यह सब समराई जोकर कि एक साथ खतम हो जाएगा ज़्यादा नाटक नो टंकियों की ज़रुवता को नहीं पड़ेगी मैं 12 functional group को दो हिस्से में डिवाइड करता हूँ एक हिस्सा होगा 7 functional group का एक होगा 5 functional group का कहानी कुछ ऐसी है कि देखिए भईया यह कौन है यह कौन है भईया यह है मम्मी जी यह मम्मी जी है इस कारबन की फैमिली में जो लोग थे उनकी मम्मी जी कौन है भईया कारबॉक्सली के सीड़ यह बाजार गई हुई थी किसके साथ पापा जी के साथ पापा कौन थे सलफोनी के सीड़ तो यह दोनों कहां गए थे भईया बाजार गए थे ध्यान सुनियेगा मैं जान बुझ कर डिवाइड कर रहा हूँ इससे सारे जो आपको रटने पड़ते हैं वो सब खतम हो जाएगा एक बार में समझ में आ जाएगा ठेक है जी आए देखते हैं इसको एक बार समझ लोका आये देशे इसके बाद आपको मैं ब्रेक दे देता हूँ 10 मिनिट का क्लियर है दे देता हूं लेकिन इसके बाद, ज्यादा टाइम नहीं, तो 5-6 मिनट काम है, तो कृपय अधिहान से सुनिये, कहां नहीं क्या थी, मम्मी और पापा गये थे कहां पे, बाजार में, ठेका जी, अब हुआ क्या कि जब आए, पापा जी बहार आए, मम्मी जी बहार आई, बा मम्मी है, पूरे 12 में, ये 6 और लोग थे, जहां पर इनकी सकले मैच करती है, मतलब, यहां कारबन है, यहां भी कारबन है, कारबन है, कारबन है, कारबन है, कारबन है, कारबन है, यहां देखो, इन 7 लोगों में, कारबन कॉमन था, तो सबको इन से प्यार था, तो ये सारे क कहां चले गए एक ग्रुप में चले गए समझ में आया कहां चले गए यह सारे एक ही ग्रुप में चले गए समझे आप दूसरा देखो पापा की सकल को देखो धान से इनके यह इनके तो समझ में आता है कि यहां तो कार्बन नहीं है तो कार्बन नहीं है तो इनकी सकल को देख कर बाकी लोग इनके घरवाले जहां पर कारबन नहीं थे वो इनकी तरफ आ गए तो देखो यहां पाँच फंक्शनल ग्रूप में चार वो फंक्शनल ग्रूप लिखे गए हैं जहां पर कोई भी कारबन नहीं है लेकिन लेकिन ये वो लोग थे अरे सुनना रे ये वो लोग जिनके सब में कारबन होते हैं एक बच्चा पकड़ ले गया मैं क्या बताने वाला हूँ very very good मुझे लगता है इसने पहले मेरे से पढ़ाओगा नहीं तो ये चीजे ऐसे आई ही नहीं सकते है ठीक है ये कहानी कहीं नहीं है ये मेरी खुद की कहानी है जिससे आपको याद रहता है जीवन भर कभी नहीं भोलोगे अब सुनो होता क्या है अभी देखो एक सदस से गायब है यहाँ पर साथ लोग यहाँ चार साथ और चार मिलकर ग्यारा एक गायब था कौन था वो कीटोन था अब होता क्या है कीटोन रसोडे में था रसोई घर रसोई घर में था रसोडे में था कौन कीटोन तो एक सुना था ना एक मीम वायरल हुआ था पहले रसोडे में कौन था तो अब पता चल गया तुम्हें कौन था कीटोन था अब कीटोन अपने रसोई में था, जब वो उस बाहर निकला गेट के, तो उसने देखा है, मम्मी की तरफ तो इतने लोग खड़े, पापा तो बचारे केवल चार लोगों के साथ अपने खुदों को मिला कर के खड़े, तो वो क्या होता है, किदर सरक्या आगया जी, कीटोन क के तरफ, अरे ये इनके पापा की तरफ आ गया, तो बस कीटोन में कारबन तो था, ये थोड़ा मम्मी से प्यार तो करता था, लेकिन उसने देखा, पापा बचारे अकेले पढ़ रहे हैं, चलो इनका नंबर बढ़ाता हूं, तो कीटोन जो है, वो इस साइड आ गया, समझ के कारबन को पकड करके उसको नंबरिंग वन दीजिए, ओलवेज नंबर वन बनाईए, मम्मी की यही कंडीशन है, कि भईया, हमारे बेटे और हम खुद कारबन नंबर वन पर जिंदा रही हैं, हमेशा ऐसा होगा, कि ये लोग कारबन नंबर वन ग्रहन करेंगे, क्या करें ये सब के सब कारबन नंबर वन ग्रहन करेंगे, लेकिन ये जो लोग हैं, इनको बस अगर वन मिला, तो संतोस है, खुसी है, प्रसनता है मन में, लेकिन वन नहीं मिला, वन नहीं मिला, तो कोई दुख्की बात नहीं है, ये कहते हैं, वन नहीं मिला, कोई दुख्की बात न हैं आप मुझे काम करो बस minimum number प्रोवाइड करवा दो वन मिलता मैं खुस हूँ लेकिन अगर मुझे minimum number भी मिल जाए तो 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 धी मैं खुस हूँ minimum number जैसे मालो two मिल गया three मिल गया तो यह खुस है यह कोई दिक्कत की बात नहीं है बस कोसिस यह करो वो कहते हैं जादा जंजट मत पालो पापा वड़े सांत आदमी वो कहते हैं एक दो गे तो भी ठीक नहीं तो भया देखो minimum number कोई साथ मादो मेरे जुड़े हुए कार्बन प के लिए क्या बोला गया carbon present in functional group are always given the position one हमेशा one position पर रहेंगे हमेशा इसका कोई यह तोड़ नहीं है लेकिन यहाँ आऊ नम इथर लास्ट में मैं पढ़ाऊंगा इथर को छोड़ो इथर को एज फंक्शन ग्रूप यहाँ पर ट्रीट नहीं करेंगे as a substitute किया जाता है main chain के इसलिए उसको यहाँ पर नहीं पढ़ाता मैं ठीक है अब देखो पांच functional group में मैंने क्या लिखा numbering is done numbering उधर से करना है उस side से main chain which gives the lowest number of the functional group आपको functional group को भया क्या बोलना है minimum number बस एक ही ब्रह्मसूत्रे काम बन चुका है एक ही ब्रह्मसूत्रे काम बन चुका है बटा दे इंका carbon number one कहा आएगा आख मूद के कहो भया मम्मी है यह मम्मी को carbon number one चाहिए पडोसी को दो दे दो दो carbon के लिए हम एथलिक देंगे और जब carbon count हो गया तो हम oic acid लिख देंगे तो हम लिखेंगे देखो दोनो carbon के बीच में केवल एक single bond है तो हम लिखेंगे ethane क्या लिखेंगे ethane और CWH लिए है oic acid तो हम लिखेंगे ethanoic acid हम क्या लिखेंगे ethanoic acid सिंपल है ना अरे बोल रहे हैं संपल है ना जी हाँ अब आप कहेंगे सर यह एन में e कहां चला गया तो यह जान लीजिए जब भी आपके functional group के नाम में a e i o u आएगा तो उससे जस्ट पहल एन का e गायब करो इन का e गायब करो आइन का e गायब कर दीजिए बोलो भाया अरे बोलो भाया एक लिख रहा है राजवन सर क्या o p in the chat येस boss is o p in the chat and I am the o p जो सबके नाम के साथ जुड़ करके उनका हर नाम की आवकात बढ़ा देता है वो सिर्फ मैं हूँ मेरा नाम ही ओ हो मैं भाया ओम पंडे मारा नाम ही है हां तो राजवन सर के नाम के पीछे भी ओम लगाई है कोई दिक्कत नहीं अच्छी वात है अब आया मजा नालाक पढ़ ले तुझा लग रहा है मुझे दुख हो जाएगा वह मेरे दूस्त है पढ़ ले इधर तो यह हो जाएगा इत इस कारबन को मिनिममम नंबर दीजिए तो क्या मैं इधर से चलू मिनिममम आएगा 123 इधर से चलने पर 3 इधर से चलने पर 2 तो कहां से चलना चाहिए जी इधर से चलना चाहिए अरे बोल रहे बालक क्या आएगा तो आप कहेंगे चार कारबन के लिए मैं तो क्या लिखने वाला हूँ ब्यूट और चारो कार्बन में कहीं भी डबल बॉन ट्रिपल बॉन नहीं तो ब्यूटेन है ना यह हमने क्यों नहीं लिखा क्योंकि हमें यह पता था कि कार्बन नंबर टू पर ओच मतलब की ओल प्रेजेंट है सफिक्स के लिए तो टू ओल लिख दिया जाएगा तो ब्यूटेन टू ओल आएगा क्या आएगा ब्यूटेन टू ओल आएगा अरे समझे कोई दिक्कत तो नहीं किसी को कोई समस्या तो नहीं नहीं होनी चाहिए अगला देखिए यहां मता यह नंबरिंग का आएगा रे सरी तो carbon है ना carbon को तो हमेशा 1 देना पड़ेगा यह अपनी मजबूरी हो गई है सर ठीक है बाकी नामकरण बाद में कर लेंगे चलो यह दे दिया आपको समझा दिया क्या लिखना होता है ठीक है उसी तरीके से यहां 1 यहां 2 यहां से 3 यहां से 4 बस हमें बताना 1 देखो कह ना दिया carbon को यहां देखिए NH2 जुड़ा जिस carbon से यहीं से सुरुवात कर लो 1,2,3 क्योंकि हमें minimum number देना था तो देखो यहां और जुड़ा है उसको 2 मिला है यहां तो 1 मिला है 1 मिले तो खुस है वो 2 मिल जाए कोई दिक्कत नहीं क्योंकि वही minimum number possible था तो उसको दे दिया गया है इसका नाम बता सकते हो पांच कारबन के लिए हम क्या लिखेंगे पैंट लिखेंगे क्या लिखेंगे पांच कारबन के लिए हम पैंट लिखेंगे पांच कारबन में हमें कहीं double या triple नहीं दिख रहा तो पैंटेन लिखेंगे पैंटेन लिखने के बाद हम अल लिखेंगे क्योंकि अल से पता चलेगा कि यहां aldehyde group जुडा हुआ है तो इसका नाम है pentanal और इसमें न वन टू लिखने की ज़रूत नहीं पड़ती क्योंकि यह हमेसा किनारे होगा carbon number one पे ही होता है ठिक है ओके आईए यह वाला लिख ले जाएंगे इसका नाम बता पाएं जी आपको कोई भी नहीं है जो बता पाएं चलो भाई तो इसको break के बाद करें चलो जी कोई बात नहीं break के बाद कर लेंगे जी अच्छा ये थोड़ा था बाकी है नहीं अभी break नहीं ये इसी के बाद break है इसी के बाद break है बस एक PPT के बाद break है एक PPT के बाद break है बस ये देख लो ये तो वड़ा असान है सुनना सुनना हमने क्या सीखा था तेखो हमने सीखा था कि multiple bond number of carbon आ जाए तो उसको सबसे आगे रख दीजिए बस एक ही चीज आए डूई इस फंक्शन ग्रूप मल्टिपल बॉंड को तो हम पहले से भी इज़त दिया करते थे मल्टिपल बॉंड को इज़त दे नहीं है जान दखना फिर नंबर आफ कार्बन नंबर आफ कार्बन के बाद आफ सब्टिट्टिक्टिक्ट आफ लोगेंड दख लिजे फिर अल्फाबेटिकल और देख लींजे इसी सिक्वंस में आपका काम बनता पॉंक्शन ग्रूप की वो तो मैंने बता दिया कि ये क्या लिखा पता है कि वही जो A,E,I,O,U अगर आ जाए किसी भी functional group के नाम में जैसे O,E,C,E,D में आया था तो मैंने alkane का E काट दिया था वही इनोंने लिखा है कि first alphabet of secondary suffix secondary suffix मतलब principal functional group का suffix जो लिखा जाता है अगर उसमें A,E,I,O,U आता है तो primary suffix का ये drop करना पड़ता है हटाना पड़ता है example के तोरप अगर देखेंगे अगर lowest locant लेखना हो तो पहले priority दीजिए गिंती गिंते वक्त का numbering करते वक्त functional group को अगर functional group नहीं है तो multiple bond को अगर multiple bond नहीं है तब जो है subtitlement को number दीजिए अधरवाई चलिए किसके हिसाफ से functional group के हिसाफ से फिर multiple फिर subtitlement उपर भी यहीं लिखा यहां भी मैंने लिखके दिया है आईए बस इसका नाम करन करना है आपका एक छोटु सा break आपको मिल जाएगा चलिए नाम करन करिए ऐसे थोड़ी ना दे देंगे जी ऐसे थोड़ी ना दे देंगे बोलो बोलो यहां पर बताओ senior functional group कौन है आप कहेंगे यह जो है यह ketone है और अगर ketone भाईया तो यह ketone इस समय senior functional group का का काम करेगा आपको मैंने पढ़ाया था, senior functional group का काम करेगा, और जो OH है, ये junior functional group का काम करेगा, junior functional group हमें as a substitute and treat करना होता है, अगर ये junior है भाई साहब, तो एक बात का ध्यान रखना, अरे भाईया जी, एक बात का ध्यान रखना, ख्याल रखना, कि इनसे हमें क्या लिखना है, hydroxy, hydroxy, ये हमें prefix देंगे, junior लोग prefix देते हैं, लेकिन senior लोग secondary suffix देते हैं, तो वो own देते हैं, अब बठाएए, numbering कि इधर से करें, इधर से, इधर से, कि इधर से करें, अरे numbering कि इधर से करें, कि minimum number आए भाई, अरे sir, इधर से करो ना, two आ जाएगा, देखिए, one, two, three, four, अगर आप numbering इधर से करते, तो ये three पर आता, वेज़ती होती ना जी, तो minimum number of का देना है, इस carbon को, जो ketone के अंदर है, क्योंकि ये पापा की family के side का है, समझ गए, हमारे आपके पापा की बात नहीं हो रहे, ये सब उस functional group के family की बात है, समझे, तो चार carbon के लिए, हमें क्या लिख है, इसका मतलब, butane लिखने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन एक दिक्कत हो जाएगी, देखो, two पर क्या present है, own, इसलिए हमें, यहां का ये हटाना पड़ेगा, e हटाना पड़ेगा, क्या, हमें यहां का e हटाना पड़ेगा, two पर own लिखना पड़ेगा, देखो, but to own से ये चल गया कि इतना बन गया हाँ सरपता चल गया कारबन नंबर चार पर ओएच प्रेजंट है एज जूनियर तो इसको रिखेंगे फोर हाइड्रोक्सी अरे अब तो बोलो समझ में आया मैं आपको सच बताओं रूल वूल ना सब निपट चुका है सब निपट चुका है आप जब ब्रेक से लोटेंगे तो सिर्फ प्रक्टिस होगी बाकी कुछ रूल वूल नहीं चलेगा जाता सब समझाया जा चुका है उसी को अपलाई करके खोपड़ी में सट करने का काम करेंगे ताकि अब रिवीजन रिवीजन नहीं मारना है जी यह चैप्टर ऐसा है कि सब खतम हो जाए यहीं पर आज तब ही अच्छी बात होगी अरे समझा रे अरे बोलो रे भाईया समझा रे ब्रेक कैसे देंगे जी तुम लोगों को एक मिनाट रुको ना जी ब्रेक देने का काम तो नोट पर होता है और मैं पढ़ाता हूं आपको PPT पर कवनों बात नहीं अना जी यहां पे टूल होता ना कहां गया जी यह है टूल साइट हाँ एक क्लोक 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 नहीं पढ़्यएक और तुमळों पता है कि टाई nuts n कि शुरू हो गया भी या हां हां सिर्फ और सिर्फ दस इतना पतला के से लिख दिया जी तुमने दस मिनट का ही ब्रेक होगा कि न तुम्हारा न हमारा कुछ लोग कह रहे थे ब्रेक नहीं चाहिए कुछ लोग करें बहिया बहुत बड़ा ब्रेक चाहिए तो दस मिनट का ब्रेक है कृपया इसमें केवल जो आप लोग कह रहे थे वो करिएगा किसी को फोन मत करना डिस्टरवेंस आ सकती है आपका मन झाल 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 करें काम की बात अपने आवाज जारी है क्या इक बार देखो अब पढ़ना है हमें नेमिंग ओफ साइक्लिक हाइड्रोकार्बन साइक्लिक हाइड्रोकार्बन पर पढ़ाई कर लेते भाईया धंग से देखो अभी तक एक हजार लोग गायव हैं एक हजार लोग आ नहीं भाई वापस लगता है इसलिए मैं थोड़ा एक आद मिनट लेट आने कोसिस कर रहा था कि आ जाएंगे तक तक आजाओ भाईया आजाओ बात करते क्योंकि काम की बात है यह नेमिंग ओफ साइक्लिक हाइड्रोकार्बन अब यह देखिए साइक्लिक हाइड्रोकार्बन पहले क्या देखना होगा वह पड़ेगा यह सुनलो भाईया क्या बात है यहाँ पे आपको साइक्लिक और एसाइक्लिक दोनों फॉर्म मिलेंगे नॉर्मल चीजें तो आप कर ले जाएंगे लेकिन यह सुनिए यह जैसे साइक्लिक फॉर्म में आपको क्या दिख रहा है यह चार कारबन की एक चेन तो हमें क्या करना होता है हमें साइक्लिक और एसाइक्लिक पार्ट में से कोई सा एक में चेन चुनना होता है और उस में चेन को चुनने का यह तरीका है जो हमने पहले भी सीखा है यहाँ अपलाई करके बताऊंगा भी ध्यान से सुनिए यह साइक्लिक पार्ट नहीं है तो होगा क्या cyclic part या acyclic part में से कोई सा एक main functional group हो main chain होगा इन में से इन में से कोई main chain बनेगा अब main chain cyclic बनेगा या acyclic बनेगा वो इस बात पर depend करता है कि functional group जो है cyclic पर लगा है या acyclic पर जहां functional group लगा होगा वही main chain बन जाएगा जहां multiple bond होगा वही main chain बन जाएगा जहां जादा number of carbon होगे वही main chain बन जाएगा या अगर जादा number of carbon या को दोनों में number of carbon बराबर है cyclic और recyclic में तो हमें चक करना पड़ेगा sub to 20 को और naming करते वक्त lowest set of locant और alphabetical order का हम ध्यान रखेंगे समझाता हूँ सुनिएगा ये जैसे देखिए धांग से अगर ऐसा निकल जाए कि देखो भाईया cyclic और recyclic में number of carbon भी सेम है sub to 20 भी सेम है सब कुछ सेम है तब सर तब क्या करूँगा मैं तब नाम कैसे बनाऊंगा तब वहाँ पर cyclic को preference दीजिए और cyclic को ही main chain गोसित कर दीजिए cyclic जो होगा वो side chain बन जाएगा सुनो रे बाला क्या बोला मैंने अभी कि देखो भाई यहाँ पर अगर यही example ले लिया जाए तो यहाँ पर four member ring यहाँ पर तीन ही carbon का बना हुआ side chain होगा तो यह main chain यह side chain पता है क्यूं क्यों क्यों यहाँ ring के अंदर चार carbon है यहाँ पर देखो open form में तीन ही carbon है तो इसका मतलब acyclic वाला side chain का काम करेगा लेकिन ये main chain का काम करेगा और जो side chain है उसी का prefix बनता है क्या उसी का prefix बनता है तो इसका बनाएंगे बनाएंगे हम prefix अच्छा कहीं तुम उल्टा ना समझ लो इसलिए मैं आटा रहा हूँ क्योंकि तुम ये समझ लोगे acyclic हमें सब ये होता है कोई नहीं example से समझाऊंगा ये देखो भया इसका नाम कैसे लिखेंगे पहले इसका नाम बताओ बोलो भया इसका नाम जोर लगा के बोलो इतना जोर बोलो की यहां तक सुनाई पड़े चलो चलो बोलो क्या होगा cyclopropane होगा प्रोपेन क्यों होगा भया numbering कर लो 1,2,3 तीन कारबन प्रोपेन cyclo क्यों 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 कि cyclic है लेकिन अगर ऐसा हो ये तो सिर्फ इतना था लेकिन अगर cyclic के साथ acyclic part भी हो तो हमें चेक करना पड़ेगा कि main chain कौन सा है तो आजाओ रे बालक यहाँ देखो यहाँ पे तीन कारबन है ये cyclic के अंदर तीन कारबन है ये acyclic के अंदर भी तीन कारबन है क्या बोला मैंने क्या बोला मैंने भई सब लोग सुनेंगे अरे दिमाग लगा भई खोपड़ी ये क्या है cyclic part है ये cyclic part है ये क्या है ये acyclic part है ये acyclic part है अब बात ये है cyclic part को main chain बनाया जाए या acyclic को main chain बनाया जाए ये किस बात से decide होगा इन बातों से decide होगा तो देखो यहाँ पे भी 3 carbon यहाँ पर भी तीन कार्बन अच्छा अगर number of carbon सेम हो जाएं तो क्या कहिए कि cyclic वाला main chain होगा जब सारी बातें सेम हो तब cyclic को preference दीजिये और cyclic को क्या घोसित करिये कि भाया तुम ही main chain हो main chain तुम ही हो और main chain पता चलते ही word root वगरा लिखा जा सकता है सुनो रहे भाई, सुनो रहे भाई, ढान से यह अगर cyclic रहे mention दो लिखें कैसे यह numbering one, यहाँ पर two, यहाँ पर three क्योंकि one पर यह group लगा हुआ है तो नाम लिखते वक्त आप लिखेंगे कि देखो भाई, जो acyclic वाला है वो हमें अब prefix देगा, वो as a substitute काम करेगा, main chain वाला क्या करता है भाईया, main chain वाला word root बनाता है, क्या बनाता है word root बनाने में help करता है समझा दूं क्या, और अच्छे से देखो अगर जो prefix है, उसमें देखा हमने तीन carbon, तीन carbon के लिए हम क्या लिखेंगे प्रोपाईल लिखेंगे, तीन carbon के लिए प्रोपाईल लिखेंगे, अच्छा, कौन से carbon पर carbon number one पर, carbon number one पर एक प्रोपाईल गुरूप प्रजेंट है और main chain के हिसाब से इसको लिखो तो ये कुछ और नहीं, cyclopropane है ये भाई साब क्या है, cyclopropane उसी के one पर क्या लगा हुआ है प्रोपाईल तो ये है, one प्रोपाईल साइक्लो, प्रोपेन अच्छा, अगली बात देखो भाई, यहां बताओ चलो अरे खोपड़ी ले क्या हो रहे अपनी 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 खोपड़ी सब लोग यहां लेकर क्या है, बताओ भाईया यह देखो, यहां पर अभी भी तीन ही कारबन है, लेकिन यहां देखो हे बालक, इस एसाइक्लिक पार्ट में, जो ओपन चेन है, उसमें चार कारबन कितने हैं? अरे यहां देखो भाईया, आपस में क्यों लगे पड़े हो? एक, दो, तीन, चार, यहां चार कारबन है, तो यह मेंचेन देगा, क्या देगा? यह मेंचेन देगा, और मेंचेन में चार कारबन तो हम यहां पर ब्यूट लिख देंगे, क्या लिखेंगे? ब्यूट लिख देंगे और चारो कारबन पर क्या है सिर्फ सिंगल बॉंड है तो इससे हम ब्यूटेन लिखेंगे क्या लिखेंगे ब्यूटेन लिखेंगे तो ये वाला तो हमें ब्यूटेन बता रहा है यही main chain बने गिया, अच्छा, numbering कर लो, numbering यहाँ सुरू करो, 1, 2, 3, 4, तो हम क्या लिखेंगे, 1 पर क्या present है बताओ, इसका नाम बताओ क्या होगा, इसका नाम as a prefix क्या होगा, very good, बहुत सही लोगों ने बताया, कि ज़र इसको आप कहिए, cyclopropyl, अरे भाई, जब इसको लिखते थे cyclopropane, तो इसको अगर as a substitute बनाई, तो cyclopropyl हो जाएगा, तो 1 पर क्या लगा है, cyclopropyl, और इधर पीछे क्या है, butane, तो यह इसका नाम बन जाएगा, समझ गए, यस देख सकते हैं, जरूर देख सकते हैं, जिस किसी को समझना, पढ़ना, लिखना, सलेक्शन पाना, आयटी जाना, वो इस पूरे कोर्स को देख सकता है, मंजल में जो चल रहा है, आई अगला देखते हैं, चलो बताओ, यहाँ पर main chain कौन होगा, आपको बस सवाल ये पूछा गया, कि बताइए, यहाँ पर ये main chain है, ring वाला main chain है, या acyclic वाला main chain है, बताइए, main chain कौन सा है, बताइए, इनमें से main chain कौन सा है, तो आपको बताया गया था, जहाँ पर multiple bond आएगा, वही main chain बनेगा, multiple bond कहां है इसमें multiple bond कहां भईया यहां पे इसका मतलब यह main chain होगा यह main chain होगा और इसकी numbering करोगे तो कैसे करोगे भईया यहाँ one क्योंकि आपको क्या करना है main chain में आपके जो एलकीन का carbon उसको minimum number देना तो यह one यह two और यह three होगा ठीक है तो यह आपका main chain है main chain है इसको कहते है main chain के बगल वाले को कहते है side chain जिसको side में लिखा जाए भईया side chain इसको फिर से वाई लिखिए क्या लिखिए कि three पर cyclopropyl है carbon number three पर cyclopropyl है prefix के रूप में और यह देखिए तीन carbon से बना हुआ तीन carbon से बना हुआ प्रोप one पर double bond तो one पर in हो जाएगा एक बार देखो एक बार देखो समझ में आया अरे बालक एक बार देखना अध्याद समझ में आया क्या लिखेंगे कि one two three तीसरे carbon पर cyclopropyl है और यह देखिए propane मतलब prop लिखेंगे लिकिन one पर ही in है क्या आपको समझ में आया यह बात आपको समझ में आती है क्या यह समझ में आरे बहुत अच्छी बात है बहुत आसान भी है यह देखिए यहाँ बताईए अब देखो double bond कहा है रिंग के अंदर अगर double bond रिंग के अंदर इसका मतलब main chain यह है यह भाई साइड चेन है और साइड चेन में तीन कार्बन से बना हुआ साइड चेन क्या होगा मैं यहाँ पर अगर इसको लिखूँ एजस साइड चेन इसको क्या कहिएगा जी प्रोपाइल बोलोरे बालक प्रोपाइल इसके लिए प्रोपाइल सब्दी यूज होगा लेकिन इसके लिए क्या यूज होगा बताईए यहाँ नम्बरिंग करिए यह 1, यह 2, यह 3 नम्बरिंग आप हमेशा ऐसा करिए कभी कभी गलती से आप क्या करते हैं वन करने के बाद 2 यहाँ कर देते नहीं, हमेशा डबल बॉन को पुरा कवर करना है तो 1, 2 होते हुए 3 जाएंगे तो आप क्या लिखेंगे 3 पर प्रोपाइल है देखो 3 पर प्रोपाइल है फिर इसका नाम मेंचेन के रूप में बताईए क्या होगा साइक्लो प्रोप वन इन होगा साइक्लो प्रोप वन इन होगा देखो समझ में आया यह क्या है यह साइक्लो प्रोप वन इन है तीसरे पर क्या लगा है प्रोपाइल लगा है इतनी बाद समझ में आई हाँ, वन इन लिख लोगे अच्छा रहेगा नहीं लिखोगे तो समझ में आता है कि one ही होगा जहां नहीं लिखा जाता समझ में आता है कि one जरूर रहा होगा समझ में आया बात अरे ये हिसाब किताब समझ में आया है यस अब अगली चीज़ करेंगे चलिए ये question करिए AIEEE 2006 में पूछा गया question है करिए आपको वक्त मिलता है सिर्फ सिर्फ और सिर्फ 30 सेकंड जादा वक्त देना ठीक नहीं है इन पे चलो चलो बालकों बताओ क्या होगा चलो लग जाओ देखो बोलो भया क्या आएगा इसका बताना है ठीक है तो हमें क्या करना डबल बॉन्ड को नंबरिंग करनी तो ये 1, 2, 3 देखो अगर आप नंबरिंग इधर से करते तो यहाँ पर दूर पड़ता तो इसलिए हमने ऐसा किया 1, 2, 3, 4, 5, 6 अब 6 कारबन साइक्लिक है तो एक बात तो कनफर्म है कि ये साइक्लो हेक्ज तो लिखा जाएगा है ना और डबल बॉन्ड कहा है कारबन नंबर 1 पर तो हेक्ज 1 इन लिखने में कोई संदे है तो है ही नहीं बोलो भाया अच्छा अब देखो 3 पर ब्रोमो है 1 पर क्लोरो है 3 पर ब्रोमो है 3 पर ब्रोमो है 1 पर क्लोरो है साइकलो हेक्जवन एन है देखो कहीं मैच होता है क्या कौन सा सही है भईया सी ओप्सन सही नजर आ रहा है अच्छा जी चलो सी ओप्सन को हम सही मारते है बताओ भईया वेरी वेरी गोड बहुत अच्छी बात है आयूस पाटले अच्छा कर रहे हो यार अच्छा कर रहे हो अच्छा ड्रीम है सफल होगे ठीक है अच्छी बात है यह ना नहीं सवर्ड गलत है सी ऑफ्सन था ना चलो ठीक है ऑफ्सन समझ में आ गया सी होगा अच्छा समझ में आया question हुगा होना चाहिए आए यह बताए चलिए अब हमने द लिखना होगा जी, cyclopropane लिखना होगा, इसमें किसी को कोई संदे है, तो अभी बोल दो भाई, cyclopropane लेकिन हमें एक बात पता है, कि ये भाईया, OH को all लिखते हैं, तो numbering यहाँ 1, यहाँ 2, यहाँ 3 होगा, इधर चे जाएंगे, तो इसको numbering मिल जाएगी minimum number, और यहाँ सुर प्रोपेन वन ओल इससे तो ये निप्टा लेकिन अभी हमें ये बताना ये क्या है तो हम कहेंगे टू पर प्रोपाइल टू पर प्रोपाइल तो टू प्रोपाइल साइक्लो प्रोपेन वन ओल होगा BMW यहां कहा से आगया BMW जी अरे घुमा देंगे जी selection लेक्षन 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 रहिए यह मेरा दावा है जब मैं बोल चुका हूँ कि मैं घुमाऊंगा मुझे पता है उस दिन मुझे रहना पड़ेगा क्योंकि यह बात मैंने कई सारे बैचित में बोल रखा है तो मैं उस दिन का ड्राइबर हूँ भाई selection के दिन का मैं ड्राइबर हूँ मैंने fix कर रखा है खुद ही चलाऊंगा वो गाड़ी किसी को दी भी नहीं जाती चलो यह बताओ भाई यहाँ पर आप कहेंगे कि OH देखे साइड वाले में है तो नमबर यहाँ सुरू होगी 123 कर ले जाएंगे 1 cyclopropyl इसके बाद क्या होगा propane 1 all लिखो लिखो सब लोग लिखो क्या लिखेंगे लिख देता हूँ 1 cyclopropyl 1 cyclopropyl propane propane 1 all देखो यह वाली बात propane 1 all पे निपड़ गई और 1 per cyclopropyl है यह बात और निपड़ गई अच्छे से पोल के जरुवत नहीं होती है यार पोल नहीं जाता आपके पास होता क्या है यह YouTube वाला पोल इस तरीके से नहीं यह हमारे आयक वाला ही पोल यहां पर इस तरीके से लगाया जाता है ताकि आप जो लिखते हो उससे comment आता है उससे percentage गिनता है ठीक है आईए यह देखिए चलिए यह बताईए यहाँ पर पता है substituent से होगा देखो यहाँ पर भी तीन कारबन यह देखो इधर भी तीन कारबन लेकिन यहाँ पर अगर आम इसको main chain मानेंगे तो इसमें यह सारा एक substituent का काम करेगा तो यहाँ पर एक substituent है लेकिन यहाँ किनो अगर हम इसको main chain ले तो यह है one यह है two यह है three तो इस main chain पर chlorine और यह ये दोनों क्या है भाई ये और ये क्लॉरीन ये दो substituent है अगर नीचे वाले को मानते तो सिर्फ एक substituent आता लेकिन हमने इस बीच वाले को जब माना मतलब कि एसाइकलिक पार्ट को अपना main chain माना तो दो क्या आगए substituent आगए इसका मतलब हमने सही माना है नाम लिख पाएंगे क्या बोलो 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 क्या होगा यहाँ तीन कारबन के लिए आप क्या बोलते हैं तीन कारबन के लिए आप लिखेंगे कि भईया यहाँ पर प्रोपेन आएगा यह देखें क्या आएगा प्रोपेन प्रोपेन डारेक्ट पूरा लिखना पड़े यह प्रोपेन वन पर क्लोरो और वन पर साइक्लो प्रोपाईल तो क्या लिखा जाएगा वन अच्छा बताओ क्लोरो पहले लिखा जाएगा या साइक्लो प्रोपाईल लिखा जाएगा कौन बता पाएगा सर आपने लिख दिया तो खुदी पता चल रहा है देखो साइकलो में क्या है CY है लेकिन यहाँ CH है इसलिए इसको आगे लिखा गया इसको बाद में लिखा गया कितने लोगों को ये बात समझ में आ रही है खोपड़ी तक ये बात उतर रही है बताइए भीया अरे बोल रहे नालायक भीया क्या होगा वन क्लोरो वन पर क्लोरो वन पर ये साइकलो प्रोपाइल और ये पूरा का पूरा प्रोपेन ये खेल साइद समझ में आ रहा होगा कुछ नया नाटक नोटंकी तो नहीं है है ना आई अगला करते हैं ये बताईए इसमें इसमें देखोगे तो देखो ये वाला जो है ये वाला जो है इसमें कितना है तीन कारबन ये साइकलिक में भी तीन कारबन लेकिन अगर तुम साइकलिकों में इंचेन बनाते हो तो फाइदा ये होने वाला है तुम्हें कि यहा alphabetical order में chloro है ये प्रोपाइल है तो इसलिए जहां से शुरुबात कर रहे हैं समझ में आया की नहीं आया सर हमें क्या पता अरे हे नालाएक वन पर क्लोरो है अगर हम कहें टू पर प्रोपाइल है तो ये ठीक है हम वन प्रोपाइल नहीं कह सकते न क्यों क्योंकि alphabetical order के हिसाब से minimum number देना पड़ेगा जी जहां पर क्लोरो रहेगा समझ में बात आई है क्या अब लिख ले जाएंगे क्या बोलिएगा वन क्लोरो टू प्रोपाइल साइक्लो प्रोपेन बस यही है बोलो भया मामला ठीक है क्या यस आईए ये question attempt करिए चलिए चलिए नाटक नोटंकियों से बाहर आईए क्रिपया selection के लिए काम करिए आईए बताईए इसका result आप बताईए मैं तब तक आपके लिए 45 second नहीं देने लाए के भाई 30 second का एक सवाल आपके सामने रख रहा हूँ चलिए बताईए पता नहीं कहां गायब हो गया है चलो आओ इनका नाम लिखना है तो देखो अब एक बास समझ में आती नंबरिंग करनी है ठीक है तो हम क्या करेंगे जी अलफा वेटिकल ओडर देखें क्या देखें बताओ लोवेट सेट औफ लोकेंड देखें तो आप कहेंगे यही देखिए सायर लोवेट सेट औफ लोकेंड आगे आता है अलफा बेटिकल के तो ये 1, ये 2, ये 3, ये 4, ये 5, ये 6 साइक्लो हेक्जेन का मामला समझ आता है लेकिन 1 पर क्या है 2 CS3 ग्रुप है आईए ये question J-Advance 2017 में आया हुआ था इसको आप attempt करेंगे इसके लिए मैं आपको 45 सकंड दे रहा हूँ इसके लिए मैं आपको 45 सकंड दे रहा हूँ चलिए मैं आपको साथ-साथ कुछ यहां पर लिखके बताऊंगा क्योंकि कुछ बातें आपको अभी पता नहीं हूँ बस मैं आपको यह बताना चाहता हूँ कि अगर बेंजीन की खोपड़ी पर CS3 लगा दिया जाए तो इसको टॉलवीन कहते है बस इस information से काम बन जाएगा बेंजीन की खोपड़ी पर अगर लगा दिया जाए CS3 तो हम इसको कहते हैं टॉलवीन बताईए बताईए चलिए सब के सब लोग बताएंगे रे बबाबा क्या बोला है मैंने इज स्लैस है भाई या दो लोग सही भी हो सकते है एक भी सही हो सकता है ये जेईद एडवांस 2017 का क्वेश्चन है इसको टॉलवीन कहते हैं इस बात को मानते हुए आप सौल्व करिएगा ठीक है आईए अब देखते हैं देखो यहाँ पर देखें तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं ये बेंजीन है इसमें कोई दिक्कत तो किसी को मैंने जान मुझकर इसको लिखा है ताकि आपको मैं यह तो रहा बेंजीन बेंजीन में क्लोरीन है तो क्लोरो ये रहा मिथाईल तो क्लोरो को आप प्रफरेंज देंगे तो यह नंबर वन ये टू ये थ्री ये फोर ये फाइफ ये सिक्स मतलब फोर पर मिथाईल वन पर क्लोरो तो देखो है कहीं वन क्लोरो फोर मिथाईल बेंजीन सी आप्सन तो सही है कोई दिक्कत नहीं है बात सही है तुमारी सी आप्सन सही है लेकिन इसके साथ-साथ एक आप्सन और सही आ रहा है पता है कौन सा बोलो भही आपता है कौन सा टॉलीएन वाला कैसे वो देख लो ये है टॉलीएन जब वो कहते हैं टॉल्वीन तो इसका मतलब है बेंजीन की खोपड़ी पर लगा हुआ CS3 इतने को तो टॉल्वीन कहते है इतने को टॉलिएन कहते हैं क्या? इतने को तो टॉल्वेन कहते हैं अब देख sharply compromise कि तॉल्वेन पर यह किनारे इसके रिस्पेक्ट में चौथे नंबर पर क्लॉरीन है इसके रिस्पेक्ट में चौथे नंबर पर क्लॉरीन है तो यह 4 क्लोरो टॉल्वेन आएगा means that B & C आप्सें आएगा मैं अब ये देखूंगा कि B और C दोनों कितना आ रहा है मैंने B सेलेक्ट किया B और C मिला करके ये हो गया है कितना हो गया जी पचास और ये कितना है ठीक है फिर ठीक है इजद बज़ गई है इजद बज़ गई है जी समझ में आया क्या ये जेई एडवांद 2017 का कोश्चन है अभी मज़ा आ रहा है आनंद की अनुभोती हो रही होगी जहां तक मैं समझ रहा हूँ अब आते हैं भईया सारा रूल वूल खतम अब भईया जी बहुत बेसिक सा प्रेक्टिस है आउ करते हैं आपने बहुत सारा कर भी लिया है ठीक है आएए देखते हैं क्या है भईया फंक्शनल ग्रूप जो OH होगी ये अल्कोहल का फंक्शनल ग्रूप क्या होता है अब भईया तोड़ा स्पीड में चल सकते हैं कि अब हम सिर्फ प्रेक्टिस पर हैं ठीक है सफिक्स की बात करें तो ALL लिखते हैं प्रफिक्स की बात करें तो हाइड्रॉक्सी लिखते हैं प्रफिक्स की बात करें तो हाइड्रॉक्सी लिखते हैं ठीक है अब हमें इसका नाम बताइए एक ही carbon है तो क्या मैं इसका नाम methanol नहीं लिख सकता अरे हा सर लिख सकते हैं अगली चीज़ देखिए यहाँ पर एक carbon है यहाँ पर दूसरा carbon है ठीक है दो carbon के लिए हम क्या लिखते हैं एथ मैं speed थोड़ा पकड़ इसलिए रहा हूं क्योंकि अब यह सारी बाते हो चुकी है हम इसको कहेंगे एथेन लिखो क्योंकि दो carbon के लिए एथ और दोनो carbon में कोई double triple bond नहीं है single bond इसलिए एथेन one पर all present है तो लिख दीजिए एथेन one all या इसको simply इथेनॉल कहते हैं इसको simply क्या कहते हैं इथेनॉल कहते हैं अरे बोल रहे भाईया समझ में आया क्या आईए अगला देखते हैं बोलो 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 अगला क्या है भाईया इसका नाम बताओ चलो चलो इसका नाम बताओ one two three तीन carbon की एक chain है तो इसके लिए हमने सुना था कि प्रोप लिखते हैं और यहाँ पर सब के बीच में single bond है इसलिए प्रोपेन लिखते हैं और one पर oh है तो one पर all लिखते हैं तो यह हो जाता है प्रोपेन one all यह क्या हो जाता है प्रोपेन one all हो जाता है प्रोपेन लिख ले जाओगे नहीं नहीं अब आपको बताना पड़ेगा कि प्रोपेन का 1 यहां रहेगा होता क्या है न कि अगर आप मालो को टू लिख दे तो समझना यहां पर आ जाएगा वो ओएच आई अगला बताई चलिए यह वाला क्या है यह प्रोपेन 2 ओल है यह आसान है 1,2,3 तो इसको क्या कहेंगे प्रोपेन के कारबन नमबर 2 पर ओएच है तो यह प्रोपेन 2 ओल है लेकिन यहां बताईए यहां की नंबरिंग करें तो यह 1 है यह 2 है यह 3 है तो 3 कारबन के लिए तो हमने लिखना तब यह प्रोप और 3 कारबन में सारा सिंगल बॉन्ड है तो लिखेंगे प्रोपेन लेकिन 2 पर क्या है तो हो जाएगा 2 all और बताओ कुछ बच गया क्या यह 2 2 पर CS3 2 पर CS3 मतलब 2 पर मिथाइल है चालो एक भार देख लें एक भार देख लें बइया कितने लोग सही बता रही है एक बार देख लें कितने लोग सही बता रही है सायना टू पर मिथाईल है और ये प्रोपेंट टू आल है एक बालक पूछ रहा है कि सर्फ दो स्लाइड पीछे वाला क्वेशन बता दीजिए ये वाला ये वाला कह रहे हो चलो confusion नहीं होना चीजिए बहुत important चीज़ है ये आएगा paper में दुबार आएगे वी बता रहा हूँ देखो होता क्या है आपको numbering ऐसे करनी होती है जिससे lowest set of locant तयार हो पहले कोसिस कर अलफा बेटिकल ओडर जब lowest set of locant सेम होते हैं तब देखे जाते हैं तो पहले set of locant बनाईए अगर आपने numbering यहां करी है वन तो इसका बनेगा वन लेकिन दो सी अस्त्री है तो इसलिए वन वन दो बार लिखना पड़ेगा और टू पर इथाईल लिखना पड़ेगा तो यह है set of locant अगर आप यहां वन करते ते देखो रहे बालक शायद यही confusion होगा क्योंकि मैंने अलग से बनाके नहीं बताया है है ना यह देखेगा अगर मैं numbering यहां से करता तो यह बना तक 2,3,4,5,6 इसके लिए तो set of locant यह आता इसके लिए set of locant यह है देखो यहां 1 एक बार 2 दो बार है क्योंकि दो बार सफ्टू 20 आया इन दोनों को compare करो पह यह कम है यह जादा है इसका मतलब यह acceptable नहीं है यह गलत है यह सही है I hope आप सभी को आनंद की अनुभूती हुई हो कोई दिक्कत कोई परेशानी कोई समस्या ना आई हो चलो अब अगर बात करें इनका बताओ चलो कौन बताएगा आसान है यह भी कौनों है जो जो बता बोलो यहां कारबन नंबर 1 ले लिजिए यहां कारबन नंबर 2 यहां पर ले लिजिए कारबन नंबर 3 तीन कारबन की चेन के लिए आप लिखेंगे प्रोप तीनों कारबन में कोई डबल ट्रिपल का खेला नहीं तो प्रोपेन और तीन बार ओच है तो इसके लिए क्या लि लिखेंगे 1, 2, 3, try all देखो सही लिख रहे हैं प्रोपेन 1, 2, 3, try all प्रोपेन 1, 2, 3, try all बहुत सही लिख रहे हैं अलफाबेटिकल ओडर ओलवेज्च सेट अफ लोकेंट के बाद आता है अरे सबसे लास्ट में अलफाबेटिकल ओडर देखना होता है यार कुछ लोग तो प तीछे पढ़ गए है अल्भावेटिकल ओडर के अरे नहीं पढ़ना है बालक समझना है ठीक है यहां देखो यह देखो इसमें देखें तो ओए जहां जुड़ा है वो कारबन नंबर वन क्योंकि फंक्शनल ग्रुप जहां जुड़ा होता है उसको मिनिमम नंबर प्रोवाइ पेंटेन साइकलो पेंटेन लेकिन लास्ट में आप क्या करेंगे जी पेंटेन के बाद वन पर ओएच वन पर ओल होगा और टू पर मेथाईल टू मेथाईल होगा अरे बोलो रहे भाई टू मेथाईल साइकलो पेंटेन वन ओल होगा समझ में आया क्या समझ में आया क्या भ जे ये डवांस के जितने question थे मैं कराता जा रहा हूं extra की चक्कर में मत पढ़िये जितना बता रहा हूं वो इसी मिसे paper बनने वाला है और जब आप paper देखे आएंगे तो देखेगा मैं बताऊंगा यहीं पर आके है ना तो ये 1 है ये 2 है ये 3 है ये 4 है इसा ये 5 है सुनना ध्यान से हमने double bond को preference नहीं दी किसको दी OR को क्यों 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 है एक principal functional group है अब आप नाम करन खुद करेंगे आप इस योग्य हो चुके हैं ठीक है आए ये जेखते हैं ये देखो क्या है ये pH क्या होता किसी को पता है pH का मतलब है Phenyl pH का मतलब है Phenyl जो हम कह रहेते हैं कि Benzene जब एज़ Subtutumant कहीं आइड हो जाता है तो उसको Phenyl कहते हैं Numbering करिएगा ये है 1, ये है 2 ये है 3, ये है 4 क्या बोलेंगे? आप बोलेंगे 2 पर Phenyl है बोलो बोलो अरे बोलो भईया क्या होगा 2 पर Phenyl 2 पर Phenyl है 4 कार्बन के लिए ब्यूट है लेकिन 3 कार्बन पर तीसरे कार्बन पर डबल बॉन्ड है तो ये आ जाएगा और इसके बाद 1 पर आल है देखो समझ में आया क्या भई? कितनों को समझ में आया भई? कुछ लोगों ने सही लिखा है ये एक ने गलत लिख दिया हाइड्रोक्सी कैसे आ सकता है? हे बालक इधर आओ दिमाग लेकिया हो चलो चलो दिमाग आया हाथे लीप रखना दिमाग अपना हाथे लीप एक ता कि करीब रहे concept नालायक कहीं के इधर आई हो फैनाईल तो सफिटुटुवेंट ही है तभी तो पीएच लिखा गया है तो टू पर फैनाईल वन पर ओएच है तो यार ओएच को तो तुम सफिक्स में लिख रहे हो नालायक तो ओल लिखोगे ना? हाँ समझे जैज वाला की भईया समझ में आया? चलिए वाया कुछ लोग क्वेशन डिमांड करते रहते हैं कहता हूँ सब लेके आया हूँ चलो करो बताओ जी कौन सा आएगा देते हैं हम आपको 30 सेकंड चलिए 30 सेकंड का नजराना उतारिये यहाँ पे अपनी खोपड़ी, अपनी दिमाग, अपनी बुद्धी को लगाईए बताईए इसमें से कौन सा सही होगा जी नंबरिंग कहिए तो थोड़ा सेट कर दें बताओ क्या होगा सर जहाँ ओच है उसके कारबन को मिनिमम नंबर दे देते तो मज़ा आता आनंद की अनुभूती होती तो चलिए हम कहेंगे जी यह वन है अब देखे पीछे जाने के बजाए आप लोवर नंबर दिलवाना है तो यह धर आईगी थ्री, फोर, फाइव, सिक्स अब आपको पता कि साइक्लो हेग्जेन तो लिखना ही पड़ेगा साइक्लो हेग्जेन के वन पर आल है तो हेग्जेनॉल है वन साइक्लो हेग्जेनॉल ये भी चलेगा देखो कभी-कभी वन आगे लिख देते हैं जो all यहां है वो one आगे भी लिख दिया जा सकता है ध्यान रखना उसका भी same ही मतलब होता है 3 पर क्या CS3 CS3 C option तो मुझे सही लग रहा है बाकी चैट भी यही बात कह रही है इसका मतलब है कहानी ठीक जा रहा है अरे बोलो रे बालक क्या होगा यहां पे क्या होगा यहां पे यह सी वाले की बात करूँ तो सी वाला ही मुझे सही नजर आया आप भी 70% लोगों ने सही किया है यहाँ पर रोनक दईया यूजी साहब ने सबसे ज़्यदा सहीब बताया है देखिए अगर मैं गलत प्रोननसियेशन कर दूँ तो माफ करिएगा जी पार्थ पोटे जी इसके बाद आते हैं यस्ट गुप्ता ये सब लोग आ रहे हैं बहुत अच्छी बात है मुभारख बाद चलिए आगे बढ़ते हैं ठेका जी आईए अगला देखते हैं आओ भाई कहां चले गए हाँ एमाइंस पर चर्चा होगी एमाइंस की अगर मैं बात करूँ तो इसको जनरली एनेच्टू गुरूप करके लिखते हैं आईए यहां देखते हैं इसको suffix के तौर पर तो amine कहते हैं लेकिन prefix के तौर पर इसको amino कहते हैं क्या हम कहते हैं कमीनो नहीं जी amino कहते हैं तो ध्यान रखेगा amine और ये क्या रहेगा amino रहेगा ठीक है ओके अब ज्यादा नहीं बचा है अब जादा नहीं बचा है, थोड़ा ही बचा है, जादा नहीं बचा है, अब जादा वदा का कोई चांस लग नहीं रहा है क्योंकि कान भर का काम हो चुका है, काम भर का काम हो चुका है आपके, मैं नाम नहीं पढ़ पाया होंगा, यह खांसरा बहुत मारूंगा, अब जो भ ग्रुप है तो ये 1 और ये 2 दो कार्बन की दुनिया के लिए हमने इथेन सीखा है कोई दुखदर्द परिशानी तो होगी नहीं अच्छा इथेन 1 एमाइन या इथना माइन अभी लिखा जा सकता है क्योंकि दो ही कार्बन और दो कार्बन में से किसी भी एक कार्बन पर आप एनस्टू लगा दो इतना माइन ही बोला जाएगा अरे बोलो रे भाई बोलो रे भाई या बाट ठीक है क्या अगला बताईए यह देखो यह भैयाद यहाँ गलती कर बैठते हुआ यह सुनना नाइट्रोजन जहाँ पे बड़े कार्बन की चेन देखता है उसका मन ललचाता है कि इसको मैंचेन नापड़ेगा तो नाइट्रोजन जहाँ connected है उसके कार्बन को one और यह धर दूग, इधर देखो यह कही carbon था, इधर दो, इसलिए दो carbon वाले को बढ़ा chain, main chain मानते हुए, उसको हमने h लिख दिया है, क्या लिख दिया जी, हमने इसको क्या लिख दिया है, h लिख दिया है, e-t-h, बल्कि ए धेन लिख देते हैं, क्योंकि इनके बीच में कोई डबल या ट्रिपल तो नहीं है तो देखो हमने लिख दिया इसको एथेन कोई दिक्कत की बाद तो नहीं है अच्छा एथेन के बाद हम कहेंगे एमाईन लगा लो क्योंकि हमें पता है कि एथेन कारबन नमबर वन पर क्या जुड़ा हुआ है एमाईन जुड़ा है चाहो तो यहाँ पर वन लिखी दो चलो कन्फ्यूजन तो नहीं है कई लोग पीछे बढ़ जाद है सवार आपने वान ही नहीं लिखा गंदे आदमी हो आप सही है क्या इथेन वन अमाईन अब सुनो अब हमें ये बताना है कि नाइट्रोजन पर सियस्थ्री लगा है अब इसको कैसे बताएंगे तो हम लिखेंगे कि देखो भईया नाइट्रोजन पर मिथाईल गुरुप है nitrogen per methyl group है ये बताएंगे कैसे बताने का तरीका है N-methyl nitrogen per methyl है और इसके बाद ये पूरा हिस्सा क्या कहलाता है इसका रिष्टा कहलाता है ethane 1-amine ethane 1-amine इतना part है यहां से लिकर यहां तक लेकिन nitrogen per CS3 है methyl है इसलिए ये हो जाए समझे अगला करिए यहां देखे कितनों की बुद्धी काम करती है पताइए इनमें से कोई सा एक को मेंचेन मानना पड़ेगा तो चलो यह मेंचेन मान लिता हूँ अब यार अब अब्वेस सी बात भले एक कारवन क्या कर सकते हैं अब यह मेंचेन है लेकिन यह भाई साब लोग तो साइड हैं यह साइड चेन है मेंचेन में एक ही कारवन है तो मुझे तो मीथेन लिखने में कोई संदेह नजर नहीं आ रहा है हम क्या लिख देंगे मिथना माईन लिख देंगे मिथेन एमाईन मिथेन एमाईन मतलब इतने को हमने लिख दिया है अरे सुनो रे बालक इतने क हमने लिख दिया है मिठना माइन का मतलब ये होता है लेकिन अभी बात जो बची है अरे वो ये है अरे सुनो भाई खोपड़ी लाओ इस नाइट्रोजन पर दो सियस्त्री है मतलब N-N नाइट्रोजन पर दो डाई मिठाइल जुडा हुआ है N-N-Dimethyl Mithnamine इसका पूरा नाम होगा बोलो भई आतक की बात समझ में आई ये बातें समझ में आई क्या कि nitrogen पर 2 Mithyl और ये पूरे का नाम है Mithnamine क्योंकि एक carbon ही इसके अंदर आता है समझ में आता है क्या चलो अगला बताओ अगर आता है तो इसका नाम बताओ इसको बड़ा असान है जी NH2 एक functional group है उसके carbon को minimum number देना है तो 2 ही possible है minimum अब यहाँ से सुरू थोड़ी कर सकते हैं एक किनारे से करना होता है नाम आप खुद लिखेंगे सेम कहानी यहाँ पर double bond और NH2 में आपको NH2 को preference देना है तो नाम करन आप खुद लिखेंगे चलिए पहले वाले का नाम और दूसरे वाले का नाम लिखेंगे पहले वाले का नाम कैसे लिखेंगे तीन carbon की chain के लिए तो आज तक आपने क्या लिखा है propane लिखा है इसमें कोई संदे है तो ही नहीं propane लेकिन 2 पर अबकी बार amine है तो propane to amine ये हो जाएगा समझे यहाँ पर क्या बोलेंगे बोलो बोलो यहाँ पर आप कहेंगे तीन carbon में आप लिखिए prop अच्छा प्रोप के बाद 2 पर क्या लिखिए in 1 पर क्या लिखिए amine कितने लोगों ने सही बताया था बोल मेरे भाई बाट ठीक ठाक लग रही है क्या खोपड़ियों तक सीधी सीधी बात land होती है क्या अरे बोल रहे बालक ओ मेरे बालक बाट ठीक लग रहा है यह चलो बताओ अगर ठीक लग रहा है चलो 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 अब हमें खेल क्या दिख रहा है NH2 and OH अब भाईया हमें पता करना पड़ेगा junior कौन, senior कौन junior कौन alcohol junior senior कौन alcohol alcohol obviously senior है भाई पीने के बाद आदमी एकदम ही कहा पहुँच जाता है खोपड़ी उसकी उपर हो जाती तो यहां से numbering करिए क्योंकि असली functional group यही functional group आपको क्या बताता है कि मैं तुम्हें all बनाऊंगा ठीक जी, तो यह one यह two यह three four, five, six six वाला यह जो जो जोड़ा है यह हमें amino नाम का amino नाम का prefix देदेगा क्या देगा prefix अब नाम आपको खुद लिखना पड़ेगा दुबारा बता दू, कोई repeat कर रहा है तो सुनिएगा OH और NH2 के जब हम seniority order पड़ रहे थे तो OH उपर आता है NH2 सबसे last में आता है 12 नंबर पर 12 नंबर पर यह आता है तो जो functional group है वो आपको क्या देता है suffix जो junior है वो आपको देता है prefix junior हो गया मतलब six amino और इसके बाद है कि hexane one all जिसने यह बताया हो इसको मुबारक बात दीजिए अपनी पीट को थोड़ा सा इस तरीके से थपतपाते चलिए क्या करना है पीट को इस तरीके थपतपाते चलना है क्यूकि हम तो आप तक पहुँच नहीं पाएंगी कैमरे से बारहाँ जाता नहीं है ऐसा साइध होता है जाता है गया साइध नहीं जाता है तो याप एक काम करो ऐसी काम क्या करो चोटें बहने बड़ी बहने हुआ थ्टा ऐसे हो कि बताना हूँ कि मैं पढ़ता लिखता रहता हूँ तो मैं को सुना दिया करो जो कहरे हैं sorry कि ऍहां की चुना कर रिखो तो बुला करके से सुला जितनी बहने हैं वो लिया काूं त्य कि समझ गई अब ऐसा कि कि दोनों भाई भैनी मेरी क्लास में पढ़ रहे हूँ एक साथ ही तब दिक्कत हो जाएं कोई नहीं तब एक दूजरी की थब तब आदो पीट को एक जी अरे मामला ठीक है क्या ओके नितिन राजपूत क्या नाम था जी निकल राजपूत निकल राजपूत ले लिया आपका अगला है थायॉल थायॉल का मतलब भाईया इसमें ज्यादा वक्त देनी जरूत नहीं बहुत जादा यहां से आनाए वाला भी नहीं होता यह है क्या थायॉल यह मरकेप्टो लिखते हैं मरकेप्टो is the prefix ठीक है आए देख लेते हैं यहां पर एक कारबन है तो हमें लिखना चाहिए मिधेन थायॉल मिधेन पुरा ई लिख दीजिये थायॉल methane thiol clear है यह क्या है methane thiol ठीक अगला देखिए यहाँ OH और SH में हमें पता है कि यह principal functional group है principal functional group कहता है कि तुम्हें suffix बनाना है all लिखना है लेकिन SH क्या है SH तो junior है OH के सामने OH preference order में आगे है superiority order में आगे है SH पीछे आता है तो इस मामले में हम कहेंगे कि यह भाई साब है junior functional group junior functional group के लिए mar capto लिखा जाता है क्या लिखा जाता है mar capto लिखा जाता है mar capto लिखा जाता है अब इसका नामकरण आप खुद कर लें third वाले को third कहां दूसरा है यार very good किसी ने नाम बहुत सही बताया है उसी का छाप लेता हम भया उन्होंने का यहाँ one करिये sir यहाँ two यहाँ three तो क्या हो जाएगा two mar capto two mar capto इसके बाद propane one all two mar capto propane one all अरे बोल न जी अरे बोल न जी सही है ना आई यह ketone की बात करते हैं जो paper में आता है इसके just बाद इसका एक previous year question करवा दिया जाए ketone में क्या होगा c double bond o group होगा और उसके दोनों तरफ इधर और इधर दोनों तरफ कारबन होंगे अगर मैं suffix की बात करूँ तो suffix तो ketone का own आता है prefix की बात करूँ तो oxo आता है क्या oxo आता है या keto बोल सकते हैं साथ में keto भी सब्दी use होता है या oxo आता है ठीक है आई ये use करते हैं पढ़ते हैं समझते हैं यह देखो यहाँ पर आपको पता कि को one नहीं देना है यह concept बिरादरी के हैं पापा वारी बिरादरी के हैं तो यहाँ पर two यहाँ पर three अब तीन कारबन के लिए तो हमने हर बार प्रोपेन लिखा है कोई दिक्कत तो है नहीं तो प्रोपेन के बाद two पर own लिखने में कोई संदे होगा ही नहीं तो प्रोपेन two own हो जाएगा बोला रहे भईया बाद ठीक है क्या बोलो भईया यहाँ तक की बात समझ में आ रही है आईए देखते हैं अगला देखते हैं अगला देखते हैं भईया यहाँ पर बताये नामकरन कैसे किया जाए आप कहेंगे यह जो कार्बन है उसको कार्बन नमबर वन अब इधर two मत करना इधर two करने का फायदा होगा कि two में थाइल लिख देंगे lower number रहेगा कम number रहेगा यहाँ पर three यहाँ पर four यहाँ पर five यहाँ पर सिख चलो बताओ अरे सो तो नहीं रहे हो अभी पताओ भया क्या आएगा चलो चलो अरे क्या प्यार माटरा भाई कुछ नहीं मिलेगा जिस email id को तु लिख रहा है एंजल समझ के वो एंजला है वो जल जला कर देगा पुरा पढ़ लिख ले काम की बाद समझ नहीं आ रही तुझे यहाँ पर क्या होगा च्छै कारबन साइक्लिक है तो हमें साइक्लो हेक्जेन साइक्लो हेक्जेन लिख देना चाहिए वन पर ओन लिख देना चाहिए वन पर ओन लिख देना चाहिए 2 पर CS3 है तो 2 पर methyl लिख देना चाहिए 2 पर methyl लिख देना चाहिए समझ में आया क्या यहां तक की बात समझ नहीं 2 पर methyl इसके बाद क्या आता है cyclohexene 1-0 अरे समझा रे हाँ very good अब यह बताईए इता बहुते आसान है मैं नहीं बताने वाला है हाई मन नहीं हो रहा इतना असान है 1-2-3-4-5-6 अब लिखी ले जाओगे ठीक है चलिए मैं आगे बढ़ जाता हूँ I hope हाँ वो एंजला होगा भाई बता रहा हूँ मैं तुम तुम्हें लगता है क्योंकि हमारे समय में जब हम लोग ग्रेजुवेशन में थे तो तब फेस्बूक जादा चलता था भी फेस्बूक अच्छा चलता नहीं तब फेस्बूक पर किसी की पूरे प्रोफाइल को लोग डाल करके रोज रोज एक एक अप्लोड करतें मतलब ऐसे कि एक अप्लोड किया ताकि लगे कि यह कोई एंजल ही और एंजला बनके अपने ही क्लास के लड़के को बेकूप बना रहे होते थे लोग समझ रहे हो चलो अगला देखते हैं कार्बॉक्सलीक एसड की बात करें तो कार्बॉक्सलीक एसड में लिखा जाता है सी डबल उवेच ग्रुप सफिक्स की बात करें यहाँ पर तो देखो भईया यहाँ पर क्या आता है ओएक एसड यूज वैसे करके मैं बता भी चुका हूँ ओएक एसड बोलते हैं और प्रफिक्स में कार्बॉक्सी बोलते हैं में तो भी ओएक एसड से काम बनने वाला है वो देखो एक ही कारबन है नमबर यहीं करनी पड़ेगी मतलब क्या हो जाएगा जी मीथे नोइक एसिड क्या बोलो भया बात सही लिख रहा हूं क्या मीथे नोइक एसिड सही है एक ही कारबन है तो ओएक एसिड लगाना था मीथे नोइक एसिड हो जाएगा थैंक यू जी थैंक यू नाम मैं आपका पढ़नी पढ़ा जो भी लिख रहे थे अच्छा लिख रहे थे धन्यवाद आए देखते हैं यहाँ पर देखो भाई यहाँ की अगर मैं बात करूँ तो numbering में 1, 2 2 carbon हो गया तो भाईया जी क्या हो जाएगा 2 carbon के लिए ethenoic acid ठेक है अच्छा यह काम की बात है भाईया यह सारी काम की बात है आगे हम कुछ ऐसा पढ़ने वाले हैं जिस पर आप सभी को गौर फर्माना है आगे वाली चीज़ें आपको परिशान करेंगी इसलिए मैं कहूंगा अब से लेकर के थोड़ी दिर next आदे गंटे serious हो जाएए चैप्टर भी खतम है और आपके काम की सबसे ज़्यादा बात यहीं पर होने वाली है मैं जान बुझकर यहां से बोल रहा हूँ इसके पहले सब कुछ आसान था देखिएगा यहां पे numbering करना शुरू किया तो यहां आप 1, यहां पर 2, यहां पर 3, और यहां पर 4 चार कार्बन के खेल में हमने लिखा कि यह क्या होगा यह butane होगा यह butane होगा चार कार्बन के खेल में butane और 1 और 4 पोजीशन पर जो c où h group present हैं उनके कार्बन को नंबर दिया जा रहा है 1 और 4 मतलब कार्बन को गिना जा रहा है तो हम उस समय OIC ACID लिख देंगे तो हम कहेंगे कि 1,4 डाई मतलब 2 बार OIC ACID है वहाँ पर 2 बार OIC ACID है कृपया ध्यान दें इन बातों को क्या लिखा गया है लिखा गया इसका नाम होगा ब्यूटेन 1,4 डाई OIC ACID मुझे लगता है वहाँ पर भी है तो थोड़ा सा इसके उपर आ जाएगा उससे बजाए हम नीचे लिख देंगे हम लिखेंगे यहाँ पर क्या होगा डाई OIC ACID ठीक अब आता है यहाँ खेल चलिए बताईए यहाँ बताईए very good बहुत सही लिख रहे हैं जी हर्स जी सही लिख रहे हैं और GW नंदन धुरूव पता नहीं क्यों हस रहा है उसको अलग ही मजा रहा है एक नालायक O.P मेरा नाम भी खराब कर रहा है O.P इंसान यूट्यूब करके है वो तो पता नहीं मोए मोए करा पड़ा हुआ है अब गधे आदमी हो यार आओ सबसे important बात करते हैं जो paper में आएगा सबसे ज़्यादा important यही लाईने होंगी जो अब पढ़ने वाले हो तुम अब तक जो पढ़ा है सब फालतू था क्या सर नहीं जाई इस सब काम का है C.W.O.H. के इस carbon को carbon number 1 इधर 2, इधर 3, इधर 4 दे दीजिए अच्छा अब 4 पर यह सब main chain में हो गए तो यह भाई साब कौन है जी यह तो benzene है substituent phenyl हो जाएगा समझ में आया क्या क्या हो जाएगा phenyl हाँ very good किसी ने नाम लिखा 4 benzene नहीं बोलते भाईया benzene जब हो तो उसको phenyl लिख दिया जाए substituent क्या हो क्योंकि इसको गिना नहीं जा सकता इसके number हम नहीं कर रहें अंदर जब अंदर numbering करेंगे तब benzene वगरा लिखते है बाहर कर रहे हैं 4 carbon के लिए हमने लिखना सीखा था 4 carbon के लिए butane butane बलकि direct लिख दो butane oic acid butane oic acid butane oic acid इतना होगा butane oic acid लेकिन carbon number 4 पर phenyl है तो 4 phenyl लिखने में कोई दर्द परिशानी समस्या थोड़ी है बोलो भईया एकदम सही बात है अगले चीज़ सुनिए यहां बताए चलिए चलिए चलो भईया यहां पर आप कहेंगे यह carbon number 1 और यह 2 अब बताए इसका क्या नाम है बस इसका नाम बता दीजे यह काम बन चुका है 1 और 2 दो carbon के लिए तो हमने जीवन में इथेनोईक जैसे सब्द को इजाद किया था कि यह होगा इथेनोईक एसड लेकिन इस इथेनोईक एसड में 2 पर क्या लगगा यह कौन अब यह साइक्लो हेक्जाईल 2 पर साइक्लो हेक्जेन है तो इसको क्या लिखेंगे साइक्लो हेक्जाईल यह सब पेपर में ज़्यादा पूछा जाता है साइक्लो हेक्जाईल 2 पर साइक्लो हेक्जाईल और इथेनोईक एसड है कहानी ठीक लग रही है क्या यासर एकदम सही है मजा चा आ रहा है आई अगला देखते हैं ये बताइए अब की बार देखो ध्यान से सुनो अब की बार का खेल एकदम ही अलग है अब की बार रिंग से direct जुड़ा है क्या बात कर रहे हैं रिंग से direct जुड़ा है लेकिन यहां देखो कार्बॉक्सलिक एसिड सफिक्स एक यूज होता that is कार्बॉक्सलिक एसिड कार्बॉक्सलिक एसिड ये सफिक्स तब ही यूज होता है जब रिंग से डारेक्ट ये जुड़ा हुआ हो देखो ये जो ग्रुप है वो रिंग से डारेक्ट कनेक्टड है तो इसके लिए लिखेंगे carboxylic acid और इसको लिखेंगे main chain की तरह इसको main chain की तरह लिखेंगे भाई इसको लिखेंगे cyclohexane इसको लिखेंगे cyclohexane इसको लिखेंगे अब क्या होता है जब ring से direct connected हो दोनों का नाम अलग अलग एक साथ लिख दीजी बोल रहे मेरे भाई crazy experiment सा आप यहां पर देखो पढ़ाई कर लो यह क्या है cyclohexane और यह है carboxylic acid क्या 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 बोल रहे हैं सर आप carboxylic acid देखो द्यान से यहां पर गलती से oic acid का नाटक नहीं करना है जी ring से जब direct connected हो ring से यह direct connected नहीं बीच में कारब बने जब direct connected होगा तो इसका नाम पढ़िए cyc carboxylic acid ऐसा इसलिए करना पड़ता है कि इस carbon की counting अब possible नहीं रही वन के बाद इसको गिन नहीं सकते ना जी इसलिए इसको ऐसा लिखते है cyclohexane carboxylic acid यह एक तरीका है जी समझे यह बहुत काम की बात थी जो अभी आपने सीखी है चलिए अगर आपने पढ़ा लिखा ढंग से है तो यह question करने में आपको वक्त नहीं लगना चाहिए चलिए आपको दे रहा हूं सिर्फ देख लो देख लो इस question को जल्दी से देख लो नामकरण करना है अरे बोलो रे ओ बालक इसका क्या करना हूं 30 second दे रहा हूं देखता हूं कितने लोग कर पाते हैं चलो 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 आईसोमेरिजम नहीं भाई आईसोमेरिजम एक बहुत बड़ा चैप्टर है उसको एक साथ करवाया जाता है आईउपेसी अलग है आईसोमेरिजम एक पूरा बहुत बड़ा चैप्टर हो पूरा एक साथ करके सीखना पड़ेगा और सबसे कठिन काम है आईसोमेरिजम को सम प्रजेंट होंगे, मैं दावे के साथ कह रहा हूँ कि वो सबसे अच्छे आईसो मेरजन जानने वालों में से होंगे ठेक है, फिलहाल बताईए, नामकरण के हिसाब से देखें, तो CWH को 1, इधर 2, इधर 3 यहाँ 4, यहाँ 5 और यहाँ 6 बांटना पड़ता है, 6 के हिसाब से, हेक्जे नोइक आएगा देखो, हेक्जे नोइक लेकिन 2 पर मिथाईल 2 पर मिथाईल कहीं है 2 पर मिथाईल, हेक्जे नोइक असिड और 4, यहाँ पर देखो, 5 पर लेकिन फॉर्मिल फॉर्मिल गड़बड कर जाएगा कच्छतो गड़बड लागता का गड़बड है वही CWH का प्रेफरेंस ओर्डर जादा है सही है 1, 2, 3, 4, 5, 6 हेक्जेनोइक एसेड 2 पर मिथाइल 2 पर मिथाइल और 5 पर फॉर्मिल 5 पर फॉर्मिल फॉर्मिल को ऐसे नहीं लिखते CHO के लिए फॉर्मिल सब्द यूज होता है 5 पर मिथाइल नहीं हो सकता नालाएक उधर से मत गिन दो गलत है इधर से नहीं गिन सकते ना क्योंकि CWH जो है प्रेफरेंस ओर्डर में उपर है इसका मतलब इनकी फॉर्मिल वाली बात माननी पड़ेगी सिंपल है इनकी फॉर्मिल वाली बात तो माननी पड़ेगी है ना क्योंकि फॉर्मिल और औग्जो तो यूज करते थे औग्जो को ही दूसरे नाम से यो चिला चिला के बता रही है है ना वैसे मैं बताऊं, सही जो चीज होनी चाहिए, उसमें ये है, अगर हम इसको 3 को 2 कर दें, तो ये हो जाएगा 2 पर मिथाइल, 5 पर ओग्जो, ये सही हो जाएगा, वो सकता मिस्प्रिंट भी हो, ठीक है, कोई नहीं, आपने गलत बताया हो, कोई बड़ी बात नहीं है, मैं यह से कटी मारूँगा, कोई मतलब नहीं है, मेरे लिए भी, ठीक है, 2 पर मिथाइल, 2 पर मिथाइल, ये देखिएगा, तो 6 कारबन की वज़ा से हेक्जेनोईक, और 5 पर ओग्जो, की टोन जब, डबल बॉन्ड ओ बनाता है, देखो, मैं अच्छी बताऊं आपको, ओक्सी सब ये ओक्जो लिखा जाता है, इसके लिए ओक्सी, इसके लिए ओक्जो सब्द यूज होता है, ठीक है, ओके, चलिए जी, यहां तक रोकते हैं, अलब रोकते नहीं, यहां तक हगे बढ़ते हैं, ये क्वेश्चन तो वैसे भी आपको कर ले जाना चाहिए, अपने आप से ही चलिए देखते हैं कितने लोग ट्राई करेंगे, देखो क्या लिखा है, पहले पढ़िए कि वर्ड रूट कहा है, वर्ड रूट यहां हेग्ज, तो मतलब 6 कारबन की एक चेन नचानी है, क्या करनी है, 6 कारबन की एक चेन नचानी है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, 6 क कारबन की इस चेन में, देखो क्या लिखा है, लास्ट में ओइक लिखा है, तो इसका मतलब यहां कहीं किनारी की तरफ एसिड बनाना होगा, क्योंकि एसिड तो किनारे की तरफ ही बन सकता है, अब नंबरिंग कर दो, तो यह 1, यह 2, यह 3, यह 4, यह 5, यह 6, अच्छा जी, अब सुनो, अब सुनो रे बालक क्या होगा, 4 पर मिथाईल, तो लो भईया मिथाईल, 4 पर मिथाईल, 2 पर हाइड्रोक्सी, 2 पर हाइड्रोक्सिल, इसका मतलब यहां पर OH, अच्छा जी, 3 पर इथाईल, 3 पर इथाईल, अच्छा, इसके बाद 3 पर इन, 3 पर 1 3 पर 1 मतलब यहाँ double bond 3 पर 1 5 पर triple bond उरे भाई यह है भाईया डूंड लेना अब इसमें से अब इतना काम तो कर लोगे न जी अगले पर आते हैं हाँ जो आया होगा सही अगर ए सही है तो आपका ए सही है पैसे देख लूँ पता नहीं यह सही भी है की नहीं है है ना एक हाँ लगतू रहा है थड़ा सा बुद्धी लग रहा है तुम लोग भी काम करती है सर आइसी बात मत ख़ड़ यह समग नहीं रहे हैं आप हमको हमको हालखे मैं नहीं लेता है अल्डिहाइड की बात करें तो अल्डिहाइड मैं पता है कि अल्डिहाइड का जो ग्रूप है वहाँ पर किनारे की तरफ लगाना पड़ेगा और एक तरफ हाइड्रोजन होता है अगर मैं सफिक्स की बात करूँ तो अल होता है एक दूसरा होता है that is carb, c-a-r-b carb के बाद लिखिए l-d-hide carb-l-d-hide दो इसके suffix होते हैं तो carb-l-d-hide carb-l-d-hide और al आपकी बार o-l नहीं है a-l, al ठीक है? prefix क्या होगा? इसका prefix होगा formal या इसका prefix होगा oxo इसका होगा formal familiar oxo ठीक है? आई अगला देखते हैं question practice करते हैं वैसे इसका नाम तुरंद बताईए चलिए बिना time गवाए अथर्व बताईए इसका क्या नाम होगा one, two मुझे challenge देरा नाम बताओ अरे नाम बढ़ दो अवे पढ़ले नालायक यहाँ पे दो carbon है तो हमने कहा कि भाईया यह कोई और नहीं यह ethane लिखने योगे लोग हैं और one पर आपको aldehyde दिख रहा है तो ethanol कह दीजिए क्योंकि aldehyde हमेशा one पे ही होगा जहां कहीं होगा one पे ही होगा ऐसी condition में न जी आई अगला बताईए इसमें नामकरण करें तो हमें पता कि aldehyde के carbon को carbon number one, two, three, four और five देना होता है अब आप बताएंगे क्या लिखेंगे बताओ four पर bromo, three पर methyl क्या लिखेंगे पहले पहले लिखे four bromo, three methyl four bromo, three methyl इसके बाद पूरा पढ़ो क्या होगा पेंटेन वन अल या अल कहदो पेंटेनल ठीक है तो four bromo, three methyl पेंटेनल इसका जबाब आए जिन्हों ने बताया किसी ने बताया यार नाम नहीं आ पाया तो आपका very good dream IIT बहुत सही जा रहे हो dream IIT नाम भी है तुमारा, काम भी तुमारा ठीक लग रहा है मुझे, लेकिन ध्यान रहे आइसो मेर्जम में भी यही बात जिन्दाबाद रहनी चाहिए और आगे जी उसी पढ़ाएंगे hydrocarbon भी उनमें भी जिन्दाबाद रहनी चाहिए ठीक है आई अगला देखते हैं यहां की बात करें तो यहां पर नम्बरिंग ये वन, ये टू, थ्री, फोर, फ़िल इसको आप क्रिपया खुद से कर लीजिएगा अगला देख लीजिए ये भी आपको खुद से करना होगा नहीं इसको मैं उपको बताए रहेता हूं वन, टू, थ्री, फोर, फ़िल पाँच कार्बन की चेन के लिए तो आप पेंटेन पेंटेन होता है भाई टी आयब कर दिया मैंने यहां पेंटेन पेंटेनल पेंटेनल क्यों होग क्योंकि वन पर देखो इतने को पढ़ दिया हमने इसको इसके लिए तो अल पढ़ेंगे न तो यह पेंटेनल लेकिन थ्री पर क्या है ओग्जो थ्री पर ओग्जो या कीटो लेख सकते हैं तो थ्री ओग्जो पेंटेनल इसका नाम करण हो जाएगा अच्छा यह क्वेशन करिए भाई तुरंट अभी करवाया था वैसा ही क्वेशन आया है जे मेंज 2020 में अरे बालक करके देखियो बहुत सारे क्वेशन करवा दिये हैं अरे सुरुवात में कैसे प्रीवेशन करवा सकता हूँ जब तक ऐसा कोई टॉपिक ना है जहां से क्वेशन पूछे जाते हैं चलिए बताइए यहां पर नाम करण कहा से होगा वान टाइम दे दूं क्या टाइम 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 तीस सकेंड टाइम तीस सकेंड भाई यह वान यह क्या होगा टू यह है त्री यह है फोर यह है फाइफ और यहां पर यहां पर देखो six इस तरीके से करें क्या सही बनाया या गलत बनाया है ये भी आपको ही जज करना है गलत है या सही है और कोई ये बोली नहीं है कि मैंने गलत बनाया एक साही तुम छापे जा रहे हो गया इनको कुछ पढ़ाओ सब समझ में आता है इनको कुछ समझ में नहीं आ रहा है अवे धिमाग के पैदल लो five के बाद यहां six नहीं कर सकते ठीक है इस तरीके से ले लो तो five और two two and five पे डाइमेथाईल होगा two five पे डाइमेथाईल है six पर ऑग्जो है है यह रहा सी ओप्सन है क्या होगा सी ओप्सन है करेक्ट कई लोग अपने हिसाप से नाच रहे हैं देखो अब आया समझ अब भाई यहां से ले करके यहां तक जाओगे यह तो अल्डिहाइड है अल्डिहाइड को हम कैसा यूज कर सकते हैं अल्डिहाइड को हम एजस junior functional group यूज कर सकते हैं और उसके लिए हम six में औग्जो लिख देंगे आप सुनो six औग्जो लिखने से हमें कैसे पता चल गया कि अल्डिहाइड है क्योंकि total carbon ही 6 है अगर total carbon 6 है और six पर ही अल्डिहाइड है इसका मतलब है कि सबसे किनारे की तरफ हाँ अल्डिहाइड आएगा क्योंकि कई बार बच्चे confused हो जाते हैं कि सर एक बार बताओ जब ऑग्जो की टोन के लिए भी है अल्डिहाइड के लिए भी है तो यह मामला थोड़ा सा लोचा लगता है मुझे कोई लोचा नहीं है जितने कार्बन हैं अगर वही नंबर औग्जो को मिला जैसे हैग जमतलब 6 और उतना ही नंबर औग्जो को मिला इसका मतलब वह एल्डिहाइड अगर नहीं है यहाँ फाइफ लिखा होता तो वह की टून होता सायद आनन्दा या हो ठीक है आई अगला कर लेते हैं अगला क करना चाहें तो लिख दीजिए साइकलो हेक्जेन, ये है साइकलो हेक्जेन, ये है कार्बॉक्सलिक असिड तो साइकलो हेक्जेन कार्बॉक्सलिक असिड नाम का एक special suffix यूज होगा, क्यों? क्योंकि अब हम इस कार्बन को direct किसी रिंग में काउंट नहीं कर सकते, बाहर काउंट नहीं कर सकते, तो इसको अलग से कार्बॉक्सलिक असिड और इसको साइकलो हेक्जेन पढ़ देते हैं, अगला सुनिए, अगली बात देखिए ये क्या है, ये है तो cyclohexane है ये बात समझ में आती है ये बात cyclohexane की समझ में आती है लेकिन इसको क्या कहते है अगर ये acid जो aldehyde group है वो ring से direct connected है तो इसके लिए use होता है carbaldehyde क्या अभी पढ़ाया था मैंने carbaldehyde इसको कहते हैं carbaldehyde तो बस नाम ऐसे adjust करना है नाम क्या होगा ऐसा ही adjust करना में बता देता हूँ जब ring से just बाहर इस तरीके से ring के just बाहर ध्यान दें जब ring के just बाहर c o h हो ring के just बाहर c o h हो तो हम कहते हैं carboxylic acid ring के just बाहर aldehyde हो c o o h हो तो इसको कहते हैं carbaldehyde तो इसका नाम लिखो कार्बिल्डिहाइड इसका अलग से नाम साइक्लोहेक्जेन बस बस 20-25 मिनट और है 20-25 मिनट जादा से जादा क्योंकि कुछ चीजें मैं आपको देंगा आज़ा होमवाप करने के लिए ठीक है ये क्या है ये तो देखो सहाब बेंजीन है और ये तो आप पहचानते हैं कि रिंग से लगा हुआ जो CWH है उसको हम काउंट नहीं कर पाते इसलिए इस कार्बन को भी असिड के साथ मिला कर कार्बॉक्सलिक असिड बोलते हैं तो इसका नाम है बेंजीन कार्बॉक्सलिक असिड इसलिक असिड बहुत इंपॉर्णी बताओ ये क्या होगा इसका नाम होगा बेंजीन और इसको क्या कहते हैं भईया अभी पढ़ा था कार्बॉल कार्बल्डिहाइड तो ये होगा बेंजीन कार्बल्डिहाइड रिंग से डारेक्ट जुडा है तो बेंजीन कार्ब है ये टू है ये थ्री ये फोर ये फाइफ ये सिक्स तो हम इसको कहेंगे ये भाईया कोई और नहीं ये बेंजीन बहुत काम की बात और बहुत इंपॉर्टेंट बात पढ़ने जा रहे हो इसलिए मैं दुबारा दावी के साथ कर रहा हूं धान देंगे तो अगला निप्ट बेंजीन के उन टू पोजीशन पर डाए दो बार क्या लगा है कार्बॉकसलिक तो डाए कार्बॉकसलिक एसिड हो क्या है ये रहा उस पर दो कार्बॉकसलिक एसिड लगा है इसको oic acid मत कहना गलती से जब भी ring से direct connected हूँ तो उसके लिए carboxylic acid यूज होता है यह बहुत important बात है कृपया यहां देख ले अरे बोलो भाई यहां देखो काम की बात काम की बात कृपया यहां देखे यह important जादा है वो उस question को छोड़ भी दें तो कोई बड़ी बात नहीं है समझा चुका हूँ एक बार दुबारा सुन लोगे तो ठीक रहेगा दरवाई छोड़ दो फिलाग यहां देखो क्या यह नाम आपको याद हुआ क्या आपकी खोपड़ी में यह बात गई बोलो बोलो क्या ये बात आपकी खोपड़ी में गई यहा देखो काम की बात इधर है यह क्या है ये benzene 1-2 di carboxolic acid benzene 1-2 di carboxolic acid हो जाएगा चलो इसका नाम बताओ अगर तुमें ये आ चुका है तुमें इसका नाम जरूर आ जाएगा चलो बताओ चलो बताओ भाई चायट वालों लिखके ये बताओ कि ये सही है कि गलत है अरे इसका क्या आएगा आप बताओ ये तो सही लिख डिया, इसी को देख कर बताओ क्या आएगा, आप कहेंगे देखो ये बेंजीन है, एकदम दिक्कत की बात नहीं है यह तो बेंजीन है लेकिन यह देखो कार्बन नंबर one, कार्बन नंबर two क्या प्रजन्ट है? कार्बलडिहाइड प्रजन्ट है तो क्या कहेंगे बेंजीन one, two यह पेपर में आएगा आधे लोग तो बना ही नहीं पाएगे डाई कार्बिलडिहाइड है बड़ा आसान सा बेंजीन 1,2 डाई कार्बिलडिहाइड तो जान रखना रिंग से बहार अल्डिहाइड तो कार्बिलडिहाइड नहीं तो यहाँ पर कारबॉक्सलिक एसड़ लिखते हैं और यह हमारे सबसे काम की बात है यह सबसे काम की बात है फिलहाल के लिए अगले पर आते हैं अब यहाँ से जो पीछे पढ़ा उसका यूज करेंगे हमें एसड एन हाइड्राइड आना चाहिए सिखाता हूं कैसे निकालते हैं एसड एन हाइड्राइड का मतलब होता है कि दो एसड को आसपास लाकर वाटर मॉलेक्यूल हटा दिया गया आप कहते हैं कि आदमी को कहा जाता है कि तुम्हें हाइड्रेट होने का मतलब पानी लेना एन हाइड्राइड होने का मतलब पानी कम है बाडी में ठीक है तो यहाँ पर देखे क्या होता है अगर 2 ध्यान से सुनियेगा 2 acid आपस में मिल करके यहां से OH और यहां से H मिल के गायब करें तो यहां से water गायब हो जाएगा, देखो, H2O आपस में गायब हो, तो क्या बनेगा, वो लिख लो, क्या लिखोगे, benzeen यह देखो, benzeen के बाद क्या बचेगा C1O C1O यह तो गायब हो गया तो क्या बचा? Oxygen अगला देखो यह है Carbon Double Bond Oxygen और यहाँ पर आ जाएगा Benzeen यहाँ पर क्या आ जाएगा Benzeen देखो एक बार देखो एक बार क्या होगा Benzeen CO OCO Benzeen Benzeen CO OCO Benzeen यह देखो जो बीच में यह बना है CO OCO इसको कहते हैं Enhydride Group अब होता क्या है? Usually जब इनका नाम बोला जाता लिखने को तो हमें डर लगता है इतने वड़े का हम नाम कैसे लिखें? यह तो तब भी चलो सही है बाद में और कठिन हो जाएगा कैसे करेंगे? अब सुनना तो इसका इजी तरीका एक है कि जब कभी भी ऐसा दिखें तो आपको क्या करना है? ऑक्सीजन के रिस्पेक्ट में चेक करना है कि क्या दोनों तरफ सेम लोग लगी हैं? तो पता चला हाँ बेंजीन कार्बॉक्सलिक एसिड दोनों एसिड का नाम था बेंजीन कार्बॉक्सलिक एसिड तो इस कंडिशन में यहां कैसे लिखना है? खाली एसिड को हटा दीजिए उसकी जगा एन हाइड्राइड लगा दीजिए बाकी सारी बातें सेम हैं बेंजीन यहाँ पर लिखिए कार बॉक्स लिक अब डारेक्ट यहाँ एड करिए एन हाइड्राइड इनका नाम थोड़ा यूनीक तरीके से लिखना सीखना पड़ता है इसका नाम थोड़ा यूनीक तरीके से लिखना सीखना पड़ता है पहले आपको यह देखना है कि इसमे नाम क्या है पता चला बेंजीन कार्बॉक्सलिक एसिड है और अगर बेंजीन कार्बॉक्सलिक एसिड इसका नाम है तो भया हम इसके एन्हाइड्राइड में से एसिड को छुपा देंगे एन्हाइड्राइड लिख देंगे इसका नाम बेंजीन कार्बॉकसलिक एन हाइड्राइड हो जाएगा लिखने का तरीका यही होता है इतनी बात में को दिक्कत तो नहीं किसी को इतने में किसी को दिक्कत नहीं चलो यह बताओ अब अगर ये लोग आपस में गडबंधन करें देखो क्या होगा इनका नाम बता सकते हो क्या नाम है इनका नाम है इत्थे नोइक इसको कहते हैं इत्थे नोइक एसिड देखो वन और टू इत्थे नोइक एसिड अगर आपस में मिल करके आपस में मिल करके वाटर यहां से गायब कर दें तो क्या बनेगा एन्हाइड्राइड बनेगा और वो एन्हाइड्राइड कैसा दिखेगा CO, OCO, CS3 टाइप का दिखेगा फिर हमने देखा कि इस ओक्सिजन के रिस्पेक्ट में दोनों तरफ CO, CS3, CO, CS3 है अब बताईए क्या होगा अब बताईए क्या होगा बोलो, बोलो, बोलो अब बताईए इसका नाम क्या होगा आप कहेंगे इसका होगा इथे इथे नूइक एन्हाइड्राइड सिंपल इनके एसड का नाम अगर तुम्हें पता है तो एसड को ढख दीजिए उनकी जगा पर एन्हाइड्राइड चिपका दीजिए जवाब बन गया सिंपल है चलिए अब अगर आपको ये आचुका है तो मुझे पूरा भरोसा है मैंको पूरा दावा है कि आप अब कर ले जाएंगे और एक बार बताऊँ अगर ये आपको डारेक्ट दे दूना पसीने छूड जाते इसलिए इसको डारेक्ट कभी मसीखा करो हमेशा इस तरीके से चलोगे कभी नहीं फसोगे अब यहाँ देखो एच और और वच मिलाकर अगर मैं यहाँ से वाटर हटा दूँ तो इसका नाम आप बताएंगे खुद से देखते हैं कितने लोग बता पाते जो मैं बनाने जा रहा हूँ जो सही बनाएगा उसका नाम दो तीन बार पुकार पुकार के बताएंगे देखते हैं कौन बता पाता है देखते हैं जी कौन बता पाता है यहाँ देखो यहाँ oxygen के respect में न इधर वाला इधर वाले के same नहीं है तो हमें इस वाले acid का भी नाम लिखना है इस वाले acid का नाम लिखना है फिर उसमें से alphabetical order set करके and hydride चिपकाना है देखता हूँ कितने लोगों को यह लिखना आता है चलो लिखके बताओ अरे लिखके बताओ औरे बाबा क्या होगा अब देखो है क्या acid and hydride अमने पढ़ लिया है बाकी ज्यादा कुछ बसता नहीं मैं इस्टर को बहुत ध्यान से पढ़ाता हूँ तो एक बार इस्टर हम ढंक से कर लेंगे बाकी चीज़ां प्रैक्टिस कुद ही कर दोगे जो मैं दूंगा उसको में को कराने की जुरूती नहीं है इतना आसान है ठीक होने वाला है don't worry don't worry अभी तो पांच घंटे भी नहीं कि भाया बेंजोइक बेंजीन कारबॉकसलिक एकिद अअब आप और आपको यह चीज़ और बता voulez, इसको कई बार आ आप देखेंगे कि बेंजीन कार्बॉकसलिक की जग़ा पर बेंजोइक भी लिखा जाता है तो इसको लिख देते हैं दोनों ही सही है यहाँ पर क्या हो जाएगा बेंजोइक क्योंकि बेंजोइक एसिड भी तो कहते हैं तो बेंजोइक इथेनोइक इथेनोइक एन हाइटराइट ठीक क्योंकि इसको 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 देखो बेंजीन की खोपड़ी पर CWOH को सौर्ट पॉर्म में सौर्ट पॉर्म नहीं या सौरी इसको कॉमन नेम में बेंजोई कर से लिए इसको ऐसा लिख सकते हैं दोनों ही सही हैं कोई दिक्कत की बाद नहीं है आई हूब आपको आगया होगा अब आती है बात लिखके बताओ चलो आएम वेटिंग फर यू गाईज प्लीज कम ओन लिखकर के बताईए चलिए अरे ठाकुर साब हात मत उठाईए ये बताईए इसका नाम क्या होगा वेट क सब लोग देखते हैं कितनी लोग बता पाते हैं चलो चलो बताओ तब तो पता जलेगे कुछ आता भी है तुम्हें सारा कुछ मास्टर से पूछ लोगे एक कह रहा थायलीक अनहाइड्राइड अरे थायलीक अनहाइड्राइड इस दर कॉमन नेम मैन इसका आयूपेसी चाहिए आयूपेसी लेकर आओ नाटक नहीं चाहिए आयूपेसी लेकर आओ इसका कोई नहीं बता पा रहा है कर क्या रहे हो तुम वेरे गोड, एक ने पकड़ा, एक ने, बहुत सही, ओहो, गुजर गया यार, तुम्हारा नाम, एक ने पकड़ा है, मूव विल संथिंग करके नाम था, M से कुछ नाम है उनका, चलो, मैं बताता हूँ, पहले क्या करना है, जब कभी भी एन हाइड्राइड मिले, तो आपको इस ऑक्सिजन के रिस्पेक्ट में, दोनों तरफ COOH, COOH करनी हैं, पहले आपको जब तक एसिड के नाम नहीं आएंगे, तब तक आपका भी नहीं बता पाएंगे, तो इसको ब्रेक करिए, एक तरफ OH, दूतरी तरफ भी OH करिए, इसका नाम तो तुम्हें आता था, अरे इसी को तो मिलाकर ये बनाया गया है, अरे इसका नाम तो बताओ रे बुद्धू, इसका नाम क्या है, इसको कहते हैं, बेंजीन वन टू डाई कारबॉक्स लिख, अगर इसका नाम होता तो एसिड लिख देते, लेकिन मुझे तो इसका नाम चाहिए, इसलिए हम एन हाइड लिखेंगे, अब समझ में आया, क्या ब्रह्मास्त्र था, कितना कामगर था, बहुत सारे लोग फस जाते हैं, निकाल ही नहीं पाते, हाँ, ये काम की बात है भई, आपको पहले जब कभी भी अन हाइडराइड लिखने की इक्षा जागरित हो, तो पहले उसके एसिड की ना समझ में आया क्या भई, बोलो, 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 समझ में आया क्या, नहीं आया, कता ही समझ में नहीं आया क्या, आ गया होगा अब तो, समझे, हाँ, अब इसको बताओ, सेम तरीके से, इसका एसिड बनाओ, इसका एसिड बनाओगे, तो साइकलो हेक्जेन पर, दो सी डबल ओ ग्रुप लगते हुए लहराते हुए दिखेंगे इसका नाम है साइक्लो हेग्जेन वन टू डाइकारबॉक्सलिक डाइकारबॉक्सलिक एसिड यहां हो जाएगा साइक्लो हेग्जेन लिखो साइक्लो हेग्जेन वन टू डाइकारबॉक्सलिक एन हाइड्राइड एन हाइड डिख लिया यस इस तरीके से आएगा समझ में ये तो आपको आता है मुझे लगता है बता बया इसके रिस्पेक्ट में ये भी सेम है ये भी सेम अब क्या होगा तो इनके एसिड का नाम बना लोगा इनके एसिड का नाम बना लो किसी एक के एसिड का नाम बना ओ क्या होगा C1 यह है साइक्लोहेक्जेन कार्बॉक्सलिक एसेड इनका नाम इनका नाम है साइक्लोहेक्जेन कार्बॉक्सलिक एसेड तो इसका नाम क्या होगा साइक्लोहेक्जेन बोलो बोलो कार्बॉक्सलिक एन हाइड्राइड दैट सिट भाई मामला खतम है समझ में आ गया बहुत सारे बच्छों ने लिख दिया आनंद की निभूती बस मेरा सबसे प्रिय भाईया इस्टर है इस्टर में जो प्रफिक्स होता है वो भाईया हम कह सकते हैं कि more than 90% लोग सही नहीं कर पाते हैं वो गलत कर देते हैं बस वो चीज मुझे सही करानी है और इस्टर सीखने के बाद बाकी एमाइड नाइट्राइल तुम खुद करोगे इस्टर मैं बताऊंगा जी आईए काम की बात करेंगे इस्टर पर इस्टर में क्या होगा इस्टर लिखा जाता है सी डबल बॉन ओ, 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 आर इस्टर गृफ और इस्टर के लिए हम अगर सफिक्स की बात करें तो हम लिखते हैं ओ, एट, क्या लिखते हैं हम लिखते हैं ओ, ठीक, लेकिन इसके दो प्रफिक्स होते हैं एक है ऐलकॉक्सी कार्बोनिल और दूसरा है L-K-9-Oxy एक क्या है L-K-9-Oxy और इनको यूज करना कम से कम 90% बच्चों के बस की बात नहीं है ये करना इसलिए मैं आज ऐसा ब्रहमास्त्र दूंगा कभी नहीं भूलोगे चलिए सुरू करते हैं देखो भया कैसे लिखते हैं हमेशा इनका नाम लिखना हूँ तो लिखते हैं L-K-9-8 क्या लिखते हैं L-K-9-8 short form यहां लिख देता हूँ L-K-9-8 L-K-9-8 लिखने के तरीके को आपके सामने मैं प्रस्तुत कर देता हूँ यहाँ पर देखो पहले देखो कैसे करते हैं देखो यह क्या है oxygen, carbon, CO तो यहाँ पर जो oxygen से connected होता है उसको लिखते हैं L-K-9-8 तो यह हो जाएगा methyl यह हो जाएगा methyl और यहाँ से आता है L-K-9-8 तो एक कारबन से हो जाएगा Mitheno-8 Mitheno-8 तो इसका नाम क्या बन गया methyl Mitheno-8 क्या है methyl और यह पार्ट पूरा oxygen को लेते हुए दोनों oxygen एक साथ आएगा तब O-8 आएगा जी ध्यान रखना समझ में बात आ गई क्या बोलते हैं इसको इसको बोलते हैं methyl Mitheno-8 methyl Mitheno-8 clear है I hope clear है अगला देखेंगे यहाँ पर बताइए यहाँ पर इसको एक साथ पढ़ना है और इसको तबहिया अलग पढ़ना है इसको क्या कहते हैं ethile तो नाम की सुरुवात होगी ethile यह क्या है यह है etheno-8 यह है ethile यह है etheno-8 मानस पांड़े जी बात समझ में आरी है क्या कह रहा हूँ पांड़े साब बात समझ में आरी है यह है ethile यह etheno-8 क्यों क्योंकि यहाँ पर एक carbon यह और एक carbon यह दोनो carbon गिनने के बाद 2 carbon इhteno-8 बना अक्सीजन अगर यहां रहेगा तब इसका नाम O8 में आ रहा है भईए एकदम सिंपल है जी अच्छा ये भी समझ में आ गया ये आप खुद कर ले जाएंगे मुझे लगता है इसको क्या बोलेंगे इथाइल प्रोपेनो एट इथाइल ये और ये रहा प्रोपेनो एट आएं अरजुना बैच में भी आने वाले हैं जल्द ही आएंगे अरजुना बैच में भी जल्द ही मुलाकात करेंगे आप सभी से निश्चनत रहिए अब जेई एडवांस ने कोर्स दे दिया है तो आपको S-Block भी मेरे को पढ़ाना पड़ेगा किसको अरजुना बैच को अभी वो बैचारे 11 में हैं तो बाकी लोग चिंता में मता आ जाना है ना यहां चलो इसका नाम करन करो चलो चलो इनका नाम करन करिए चलिए चलो देता हूं 30 सेकेंड करके देखो बस ज्यादा टाइम नहीं लेगे अब से तो exactly 15 मिनट अब तक जितना लगा लगा अब से तो 15 मिन से ज्यादा नहीं लेगे कानी खतम है यहां देखिए सिंपल सा समझा देता हूं यह कौन अबया यही है इस्टर देखो सीयो ओसी अस्त्री लेकिन यह भाई साब क्या बन जाएंगे मिथाइल यह है मिथाइल यहां के सारे कारवन गिनने हैं बस ऑक्सिजन को भी हीम लेलो तो एक यहां वन यहां टू यहां थ्री यहां पूर बस मिथाइल आगे लगा दो चार कारवन से बना हुआ क्या हो जाएगा ब्यूटेनो एट हो जाएगा ब्यूटेनो एट लेकिन टू पर इन हो जाएगा बस हो गया तो मिथाइल थ्री क्लोरो ब्यूट्टू इनो एट यह option यह लिख रहा है क्या देखो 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 मिथाइल यह लिख दिया मिथाइल पहले फिर लिखो क्या लिखा है 3 पर क्लोरीन 3 क्लोरो ठीक फिर लिखा हमने ब्यूट क्योंकि 4 कारबन है 2 पर double bond तो इन लिखेंगे और weight लिख देंगे ये option को सही मारिए, option सही हो जाएगा, केवल 26%, चार पर कैसे क्लोरो आ सकता है, गिंती भी नहीं आती क्या, एक, दो, तीन, चार, तीन पर है, तुम यहां से गिंते हो पकड़े, अरे भाई, दिमाग नहीं बेचना है, दिमाग अपने पास रखना पेपर करीब आ रहा है, हाँ चलिए अगला देखते हैं, इस्टर का ये बात आपको थोड़ा मज़ेदार लगेगा, सांदार लगेगा, आईए सीखते हैं, ठेक है, यही सबसे important बात, बाकी अब जितनी बची हैं, साब बहुत लल्लू बात बची हैं, इसको छोड़के, हाँ सही बता रहा हूं, आईए देखते हैं कि अगर माल लो आपको पता चलिए ये हमारा में चेन, में चेन और इसके जस्ट बगल में क्या मिल गया इस्टर, इस्टर एज़र क्या मिल गया जी, जुनियर फॉंक्शन ग्रूप, अगर ये जुनियर फॉंक्शन गूप है, ध्यान रखना, ये भाई साब अ को कहते हैं कार्बोनिल ग्रुप क्या कहते हैं कार्बोनिल ग्रुप ठीक है और यहां देखो यह पार्ट एक साथ मिला करके यह इसके नाम के आगे डाला जाता है एलकॉक्सी कार्बोनिल एलकॉक्सी कार्बोनिल दुबारा सुन लीजिए आपको मैंने पीछे पढ़ाया उस मुलाकात में बीच में आपको यहां कार्बोनिल नज़र रहा है, मतलब मेंचेंट से डारेक्ट CO ग्रूप जुड़ा है, तो इसका जो प्रफिक्स बनेगा उस प्रफिक्स को लिखा जाएगा, एल कोकसी कारबोनिल, एल कोकसी कारबोनिल, बस Сुनते जाओ, क्या, L-Coxy-Carbonil, इतनी लाइन ठीक है, अभी इतनी लाइन समझ邆 है, L-Coxy, ये पार्ट कार्बुन लीगी, अब समझो, अब अगर Main Chain, Oxygen से Connected है, यहाँ Main Chain, C-one-O से Connected है, यहाँ Main Chain, Oxygen से Connected है, यहाँ भी Main Chain, Easter से Connected है, यहाँ भी Main Chain, Easter से Connected है, बर Connection में अ main chain अगर oxygen से connected है तो इस oxygen वाले part के लिए इसके लिए हम लिखते हैं oxy पहले भी बता चुका हूँ इस वाले part के लिखते हैं oxy और इतने part को कहते हैं l-k-noyl क्या कहते हैं जी इसको कहते हैं l-k-n-o-y-l l-k-noyl oxy तो ये दोनों कभी यूज करना है समझ में आया जब main chain oxygen से direct जुड़ा है तो l-k-noyl oxy कितना असान है ये l-k-noyl ये oxy लेकिन अगर main chain ये C double bond O से जुड़ा है तो नालायक प्राणियों यहाँ carbonil और ये l-coxy तो नाम बनेगा l-coxy carbonil कई बार बच्चे confused रहते हैं दोनों में समझ ही नहीं पाते जीवन भर कि कब क्या लगाना है और ऐसे भी काम नहीं बनेगा example होगा तम मजा आता है आओ नाम बनाते हैं सीखते हैं क्या है ये ये देखो ये C double O एच है इसकी priority सबसे उपर तो 1,2,3 तो ये तो main chain हो गया main chain connected है easter से ये easter क्या है as a substituent है as a substituent है तो ध्यान रखना भई ये क्या है as a substituent है ये main chain और ये substituent बीच में connection कौन बना रहा है CO बहुत काम की बात है अभी लिखेंगे पहले इसको लिखो तीन कार्बन को आले हो के लिखोगे propanoic acid क्या लिखोगे इसके लिखोगे propanoic acid क्या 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 ये है propanoic acid इनका नाम करन करने में आप कहेंगे कि propanoic acid direct connected है कार्बोनिल से तो इसको लिखते हैं कि देखो भईया ये वाला पार्ट तो alcoxy है ये वाला part carbonil तो ये हो गया methoxy ये हो गया भईया जी methoxy methoxy ये वाला part methoxy connect करने वाला कौन है जी ये सुनो दिमाग लगाओ इधर आओ दिमाग लगा कि इधर आओ क्या बोल रहा हूं ये जो alcoxy part है उसको main chain से कौन connect कर रहा है carbonil तो देखो इसको मैंने लिखा methoxy इसको मैंने लिखा propenoic acid बीच में connect कौन कर रहा है carbonil तो बीच में आएगा carbonil शायद अब खोपड़ी में बात ख笨 ही हो कि मैं कह क्या रहा था मैं यह कह रहा था कि ये जो alcoxy part है इस main chain को connect कौन करता है जी अरे कौन कनेक्ट करता है या कार्बोनिल तो लिखिए मिठोक्सी कार्बोनिल बेंजोइक ऐसे समझे अगली बात और बहुत मेन बात समाप्टी की तरफ है क्या है ये 1, ये 2, ये 3 तीन कार्बन के लिए ये प्रोपेनोइक प्रोपेनोइक एसिड ही रहेगा प्रोपेनोइक एसिड रहेगा अच्छा अच्छा एक बात रहे गई ना कौन से कार्बन से कनेक्टेड है तो इसको आप लिखेंगे 3 ऐसे ब्रेकट में लिखने की ज़रोत नहीं है तो 3 मिठोक्सी कार्बोनिल इसका नाम बता सकते हैं कितने लोग ऐसे हैं जो अभी नाम बता सकते हैं 20 seconds में नाम बताइए जी अब हमने क्या बोला ये main chain को connect कौन कर रहा है oxygen तो इसका मतलब इसके ज़स्ट पहले आएगा oxygen में चेन और इसको connect कौन कर रहा है और इसको क्या बोलते हैं L-K-N-O-I-L मतलब दो कार्बन की वज़ा से इसको गिन नहीं सकते इस चीज़ा जान लो दो कार्बन की वज़ा से क्या हो जाएगा जी ये इथे नोईल E-T-N-O-Y-L तो ये है इथे नोईल ये है आक्सी और ये है प्रोपेनोईक असिड इससे आसान क्या सुनोगे जी अरे इथे नोईल को आक्सीजन कनेक्ट कर रहा है प्रोपेनोईक असिड से लेकिन किस कार्बन पर कार्बन नमबर थ्री पर तो three ethanol oxy propanoic acid क्या आपकी खोपड़ियों में ये बातें जा रही है या ऐसे उरता जा रहा है जो बता रहा हूं बोलो भई एक कोई ग्यान बाटने आया है अब अपने ग्यान अपने जेब में रखो तुम यहाँ पढ़ लो अगर पढ़ना है नहीं तो कोई बात नहीं जहां पढ़ रहें वहां पढ़िये ठीक है कोई जरूरत नहीं है तुम्हारी क्योंकि तुम्हारे जैसों को आयटी गेट से बाहर भुला भेज देता है उसका गाड़ पहले भगा देगा काड़ लोग जादा नहीं है सारे समझदार बालक है अच्छी बात यहीं लगती है काड़ आ जाता है ना बीज-बीज से चालाक बनने चालाक चालाक लोमड़ी बनते हैं दिमाग का कमजोर सक्स रहते हैं आईए चली अगला देखते हैं एमाइड तो क्या ही पढ़ाएंग कार्बोकसमाइड तो इसका नाम है बेंजीन कार्बोकसमाइड नॉर्मली हम क्या कहते हैं एमाइड नॉर्मली हम क्या कहते हैं एमाइड यह है बेंजीन कार्बोकसमाइड समझ में आया इसको पढ़ाने ज़र्द जूरूत नहीं है नाइट्राइल में भी नाइट्राइल म खतम हो चुका है भईया, दस मिनट भी नहीं लगने वाला है, बेंजीन कार्बोनाइट्राइल, ऐसे डहलाइट तुम्हें पढ़ाते नहीं कभी, तुम्हें खुछ पढ़ना पढ़ेगा, सरे आप कुछ पढ़ाएंगे नहीं, अरे भईया, इसको कर नहीं ले जाओगे जी, बेंजीन कार्बोनिल हैलाइट्राइट्राइट्राइट्राइट्राइट्राइट्राइट्राइट्राइट्राइट्राइट्राइट्राइट्राइट्राइट्राइट्राइट्राइट्राइट्राइट्राइट्राइट्राइट्राइट्राइट्राइट्राइट्राइ नमबर अफ कार्बन क्या है कम है तो इतने पूरे को मिला करके नाम दिया जाएगा एल कॉक्सी और यहां आर में क्या होगा नमबर अफ कार्बन होंगे ज़्यादा यहां है नमबर अफ कार्बन ज़्यादा तो इससे बनाएंगे में चेन है ना इस यह क्या बनाएगा में चेन तो जैसे एल केन बना देगा यह तो हो जाएगा नाम एल कॉक्सी एल केन में चेन यह बनाएगा यह साइड चेन बनाएगा तो यह एल कॉक्सी कहानी खतम हो चुक और ये देखिए पूरा का पूरा क्या है mythoxie, तो नाम होगा, भाईया देखो ये तो mythoxie रहे, एक carbon वाला methane, तो नाम होगया mythoxie methane, अगला देखो, दो carbon वाला, ज्यादा carbon वाले को गिल लो, तो आप क्या कहोगे भाईया, देखो, one पर क्या लगा है mythoxie, तो आप लिखोगे one mythoxy, one पर लगा है mythoxy और इसके बाद है ethene, one mythoxy ethene, समझ में आया क्या, अरे बोलो रे भाईया, समझ में आया क्या, यहां तक की बातों में कोई दिक्कत तो नहीं हुई, ऐसा तो चैप्टर पढ़के मेरे को सही सही feedback दे के जाना भाईया, कि ऐसा तो नह लगा न, बहुत सारा रट्टे बाजी करी हमने, इतने रूल पढ़ेत किया, आप ठक गए, मुझे तो नहीं लगता कि ऐसा कुछ हुआ भी होगा, तो यह देखिए, cyclohexene पर क्या लगा दिया आपने, यह क्या है, यह ethoxy, तो नाम हो गया, cyclohexene, ethoxy cyclohexene, क्या-क्या, यहां तक की बात हैं, समझ में आईएं क्या, चलो अगर किसी को यह समझ में आएं तो बताना, बोलो, सर यह देखो, जहां कम, कार्बन नमबर कम होता है, वहां पर oxy लगता है, तो इसको एक साथ मिलाइए, कार्बन नमबर कहां कम है, यहां, जहां ज़ादा है उसका नाम यह क्या है यह है साइक्लो हेक्जेन साइक्लो हेक्जेन पर क्या लगा है इसका नाम बता सकते हैं यह देखो क्या है साइक्लो प्रोपाइल और आक्सी तो है साइक्लो प्रोपॉक्सी सांदार ना मजेदार साइक्लो प्रोपॉक्सी देखो, साइक्लो प्रो पॉक्सी, साइक्लो प्रो पॉक्सी, साइक्लो हेक्जीन, अरे बोलो रे भईया, बाद समझ में आई क्या, क्या यहां तक की बातें आपकी खुपडियों में बस गई हैं क्या, बोलो मेरे भई, चलिए, मिलते हम आप सभी को अगली वीडियो में, कि जितना पढ़ाया गया, क्या वो सब कुछ समझ में आया, important यह है कि आपको सब कुछ समझ में आये, तभी तो इसका कोई मतलब बनता है, समझ रहे ने भाई, क्या, इसका तभी कोई मतलब बनता है, बोलो भाईया, एक चीज मैं अक्सर सुनाता हूँ, वो बस एक लाइन सुनाते हैं, कि सस्ते सपनों का धेर है दुनिया, सस्ते हिदाम में ये बिक जाएंगे, अरे महगे ख्वाबों की प्यास रखो तुम, एक दिन हकीकत हो जाएंगे, लेकि उसके लिए लगेगा ठीक ठाक मैनत, तो मिलते हैं आप सभी को अगली वीडियो में, और अगली वीडियो में आई सुमेरिजम को धंग से कायदे से एक्स्प्लेइन करेंगे, आपको कुछ भी ना आता हो, तब भी सीख जाएगा, लेकिन तैयारी अच्छे से करिए, अभी जो दिया जाएगा नोट्स उसको एक की नहीं आया, हाँ हाँ हाड वर्क तो यार पढ़ाने में भी है, लेकिन तुम्हें पढ़ने में भी तो है, तो पढ़ो तुम ध्यान से हमारे हाड वर्क की चिंता छोड़ दो, हम तो भया करने को तयार हैं, क्योंकि हम पी डबलू के वासी हैं भया, आपके साथ हैं, ठीक क्योंकि हैं, आपके साथ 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 हैं,